चलो तो शुरू करने वाले हैं हम चैप्टर जिसका नाम है principles of inheritance and variation. बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये principles of inheritance and variation, क्योंकि इसमें जेनेटिक डिसऑर्डर पे आपको सवाल देखने को मिल जाता है, पेडिग्री एनालिसिस पे सवाल देखने को मिल जाता है, सेक्स डिटर्मिनेशन पे सवाल देखने को मिल जाता है। तो चार से पांच सवाल आप इस चैप्टर से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जेनेटिक्स के दोनों चैप्टर बहुत हाई वेटेज चैप्टर होते हैं, तो अच्छे से जेनेटिक्स कीजिए। इसके कुछ चुन्नू मुन्नू से न्यूमेरिकल्स भी हैं, उन न्यूमेरिकल्स को भी हम आपके क्लास में ही करा देंगे, ठीक है। चलो ठीक है, तो भाई क्या है चैप्टर का नाम? Principles of inheritance and variation, ठीक है। तो आओ अब इस चैप्टर के नाम में ही दो शब्द तुमको देखने को मिल रहा है, एक का नाम है इनहेरिटेंस और एक का नाम है वेरिएशन। तो अगर हम बात करें सर इनहेरिटेंस की, इनहेरिटेंस मतलब क्या? इनहेरिट किए तुम, पुश्तैनी चीजें तुम्हारे पास आई है ना, तो इसको हम इनहेरिटेंस कहते हैं। तो क्या भैया, तो it is the process by which, it is the process by which characters are passed from parent to progeny. Parent से प्रोजेनी में जिस तरह से कैरेक्टर पास होता है उसको हम कहते हैं इनहेरिटेंस, है ना। तो उनको विरासत में क्या मिला उसको हम इनहेरिटेंस कहते हैं, उसको हम इनहेरिटेंस कहते हैं। And inheritance is the basis of heredity, है ना। इसी से आपको पुश्तैनी चीजें मिली है। Inheritance is the basis of heredity, is the basis of heredity, ठीक है। चलिए, तो हमने एक टर्म समझा जिसका नाम था इनहेरिटेंस, ठीक है। दूसरा क्या है बेटा? दूसरा होता है उसको हम कहते हैं वेरिएशन। देखो, कुछ कैरेक्टर तुमने अपने पेरेंट से एक्वायर किया है ना, कुछ कैरेक्टर सॉरी एक्वायर नहीं किया, इनहेरिट किया है ना। एक्वायर ट्रेट तो फिर तुम अपने जीवन काल में जो सीखते हो उसको एक्वायर ट्रेट कहते हैं, है ना। तो कुछ कैरेक्टर्स तुमने अपने पेरेंट से इनहेरिट किया, ठीक है, और कुछ डिफरेंस भी होगा तुम्हारा तुम्हारे पेरेंट्स के बीच में, है ना। देखो दूसरा पॉइंट है, इसको हम कहते हैं वेरिएशन।
तो क्या भैया, it is the degree of difference between parent and progeny and between two progeny. It is the degree of difference between parent and progeny और between two progeny. ठीक है, तो इसको हम कहते हैं वेरिएशन। तो इनहेरिटेंस बेटा क्या हुआ? इनहेरिटेंस बेटा क्या हुआ? इनहेरिटेंस तुम्हारा ऐसा प्रोसेस जहां पे कैरेक्टर पास हो रहा है तुम्हारा पेरेंट से प्रोजेनी में। ठीक है, वेरिएशन क्या हुआ बेटा? It is the degree of difference between parent and progeny. Parent और प्रोजेनी के बीच में जो डिफरेंसेस है, मेरी शक्ल एग्जैक्टली मेरे पापा से तो नहीं मिलती होगी, या मेरी शक्ल एग्जैक्टली मेरे मम्मी से तो नहीं मिलती होगी, जो जो डिफरेंस है उसको हम वेरिएशन कहते हैं। और जिस तरीके से हम कैरेक्टर अपने पेरेंट से एक्वायर करते हैं उस प्रोसेस को इनहेरिटेंस कहते हैं। हम्म, ठीक है, ठीक है सर। अच्छा, अब तुम देखोगे कि जब रिप्रोडक्शन होता है तो रिप्रोडक्शन दो तरीके से होता है। अगर हम बात करें रिप्रोडक्शन जब भी होता है तो रिप्रोडक्शन दो तरीके से होता है। कैसा होता है सर? पहला जो तरीका होता है रिप्रोडक्शन का उसको हम कहते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। क्या कहते हैं? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और दूसरा तरीका होता है जो रिप्रोडक्शन का उसको हम कहते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, है ना। जब भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन्वॉल्व होता है तो यहां पे एक सेल डिवीजन का प्रोसेस होता है जिसको हम कहते हैं मियोसिस। एंड मियोसिस की वजह से ही आपको वेरिएशन देखने को मिलता है। मियोसिस की वजह से ही आपको वेरिएशन देखने को मिलता है। तो जो ये चेंज देख रहे हो, डिग्री ऑफ डिफरेंस देख रहे हो पेरेंट और प्रोजेनी के बीच में, it is because of, it is because of sexual reproduction जो कहां हुआ, मियोसिस के कारण हुआ। ठीक है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होगा बेटा? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में तो तुमको देखने को मिलेगा क्लोन, यहां पे माइटोसिस होता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में तुम्हारा ज्यादातर माइटोसिस होता है, और यहां पे जो प्रोजेनी होते हैं उसको हम क्लोन बोलते हैं। यहां पे जो प्रोजेनी होते हैं उसको हम क्लोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको हम? उसको हम क्लोन बोलते हैं। ठीक है सर। तो degree of difference between parent and progeny and between two progeny is called क्या? वेरिएशन। ठीक है, तो वेरिएशन किस केस में हो रहा है? वेरिएशन जब भी हो रहा है तुम्हारा सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म में हो रहा है। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्यों होता है वेरिएशन? क्योंकि वहां पे मियोसिस। ठीक है, तो क्लोन का अगर हम डेफिनेशन लिखेंगे तो क्या होगा क्लोन का definition? A group of genetically and morphologically similar organism. तो यहां तक तो आपको समझ में आ गया। हमने रिप्रोडक्शन देखा, रिप्रोडक्शन दो तरह का होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, जो प्रोजेनी होता है वो अपने पेरेंट से बिल्कुल आइडेंटिकल होता है, तो उसको हम क्लोन कहते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की जब आप बात करेंगे तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मियोसिस इन्वॉल्व होता है। मियोसिस की वजह से आपको प्रोजेनी और पेरेंट के बीच वेरिएशन देखने को मिलता है। तो जो डिफरेंस है कैरेक्टर में उसको हम वेरिएशन कहते हैं, और जो कैरेक्टर आप अपने पेरेंट से इनहेरिट करते हो उसको हम इनहेरिटेंस कहते हैं, which forms the basis of your heredity. तीन लाइन है जो तुमको समझना है यहाँ पे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कुछ इतिहास समझिए। हम लोग को पता नहीं है आखिर क्या इनहेरिट कर रहे थे हम। ठीक है, जैसे हमको जब मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस पढ़े थे हमें नहीं पता था मेरा जेनेटिक मटेरियल क्या है, तो आज हमको पता करना है कि हम आखिर इनहेरिट कर क्या रहे हैं, कैसे इनहेरिटेंस हो रहा है मेरे बॉडी के अंदर। ठीक है, तो थोड़ा हिस्ट्री के बारे में जानते हैं। ठीक है, तो लगभग लगभग 8000 से 1000 बीसी पहले तक, 8000 से 1000 बीसी क्या इंसानों को पता था कि कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ जो इनहेरिटेंस हो रहा है, it had to do with sexual reproduction. मेरा बच्चे का शक्ल ही हमसे मिल रहा है, पड़ोसी के बच्चे का नहीं कर रहा। मतलब मैंने जिसके साथ सेक्स किया है उसके साथ ही, मतलब उसके साथ नहीं, उसके बच्चे के साथ ही मेरा शक्ल मिल रहा है, है ना। तो इंसानों को समझ में तो आ गया था, humans knew knew the cause of variation was involved because of sexual reproduction, जो अभी मैंने बताया, ठीक, क्योंकि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या था तुम्हारा क्लोन आता था, ठीक है, और जो इनहेरिटेंस हो भी रहा है पेरेंट से प्रोजेनी के बीच में ही हो रहा है, ठीक है। अच्छा, दूसरा क्या, इन्होंने हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट किए। हाइब्रिडाइजेशन मतलब क्या होता है बेटा? हाइब्रिडाइजेशन बहुत सालों से अगर मुझे अस्सी असली नस्ल का आ, वो चाहिए, मैं शेर बोल रहा था, शेर कौन पालता है, असली नस्ल का आपको गाय चाहिए, ठीक है, तो आप क्या करते थे, सुपीरियर ब्रीड के मेल काउ और सुपीरियर ब्रीड के फीमेल काउ को आप मेट कराते थे, जिससे हमको एक सुपीरियर बच्चा मिलता था। तो हमको इतना पता है कि अब समझो समझो समझो, ज्यादातर केसेस में अगर मान लो कि तुम्हारे पापा लंबे हैं, तुम्हारी मम्मी लंबी है, तो तुम भी लंबे होगे अनटिल अनलेस तुम पड़ोसी के बच्चे नहीं हो, ज्यादातर केस है, है ना। अब शक मत करने लगे ना पापा मम्मी पे, ठीक है। तो भाई तो ये तो हमको समझ में आ रहा है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्रोडक्ट तुम हो और तुम्हारा शक्ल या तुम्हारे ट्रेट्स तुम्हारे पेरेंट्स पे गए हैं, कुछ कुछ तुम्हारे पड़ोसी पे भी चले गए। पड़ोसी मतलब दिल पे मत ले लेना, पड़ोसी मतलब किस पे चले गए, मतलब जो तुम्हारे अपने ट्रेट्स हैं, जो वेरिएशन हो गया तुम्हारा, ठीक है, जो वेरिएशन हो गया तुम्हारा, ठीक है, बहुत बढ़िया। हाइब्रिडाइजेशन मतलब क्या हुआ, हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट्स करते थे लोग, तो it is mating between superior breed to get superior progeny, it is mating between superior breeds to get superior progeny, इसको हम कहते हैं हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है। अच्छा, हमने एक और फिनोमिना यूज किया जिसको हम बोलते हैं आर्टिफिशियल सिलेक्शन। आर्टिफिशियल सिलेक्शन मतलब क्या होता है सर? देखो बेटा, आर्टिफिशियल सिलेक्शन एक होता है नेचुरल सिलेक्शन, जो आपने इवोल्यूशन में पढ़ा था कि नेचर जिसको सेलेक्ट करेगा उस स्पीसीज की आबादी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी।
नेचर जिसको सेलेक्ट करेगा उस स्पीसीज की आबादी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है। आर्टिफिशियल सिलेक्शन का क्या मतलब होता है ना बेटा, आर्टिफिशियल सिलेक्शन की जब हम बात करते हैं, जिसको हम अपनी जरूरत के लिए सेलेक्ट कर रहे हैं, जैसे मेरा कुत्ता है, ठीक है, मेरी नाजायज औलाद जो है, ठीक है, अब उसको अगर तुम सड़क पे छोड़ दो साला दो दिन में मर जाएगा। अब उसको तुम सड़क पे छोड़ दो तो दो दिन में मर जाएगा। उसको मतलब कम्बल लपेट के हम लोग रखते हैं, और है वो स्पेनिश कुत्ता, इंग्लिश कॉकर स्पैनियल है, टेक्निकली उसको बर्फ में खेलना चाहिए, बट भाई साहब वो हीटर खोजते रहता है, उसको इतनी ठंडी लगती है सब जगह, ठीक है। तो अब क्यों भाई, अब अपना बच्चा है, अब क्या करोगे, नालायक है फिर भी प्यार है, तो इसके कारण से मैं उसको सेलेक्ट कर रहा हूं, क्यों, अपनी खुशी के लिए, है ना, कि मेरा मन लगता है उसको देख के, तो उसको हम कहते हैं आर्टिफिशियल सिलेक्शन। नेचुरल सिलेक्शन में तो निपट गया रहता, दो कुत्ते उसका ऐसे डॉग बिरयानी खा जाते बना के, है ना, सड़क वाले। तो इसी फिनोमिना को हम कहते हैं आर्टिफिशियल सिलेक्शन, ठीक है। तो आर्टिफिशियल सिलेक्शन क्या हुआ कि सुपीरियर वेराइटी, मतलब आर्टिफिशियल सिलेक्शन में हम क्या किए कि आर्टिफिशियल सिलेक्शन में हम selection of, selection of, uh, breed of economic importance, या तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस या हमारी जरूरत के हिसाब से, ठीक है, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, मतलब टेक्निकली इसका तो क्या ही इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस होगा मेरे कुत्ते का, बट मतलब मेरे जरूरत के हिसाब से जिस ब्रीड को हम सेलेक्ट करते हैं उसको हम आर्टिफिशियल सिलेक्शन कहते हैं, ठीक है। अच्छा, तुमको कुछ एग्जांपल देते हैं। जैसे हमने देखा कि हमने साहिवाल काउ बनाया था, साहिवाल काउ पंजाब में, ठीक है, ये हाइब्रिडाइजेशन से बनाया था। अब फायदा क्या था इस साहिवाल काउ का? एक तो पहला कि भैया ये दूध ज्यादा देती थी, दूसरा ये मजबूत भी थी, बीमारी भी नहीं होता था, तो दोनों काम हो रहा था। तो हमने इसको हाइब्रिडाइजेशन के थ्रू बनाया साहिवाल काउ को, और इसका हम यूज करने लगे। तो धीरे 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 क्या हो गया कि इसकी आबादी बढ़ने लगी, है ना। बट हमको उस समय तक नहीं पता था साइंटिफिक बेसिस क्या है Inheritance का। हमको इतना पता है कि ठीक है, एक, अ, मेल है एक फीमेल है, बच्चा होगा, कुछ मिक्स कैरेक्टर्स आएंगे मेल के और फीमेल के इसमें, है ना, ठीक है, ठीक है। तो ये तुम्हारा क्या हो गया, but we had very little idea about the scientific basis of this phenomena. Very, we had very little idea about the scientific basis of it.
The scientific basis of this phenomena. ठीक है, ठीक है सर, बहुत बढ़िया। इसके बाद कहानी में एंटर हुई हमारे रॉकस्टार की, हमारे हीरो की, जिसका नाम था GREGOR MENDEL, और जिसने सबसे पहले जेनेटिक्स के कॉन्सेप्ट्स को समझाने की कोशिश की। हालांकि इनके साथ बहुत बुरा हुआ था, मैं बताऊंगा अभी, ठीक है। तो अब आते हैं हम थोड़ा मेंडल चचा के बारे में पढ़ते हैं, GREGOR MENDEL। ठीक, सब कुछ आपको जानना है, कब पैदा हुए, कब मरे, क्या किया, ठीक है। <clears throat> तो इनको हम डैडी जी ऑफ जेनेटिक्स भी कहते हैं। तो is father of genetics. अब इनको पी प्लांट से बड़ा ऑब्सेशन था, ठीक है। तो ये क्या किए इन्होंने, इन्होंने हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट किया पी प्लांट पे। तो ही कंडक्टेड hybridization experiment experiment on कौन सा प्लांट पे गया था? Conducted hybridization experiment on Pisum sativum. Pisum sativum क्या होता है इसको? इसको हम कहते हैं garden variety pea plant. Garden variety pea plant, ठीक है, ठीक सर। नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितना होता है पाइसम सैटिवम में? Two N is equal to fourteen, ये तुम्हारा नंबर ऑफ क्रोमोसोम, ठीक है। और जो पी प्लांट को था इसने सात साल तक पढ़ा, तो ही conducted hybridization experiment on pea plant for seven years, for seven years. अब तभी इंस्टाग्राम रील्स का जमाना तो था नहीं कि तुम लोग का पंद्रह मिनट में खुश हो जाए, पंद्रह सेकेंड, मिनट तो बहुत ज्यादा बोल दिए, पंद्रह मिनट लगातार तुम लोग एक काम कर कहाँ पाते हो, है ना, पंद्रह सेकंड देखते रहेंगे, है ना। तो तुम लोग के जैसा अटेंशन स्पैन नहीं था, मेहनती आदमी था, एक काम पे डटा रहा सात साल तक, है ना। तुम लोग का तो अटेंशन स्पैन एकदम है ना। तो तो 1856 से 1863 तक इन्होंने पी प्लांट पे हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट किए, ठीक है। एंड इसी के बेसिस पे इन्होंने लॉ ऑफ इनहेरिटेंस प्रपोज किया। And based on these experiments he proposed law of inheritance. He proposed law of inheritance जो हम पढ़े, ठीक है। पहले, उससे पहले लॉ ऑफ इनहेरिटेंस को समझने से पहले हम समझते हैं कि मेंडल चाचा को आखिर पी प्लांट से इतना प्यार क्यों था, क्यों मटर खाने में बड़ा मजा आता था उसको, एकदम बढ़िया दाल बनता था, नहीं रीजन था उसका, वो रीजन पढ़ते हैं कि वाई डिड मेंडल चाचा चोज पी प्लांट। चलिए, वाई डिड मेंडल चाचा चोज पी प्लांट, क्यों चूज किया भाई पी प्लांट मेंडल चाचा ने, कोई बता पाएगा? सबसे पहला रीजन कि पी प्लांट का जो है it is a seasonal plant. सबसे पहला रीजन कि सीजनल प्लांट है, एक सीजन में इसका काम हो जाता था, है ना, मतलब इसका शॉर्ट लाइफ साइकिल था, तो आराम से मेंडल चाचा ने एक सीजन खेती की, पी प्लांट वांट पड़ा, एक सीजन फ्री रहते थे, तो वेकेशन भी, वर्क लाइफ बैलेंस भी बहुत बढ़िया चल रहा था इनका, ठीक है। और सात साल में काम हो गया इनका, सात साल में सात ट्रेड देखा, सात साल में इनका काम निकल लिया। तो सीजनल प्लांट था, बड़ा इंपॉर्टेंट था, शॉर्ट लाइफ स्पैन था, ठीक है। दूसरा क्या था कि इसमें जो फ्लावर था वो बाइसेक्सुअल फ्लावर होता है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बाइसेक्सुअल फ्लावर है। अब क्या फायदा है सर बाइसेक्सुअल फ्लावर का? तो यहाँ अगर बाइसेक्सुअल फ्लावर है तो आप सेल्फ पॉलिनेशन भी कर सकते हैं, क्रॉस पॉलिनेशन भी कर सकते हैं। बाइसेक्सुअल फ्लावर होगा तभी तो सेल्फ पॉलिनेशन हो पाएगा, अगर यूनिसेक्सुअल फ्लावर है तो उसमें सिर्फ क्रॉस पॉलिनेशन हो सकता है। तो यहाँ पे both self pollination and cross pollination could be conducted, both self pollination and cross pollination could be conducted. दोनों चीजें यहाँ पे हो पा रही थी, सेल्फ पॉलिनेशन भी हो जा रहा था और क्रॉस पॉलिनेशन भी हो जा रहा था, ठीक है। तीसरा सर क्या हो पा रहा था कि a large number of visible contrasting traits were present. A number of visible contrasting traits were present. तो आपको बहुत सारा विजिबल कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट देखने को मिलता था, बहुत सारा आपको विजिबल कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट मतलब कि फिजिकल फीचर्स, है ना, जैसे तुम स्टेम का हाइट देख लो, है ना, तो हमने सात कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट पढ़ा था, उसके बारे में भी हम बात करेंगे, ठीक है। तो ये तीन चीज के कारण मेंडल ने पी प्लांट यूज किया, ठीक है। अच्छा, अब कैसे हम सेल्फ पॉलिनेशन कराते हैं, थोड़ा सा एक बेसिक समझ लेते हैं कि हम सेल्फ पॉलिनेशन कैसे कराते थे और क्रॉस पॉलिनेशन कैसे कराते थे। तो पहला सेल्फ पॉलिनेशन हम कैसे कराते, पहला सेल्फ पॉलिनेशन हम कैसे कराते, कैसे कराते थे हम सेल्फ पॉलिनेशन बेटा? तो सेल्फ पॉलिनेशन कराने के लिए, सेल्फ पॉलिनेशन कराने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा? अगर हमको सेल्फ पॉलिनेशन कराना है, सिंपल प्रोसेस है, एक लड़का लड़की को कुछ कराना है, ठीक है, कमरा में बंद कर दो, रोमांटिक म्यूजिक चला दो, मामला हो जाएगा सेट, है ना। मतलब अलग बात है कि तुम्हारा शक्ल बहुत खराब है तो फिर तो दिक्कत होगा, बट मैनेज कर लेगा लोग, है ना। सेल्फ पॉलिनेशन में क्या है, सिंपल एक फ्लावर लो, फ्लावर को बैक कर दो, बाहर से कोई नहीं आ रहा तो घर में कुछ कुछ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, सेल्फ पॉलिनेशन में सिंपल सा चीज है कि बाइसेक्सुअल फ्लावर है, इसमें बैगिंग कर देंगे, उसको कवर कर देंगे, कवर कर देंगे तो क्या होगा, सेल्फ पॉलिनेशन हो जाएगा। कवर कर देंगे तो क्या हो जाएगा, सेल्फ पॉलिनेशन हो जाएगा। वहीं अगर हमको क्रॉस पॉलिनेशन कराना, नहीं कराना, मुझे डिस्करेज करना है सेल्फ पॉलिनेशन, तो हमको क्रॉस पॉलिनेशन कराना, क्रॉस पॉलिनेशन कराना है तो हम क्या करेंगे, अगर हमको क्रॉस पॉलिनेशन कराना है तो हम क्या करेंगे, क्रॉस पॉलिनेशन अगर हमको कराना है तो सबसे पहला स्टेप, क्रॉस पॉलिनेशन मतलब क्या होगा कि कहीं और से पॉलन ग्रेन आए, अपना घर वाला पॉलन ग्रेन नहीं चलेगा। तो सबसे पहला स्टेप होता है दैट इज इमैस्कुलेशन। इमैस्कुलेशन में क्या हो गया कि हम जो घर वाले एंथर थे उनको काट दिए, घर वाले लौंडे कुछ नहीं करता है ना। सबसे पहला स्टेप हुआ इमैस्कुलेशन। टेक्निकली ये अरेंज मैरिज जैसा है, ठीक है। क्या किया भैया तुम्हारे पिताजी ने, पहले जो तुम्हारा जितना सेटिंग था सेटिंग को हटा दिया, ठीक है, मोहल्ले के सारे लौंडे धमका दिए कि कोई छेड़े ना तुमको। तो फिर क्या हुआ, इमैस्कुलेशन में cutting of anther, of anther हटा दिया, इसको हम कहते हैं इमैस्कुलेशन। ठीक। दूसरा भैया, जब पापा लड़की खोजने जा रहे हैं तुम्हारे लिए, सॉरी लड़का खोजने जा रहे हैं तुम्हारे लिए, तो उस टाइम पे क्या हो गया, तुमको कमरा में बंद कर दिया ताकि तुम इधर उधर मुंह नहीं मार पाओ। तो दूसरा स्टेप हुआ दैट इज कॉल्ड बैगिंग, ताकि कोई आर्टिफिशियल पॉलन जब तक खोज नहीं रहे हम डिजायर्ड पॉलन, जब तक इंजीनियर डॉक्टर लड़का नहीं खोज रहे तुम्हारे लिए, तब तक ऐसे तुम कोई छपरी रील बनाने वाले लड़के के साथ कुछ ना कर लो, है ना। तो उस प्रोसेस को तुमको बचाने के लिए क्या किया गया, यहाँ पे बैगिंग कर दिया, ठीक है। अच्छा, तीसरा क्या होता है बेटा कि डिजायर्ड पॉलन हमको मिला, बढ़िया होनहार लौंडा मिला हमको, और इससे तुम्हारा इंतजाम करा दिया गया, इससे तुम्हारा सेटिंग करा दिया गया, ठीक है। अब क्या है कि सेटिंग कराने के बाद तुरंत तो ऐसा नहीं हो सकता कि तुम लोग में प्रेम संवाद हो जाए, तो क्या फिर से तुम लोग को हनीमून पे कहीं भेजना पड़ेगा, है ना। तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं रीबैगिंग, उस प्रोसेस को हम कहते हैं री बैगिंग। तो चार स्टेप होगा सर, क्या क्या है, इमैस्कुलेशन, बैगिंग, डिजायर्ड पॉलन हमने लाया और डिजायर्ड पॉलन के बाद हमने इसको रीबैग कर दिया, जिस फिनोमेना को हम कहते हैं रीबैग, ठीक है, ठीक है सर, ठीक। तो ये तुम्हारा दो प्रोसेस से सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन होता है, ठीक। अच्छा, मेंडल चाचा ने सात कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट पढ़ा, ठीक है। मेंडल चाचा ने अपने सात कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट पढ़ा, जो हमने ट्रेट बोला था, ठीक है। तो Mendel studied studied seven contrasting trait, ध्यान से सुना, सेवन कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स। कौन कौन सा ये सात कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट था? वैसे तो पीपीटी बना हुआ मेरे पास, पर चलो तुम लिख रहे हो, माहौल बना हुआ लिखने का, तो हम लिख लेते हैं, ठीक है। सबसे पहला है दैट इज स्टेम हाइट, ठीक है, अब इस कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट का मतलब, कॉन्ट्रास्टिंग मतलब क्या हुआ? काला उजला, ऐसे कॉन्ट्रास्ट है, तो मतलब ऑब्वियसली जब कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट की हम बात करेंगे तो एक ट्रेट मेरा डोमिनेंट होगा और दूसरा ट्रेट मेरा रिसेसिव होगा। एक ट्रेट मेरा डोमिनेंट होगा और दूसरा ट्रेट मेरा रिसेसिव होगा। ठीक है सर, तो डोमिनेंट ट्रेट स्टेम हाइट में क्या हुआ? Tall. Dominant trait stem height में क्या हुआ? टॉल। रिसेसिव ट्रेट क्या हुआ सर? ड्वार्फ, छोटा है ना, एफ। तो डोमिनेंट ट्रेट क्या हुआ सर? टॉल। रिसेसिव ट्रेट क्या हो गया सर? ड्वार्फ। दूसरा अगर हम आ जाते हैं सर, बात करते हैं हम दूसरा, that is seed colour. Seed colour की बात करेंगे। डोमिनेंट ट्रेट क्या हुआ सर? सीड कलर में क्यों टॉल है? सीड कलर में डोमिनेंट ट्रेट क्या हो गया? सीड कलर येलो। और रिसेसिव ट्रेट क्या हो गया सर? ग्रीन। ठीक है, ध्यान रखना सीड कलर में येलो डोमिनेंट होता है, है ना। जब पॉड कलर आओगे तो उसमें ग्रीन डोमिनेंट हो जाता है। ठीक है, तीसरा हो गया सर सीड शेप कैसा होगा सर? राउंड है तो डोमिनेंट, और इधर क्या हो जाएगा? रिंकल्ड। क्या हो जाएगा? रिंकल्ड। ठीक है सर, बात करें अगर हम फ्लावर कलर की, कैसा कलर होगा भैया? वॉयलेट और व्हाइट। बात करें हम फ्लावर पोजीशन की, कैसा होगा सर? फ्लावर पोजीशन एक्सियल और टर्मिनल। एक्सियल मतलब क्या होता है बेटा, देखो अगर कोई एक फ्लावर है, लेट से यहां कोई फ्लावर है, तो एक्सिस ऑफ लीफ पे अगर फ्लावर हो रहा है यहां पे, तो ये जो है ये एक्सियल हुआ, और एंड पे हो रहा है तो ये जो है ये टर्मिनल हुआ, ठीक है। एक्सियल और टर्मिनल का डिफरेंस ध्यान रखिएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अब क्या रह गया, अब रह गया पॉड कलर। अब यहां देखो उल्टा हो जाता है, अब यहां देखो उल्टा हो जाता है, यहां पे ग्रीन डोमिनेंट है और येलो रिसेसिव हो जाता है। यहां ग्रीन डोमिनेंट है और येलो रिसेसिव हो जाता है। और सातवां आ जाता है तुम्हारा pod shape. Pod shape, pod shape में क्या हो गया सर, पॉड शेप में इन्फ्लेटेड, अगर फूला हुआ है, और यहां कंस्ट्रिक्ट, ठीक है। डिफरेंस बस तुमको यहां देखना है बेटा, देख लीजिएगा, यहां पे ग्रीन डोमिनेंट है और यहां पे येलो डोमिनेंट है, ठीक है। यहां पे ग्रीन डोमिनेंट है और यहां पे येलो डोमिनेंट था। तो मेंडल इसी सात कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट को पढ़ा और क्या किया उसके बाद, और उसके बाद मेंडल चाचा ने बोला कि दीज, मेंडल ने वैसे नहीं बोला था बट हम बता देते हैं तुमको, राज की बात है, तुम लोग किसी को बताना मत, ठीक क्या। These seven contrasting trait were present on four chromosome. अगर मेंडल की किस्मत थोड़ी सी खराब होती और कहीं कुछ लिंकेज विंकेज वाला सीन हो गया रहता और तुम्हारे जो ये जीन है इंडिपेंडेंटली असॉर्ट नहीं, असॉर्ट नहीं कर पाते, तो मेंडल चाचा की लग जाती, ठीक है। ये राज की बात है, ठीक है, ध्यान रखना। तो these, these seven contrasting traits, ठीक है, these seven contrasting traits were present on four chromosome. These seven contrasting traits were present on four chromosome. These seven contrasting traits were present on four chromosome. ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। कोई दिक्कत यहां तक, कोई दिक्कत यहां तक? ठीक है, आइए आइए अब कुछ टर्मिनोलॉजी देख लेते हैं पढ़ने से पहले, जिसको हम कहते हैं जेनेटिक टर्मिनोलॉजी। आगे की बात हम लोग जेनेटिक वाले भाषा में करेंगे तो थोड़ी टर्मिनोलॉजी देख लेते हैं। हाँ, जेनेटिक टर्मिनोलॉजी, ठीक। हमने इनहेरिटेंस देखा था, आपने भी देखा था, हमने भी देखा था, ठीक है। इनहेरिटेंस हमने ऑलरेडी देख लिया, इसको टिक लगा देंगे, जो जो हमने देख लिया उसको ऑलरेडी टिक लगा देंगे। इनहेरिटेंस को हमने टिक लगा दिया, ठीक है। हमने हेरिडिटी भी देख लिया, इसको भी हम टिक लगा देते हैं। हमने वेरिएशन भी देख लिया, इसको भी हम टिक लगा देते हैं, इसको भी हम टिक लगा देते हैं, ठीक है। अच्छा, एक टर्म आता है that is called trait. Trait मतलब लक्षण, कहते हैं ना बेटा तुम्हारे लक्षण ठीक नहीं लगे, ट्रेट, या इसको हम कहते हैं कैरेक्टर, है ना। हम कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट देखा था, हमने कैरेक्टर देखे थे, है ना। तो कॉन्ट्रेट मतलब हो गया तुम्हारा कैरेक्टर, ठीक है सर। अच्छा, अब उसके बाद हमने दो चीज देखा, एक टर्म देखा जिसको हम कहते हैं अलील। ध्यान से सुनो, देखो पहला है एक टर्म है, इसको हम कहते हैं फैक्टर। फैक्टर बराबर जीन, ठीक है। Mendel use the term factor, term gene was use by Johannsen, ठीक है। Mendel used the term factor, term gene was used by Johannsen, term gene was used by Johannsen, ठीक है। तो टर्म फैक्टर मेंडल यूज किए थे, बट जीन टर्म किसने यूज किया था? जीन टर्म यूज किया था जोहानसन, ठीक है सर, ठीक है सर। तो मेंडल जीन को फैक्टर बोलते थे, ठीक है। अच्छा, अगर किसी जीन का ऑल्टरनेट फॉर्म है तो उसको हम बोलते हैं अलील। अलील क्या हो गया sir? Alternate form of a gene. क्या हो गया sir? Alternate form of a gene, इसको सर हम अलील बोलते हैं, इसको हम अलील बोलते हैं, ठीक है। क्या मतलब? जैसे समझ मान लो स्टेम हाइट एक ट्रेट ना, सपोज मान लो स्टेम हाइट, ठीक है, ये तुम्हारा ट्रेट हो गया। ठीक है, अब इसका स्टेम हाइट क्या हो सकता है, या तो टॉल हो सकता है या तो ड्वार्फ हो सकता है। ठीक, या तो टॉल हो सकता है या तो ड्वार्फ हो सकता है। तो अगर हम टॉल वाला अलील को कैपिटल टी से रिप्रेजेंट करते हैं और ड्वार्फ वाला अलील को स्मॉल टी से रिप्रेजेंट करते हैं, तो क्या देंगे ना इसको, ऑल्टरनेट फॉर्म ऑफ जीन जो है उसको हम अलील कहते हैं। ठीक है, ऑल्टरनेट फॉर्म ऑफ जीन को हम अलील कहते हैं। ठीक है, अगर कोई ऑर्गेनिज्म, अगर कोई ऑर्गेनिज्म सिमिलर अलील रखता है, जैसे अगर मान लो एक कंडीशन होता है, इसको हम कहते हैं होमोजाइगस। अगर, अगर क्रोमोसोम जो है वो similar allele of a gene रखता है, ठीक है, तो the condition in which, the condition in which chromosome carry, carry similar alleles of a gene, similar alleles of a gene, तो इस कंडीशन को कहते हैं हम होमोजाइगस। जैसे एग्जांपल देखो, कैपिटल टी कैपिटल टी, ये टॉल देगा, ये होमोजाइगस है। स्मॉल टी स्मॉल टी, ये ड्वार्फ देगा, ये भी होमोजाइगस है ना। तो सिमिलर अलील से अगर बन रहा है ऑर्गेनिज्म तो वो होमोजाइगस हो गया। ठीक है सर। दूसरा हो जाएगा सर हेट्रोजाइगस। हेट्रोजाइगस में क्या होगा, condition in which chromosome carry different alleles of a gene, condition in which chromosome carry क्या, डिफरेंट alleles of a gene. क्या होगा भैया अलील? जैसे एग्जांपल ले लो, कैपिटल टी स्मॉल टी, ये भी टॉल ही होगा, कैपिटल टी स्मॉल टी ये भी टॉल ही होगा। ठीक है सर, तो होमोजाइगस देख लिया आपने, हेटेरोजाइगस। अच्छा, दो टर्म और होता है, एक को हम कहते हैं फिनोटाइप। फिनोटाइप क्या होता है सर? फिजिकल मेकअप किसी ऑर्गेनिज्म का, उसको हम फिनोटाइप कहते हैं। तो physical expression of the character, physical expression of the character की अगर हम बात करेंगे तो इसको हम कहते हैं फिनोटाइप, जो तुम आंख से देख सकते हो अपने naked eye, that can be, that can be seen from naked eye. और तुम्हारा जो जेनेटिक मेकअप है, the genetic constituent of a character, क्या sir? The genetic constituent of a character is called the genotype. Genetic constituent of character is called its genotype. तो जो जेनेटिक मेकअप है वो जीनोटाइप है, जो फिजिकल कैरेक्टर जो हमको दिख रहा है वो फिनोटाइप है। ठीक है, ठीक है सर, तो जीनोटाइप और फिनोटाइप आपने देख लिया, कोई दिक्कत यहां तक? ठीक है, ठीक है। अच्छा, अब एक दो चीज और समझो, एक दो चीज और समझो, फिर उसके बाद हम लॉ ऑफ इनहेरिटेंस पे आ जाएंगे। एक और पॉइंट लिखो कि Mendel used true breeding variety of pea plants. Mendel, Mendel used true breeding variety of pea plant. कौन सा वैरायटी यूज किया था? True breeding variety of pea plant. True breeding variety मतलब क्या होता है? True breeding variety, true breeding variety मतलब हम यहाँ पे होमोजाइगस कंडीशन की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं बेटा? होमोजाइगस कंडीशन। तो जब भी मेंडल क्रॉस कर रहा है, मेंडल होमोजाइगस कंडीशन लेके क्रॉस कर रहा है। जब भी मेंडल क्रॉस कर रहा है होमोजाइगस कंडीशन लेके क्रॉस कर रहा है, ठीक है। चलिए, तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। चलिए अब आते हैं Inheritance of one gene. अब कुछ टर्मिनोलॉजी अगर रह जाएगा तो हम यहीं पे नीचे लिख लेंगे, उसको बाद में तुम अपने टर्मिनोलॉजी वाले पेज में लिख लेना, ठीक है। आइए अब आते हैं टॉपिक, अब जो काम की चीज यहां से शुरू होती है। क्या नाम है सबसे पहली चीज की? इसको हम कहते हैं Inheritance of of one gene, एक जीन का Inheritance, या इसको तुम कह सकते हो Monohybrid cross. एक जीन पे बात कर रहे हैं तो हम कहते हैं इसको monohybrid cross, monohybrid cross, ठीक है। क्या होता है सर इस Inheritance of one gene में या Monohybrid cross में? ध्यान से देखो बेटा, ध्यान से, ध्यान से। तो क्या किया हमने? हमने होमोजाइगस टॉल प्लांट लिया। क्या लिया? कैपिटल टी कैपिटल टी। क्या लिया हमने? होमोजाइगस, देख रहे हैं, होमोजाइगस टॉल प्लांट लिया, और हमने होमोजाइगस ड्वार्फ प्लांट लिया। तुम लोगों ने पचासों बार बचपन से यही एक्सपेरिमेंट करते आ रहे हो, मतलब करते क्या मतलब लिखते आ रहे हो, ड्वार्फ। क्या किया सर हमने? होमोजाइगस टॉल प्लांट लिया और होमोजाइगस ड्वार्फ प्लांट लिया और इसको क्रॉस किया। दो तरीके से क्रॉस कर सकते हो तुम, मैं दोनों तरीका दिखा देता हूँ। पहले तरीके को क्रॉस को हम कहते हैं फॉर्क लिंक मेथड, ठीक है। देखो मान लो कैपिटल टी है, कैपिटल टी है, स्मॉल टी है, स्मॉल टी है, ठीक है। इस तरह के क्रॉस अगर मैं ऐसे करूं, जैसे मैंने इसको इसके साथ क्रॉस कर दिया तो क्या हुआ, कैपिटल टी स्मॉल टी। मैंने फिर इसको इसके साथ क्रॉस कर दिया, क्या हुआ, कैपिटल टी स्मॉल टी। फिर मैंने इसको इसके साथ क्रॉस किया, कैपिटल टी स्मॉल टी, और फिर मैंने इसको इसके साथ क्रॉस किया, कैपिटल टी स्मॉल टी। इसको मेथड को इस तरह से अगर हम क्रॉस करते हैं तो इस मेथड को हम कहते हैं फोर लिंक मेथड।
इस मेथड को हम कहते हैं फोर्क लिंक मेथड, ठीक। बट दूसरे कंडीशन में अगर हम इस तरह से क्रॉस करें, मान लो कैपिटल टी लिया, कैपिटल टी लिया, स्मॉल टी लिया, स्मॉल टी लिया, और उसके बाद हमने एक डब्बा बना दिया, ठीक है, और उसके बाद हमने इसको ऐसे क्रॉस किया, तो क्या हुआ भैया, तो यहां देखो capital T small T, capital T इसका आया, स्मॉल टी इसका आया, ठीक है, फिर capital T small T, capital T small T, फिर कैपिटल टी ये वाला, small T, capital T small T, फिर ये वाला capital T small T, capital T small T. तो इस मेथड को हम कहते हैं पनेट स्क्वायर। इस मेथड को हम कहते हैं पनेट स्क्वायर। क्या कहते हैं इस मेथड को? इस मेथड को हम कहते हैं पनेट स्क्वायर। इस मेथड को हम कहते हैं, लिख लो, पनेट स्क्वायर। इस पे सवाल आया हुआ था कि पनेट स्क्वायर किसने दिया था, साइंटिस्ट का नाम और साइंटिस्ट कहाँ का था, इस पे भी सवाल आया हुआ है, ठीक है। तो it was by given by British genetist, British geneticist R C Punnett, R C Punnett. क्या नाम था ब्रिटिश जेनेटिसिस्ट का? आरसी पनेट, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है। तो ये दो मेथड से हम क्रॉस करके निकालते हैं, इस दो मेथड से हम क्रॉस करके निकालते हैं। तो क्या हुआ, तो मेंडल ने एक होमोजाइगस टॉल प्लांट लिया और इसको क्रॉस किया होमोजाइगस और डॉर्फ प्लांट से, ठीक है। ये होमोजाइगस आता कैसे, इस पे अलग से बात करेंगे थोड़ी देर में, ठीक है। तो आओ क्रॉस करते हैं, सिंपल सा चीज है, पनेट स्क्वायर यूज करते हैं, ठीक है। तो हमने एक होमोजाइगस टॉल प्लांट लिया और हमने इसको क्रॉस किया एक होमोजाइगस डॉर्फ, और जो मेरा F1 जनरेशन आया, जो आप अभी देखेंगे, आपने पनेट स्क्वायर अभी किया था, तो आप जो ये पनेट स्क्वायर इसका बनाएंगे और जब देखेंगे तो ये तुम्हारा capital T small T, sorry capital T capital T, क्या कहते हैं, कैपिटल टी कैपिटल टी और स्मॉल टी स्मॉल टी, तो मेरा पनेट स्क्वायर बनेगा, ठीक है। पैरेललोग्राम नहीं बनाना था भाई, स्क्वायर बनाना था। क्या भाई साहब आप समझते नहीं है, ठीक है, बन गया, ठीक है। तो हमने डब्बा बना दिया, ठीक सर। तो क्या हुआ, जो इसका पहला जनरेशन हुआ जो इसका पहला जनरेशन था, जो इसका एफ वन जनरेशन था, F one stand for filial one, filial पहला, ठीक है, तो that is F stand for filial. तो फीलियल वन जनरेशन जो था, सारे प्रोजेनी कैसे थे? टॉल। तो यहाँ पे एफ वन जनरेशन में all tall, F one generation में ऑल टॉल, ठीक है। अब हमने क्या किया, अब हमने क्या किया, अब हमने क्या किया, अब हम इसका सेल्फिंग किए, यहां पे क्रॉस कर रहे थे, अब उसके बाद सेल्फिंग ऑफ, ये स्टेप वन हो गया, ये तुम्हारा स्टेप वन हुआ। अब उसके बाद हमने क्या किया, हमने selfing of, selfing of F one generation किया। इसीलिए क्रॉस पॉलिनेशन और सेल्फ पॉलिनेशन दोनों रिक्वायर्ड था। तो क्या हुआ सर इस केस में, तो कैपिटल टी स्मॉल टी को हमने क्रॉस किया कैपिटल टी स्मॉल टी के साथ। आइए इसको इधर लेके चलते हैं। यहाँ पे कैपिटल टी स्मॉल टी को हमने क्रॉस किया कैपिटल टी स्मॉल टी के साथ। तो भैया क्या हुआ, तो पकड़ो capital T small T capital T small T, डब्बा बनाइए। क्या देखने को मिला सर आपको? आपको देखने को मिला sir capital T capital T capital T small T capital T small T और स्मॉल टी स्मॉल टी। तो इसने जब एफ टू जनरेशन देखा, इसने जब एफ टू जनरेशन देखा तो क्या देखने को मिला इसको? जब एफ टू जनरेशन को देखा तो इसको टॉल इज टू ड्वार्फ का जो रेशियो मिला सर वो थ्री इज टू वन का मिला। आप सोचो ये ड्वार्फ बच्चा कितना बुरा फील कर रहा होगा, पापा भी लंबे थे मेरे, मम्मी भी लंबी थी, मैं कहां से पड़ोसी का हो गया, है ना। तो यहाँ पे टॉल इज टू ड्वार्फ का जो रेशियो आया that is three is to one, that is three is to one, ठीक है। अच्छा, अगर हम इसका जीनोटिपिक रेशियो, इस, इसको हम लोग फिनोटिपिक रेशियो कहते हैं, जो फिनोटाइप का रेशियो है उसको हम फिनोटिपिक रेशियो कहते हैं, इसको हम फिनोटिपिक रेशियो कह सकते हैं। अच्छा, इसी का हम जीनोटिपिक रेशियो निकाले तो कैसे निकलेगा सर? जीनोटिपिक रेशियो क्या होता है? जीन का जेनेटिक मेकअप का जो रेशियो, तो मतलब capital T capital T is to capital T small T is to small T small T. तो जीनोटिपिक रेशियो क्या हो जाएगा? One is to two is to one. इसको क्या कहते हैं? इसको हम लोग, इसको हम कह सकते हैं इसका जीनोटिपिक रेशियो, इसको हम कह सकते हैं इसका जीनोटिपिक रेशियो। जीनोटाइप का जो रेशियो हो गया तो उसको तुम कह दोगे इसका जीनोटिपिक रेशियो। फीनोटाइप का जो रेशियो हो गया उसको हम कह देंगे इसका फिनोटिपिक रेशियो। समझ में आया सर? समझ में आया सर? समझ में आया सर? अच्छा, बहुत अच्छी बात है, बट, बट दो सवाल है मेरे, हमने यहाँ पे तो बात किया, बट मेरे दो सवाल हैं, इसका जवाब दो। हमको कैसे पता चला? चलो हमको ये तो पता चल गया कि ये टॉल है, ठीक है, आंख से हमने अपने देख लिया, बहुत अच्छी बात। हमको ये भी पता चल गया कि ये ड्वार्फ है, ये भी हमने अपने आंख से देख लिया। बट ये टॉल वाला जो है ये होमोजाइगस है या हेट्रोजाइगस है, ये कैसे पता चलेगा? ये टॉल वाला जो है ये होमोजाइगस है, मतलब कि कैपिटल टी कैपिटल टी है, या हेट्रोजाइगस है, इसका मतलब कि कैपिटल टी स्मॉल टी है। ये हमको कैसे पता चलेगा? तो इसके लिए एक फिनोमिना होता है जिसको हम कहते हैं टेस्ट क्रॉस। इसके लिए एक फिनोमिना होता है जिसको हम कहते हैं टेस्ट क्रॉस। तो टेस्ट क्रॉस तुम्हारा कब करते हैं? To identify the genotype, to identify, अगर हमको किसी का जीनोटाइप पता करना है तो हम टेस्ट क्रॉस करते हैं। टेस्ट क्रॉस मतलब हम क्या करते हैं, crossing of an individual with homozygous recessive parent. मतलब, मतलब किसी को भी, जैसे सपोज मान लो हमको पता करना है कि ये वाला या ये वाला, ठीक है, तो भैया क्या है, तो अगर मान लो हमने कैपिटल टी कैपिटल टी को क्रॉस किया, देखो ध्यान से, कैपिटल टी कैपिटल टी को क्रॉस किया, स्मॉल टी स्मॉल टी, तो हमको पता है सबके सब टॉल आएंगे। पनेट स्क्वायर बनाओ इसका, पनेट स्क्वायर बनाओ इसका, Capital T capital T small T small T. तो क्या हुआ F one generation? Capital T small T capital T small T capital T small T capital T small T. तो ये ऑल टॉल आया। तो अगर इसको क्रॉस करने के बाद सारे प्रोजेनी ऑल टॉल आ जा रहे हैं तो मतलब होमोजाइगस डोमिनेंट था। वहीं, वहीं अगर इसको क्रॉस करने के बाद लेट से कैपिटल टी स्मॉल टी है और इसको क्रॉस किया हमने स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ, वहीं अगर इसको क्रॉस करने के बाद, अगर इसको क्रॉस करने के बाद हमको ऐसा दिख रहा है capital T small T small T small T, तो क्या हुआ? Capital T small T capital T small T small T small T और स्मॉल टी स्मॉल टी। तो इसमें क्या दिख रहा है? 50% टॉल और 50% ड्वार्फ देखने को मिल रहा है। 50% टॉल और तुम्हारा 50% ड्वार्फ देखने को मिल रहा है। तो इस केस में क्या था? हेटेरोजाइगस था। इस केस में क्या था? होमोजाइगस था। तो इसी तरीके से हम जीनोटाइप पता कर पाते हैं by crossing it with homozygous recessive organism. ठीक है, तो इस तरह से हमको इसका जीनोटाइप पता करके मिल जाता है। इस तरह से हमको इसका जीनोटाइप पता के मिल जाता है। ठीक है सर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो जब हम इतना तामझाम किए, जब मतलब हम क्या मेंडल बाबा इतना तामझाम किया क्यों? ताकि वो किसी नतीजे पे पहुँच पाए, है ना। तो क्या नतीजे पे पहुँचे बेटा, उस पे हम आते हैं। तो क्या भैया, तो आते हैं conclusion of, conclusion of monohybrid cross. तो जब Monohybrid cross किया गया तो इससे क्या आया, इससे आपको देखने को मिला लॉ ऑफ Inheritance. क्या क्या देखने को मिला आपको? लॉ ऑफ Inheritance. दो लॉ देखने को मिला आपको Monohybrid cross के कंक्लूजन से, ठीक है, लॉ ऑफ Inheritance, जिसमें सबसे पहला जो लॉ है that is called law of dominance, that is called law of ठीक है। लॉ ऑफ डोमिनेंस क्या कहता है? सबसे पहला पॉइंट, तीन पॉइंट में लॉ ऑफ डोमिनेंस को आपको समझाया जाए। सबसे पहला पॉइंट ध्यान से सुनना बेटा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्या बोलता है law of dominance? Law of dominance बोलता है कि कैरेक्टर्स आर कंट्रोल्ड बाय, लिखो, characters are controlled by discrete units called factors. Discrete unit called factors. Mendel क्या था भैया? टर्म जीन यूज नहीं करता था, जीन जोहानसन यूज करता था। मतलब कहना चाह रहा है कि कैरेक्टर कौन कंट्रोल करता है? जीन कंट्रोल करता है। बट मेंडल ने टर्म क्या यूज किया? फैक्टर यूज किया। ठीक है, फैक्टर हमेशा पेयर में होता है, factors occur in pair, factors occur in pairs. ठीक है, और तीसरा पॉइंट सर यहां पे कि in a dissimilar pair of factor, in a in a dissimilar pair of factors, dissimilar pair of factors क्या हुआ? जैसे मान लो capital T small T, dissimilar है ना, हेटेरोजाइगस कंडीशन कह सकते हैं। ठीक है, one member of the pair, one member of the pair dominates the other, needs the other and, and is expressed as phenotype, and is expressed as phenotype. इसको फिनोटाइप की तरह एक्सप्रेस करता है। मतलब कहना ये चाह रहा है, समझो, कहना ये चाह रहा है कि कैपिटल टी था, स्मॉल टी था, तो इसमें डोमिनेंट फैक्टर कौन था? ये वाला डोमिनेंट फैक्टर था, और यही dominant factor will be expressed as phenotype. यही dominant factor will be expressed as phenotype. ठीक है सर, ठीक है सर। तो इस फैक्टर को हम कहते हैं dominant unit factor and the phenomena is called law of dominance. This factor is called, called dominant unit factor and the phenomena is called law of dominance. And the phenomena is called law of dominance. Is called law of dominance. ठीक है, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है। क्या इसका यूज था, क्या क्या एक्सप्रेस किया, ये लिख लेते हैं। ठीक है, तो the law of dominance, the law of dominance is used to explain the expression of expression of only one only one of the parental character parental character in monohybrid cross in monohybrid cross of F1 generation and and expression of both character in F2 generation, and expression of both character in F2 generation. देखो ना, देखो ना, अभी तुम देखो क्या बोला यहाँ पे, यहाँ पे देखिए तो हमने देखा, हमने देखा क्या हुआ कि भाई मेरे पास टॉल था, मेरे पास डॉर्फ था, और F1 जनरेशन में हमको सिर्फ टॉल मिला, F1 जनरेशन में हमको सब टॉल मिला। क्यों? क्योंकि इस केस में सिर्फ ये डोमिनेट कर रहा था, इस केस में सिर्फ ये, इस केस में सिर्फ ये, इस केस में सिर्फ ये डोमिनेट कर रहा था। और F2 जनरेशन में हमको टॉल और डॉर्फ दोनों मिल गया। क्यों? क्योंकि इस केस में ठीक है ये डोमिनेट, होमोजाइगस डोमिनेट था, इस केस में ये डोमिनेट कर रहा था, इस केस में ये डोमिनेट कर रहा था, इस केस में दोनों रिसेसिव था, तो रिसेसिव कंडीशन शो हो गया। तो यही लाइन बोलता है कि भाई ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। तो ये तुम्हारा हो गया क्या, लॉ ऑफ डोमिनेंस, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है सर, कोई दिक्कत? ठीक है, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन क्या होता है सर? लॉ ऑफ सेग्रीगेशन क्या sir? This law is based on the fact that allele जो है, अलील तुम्हारा दिखाऊंगा अभी क्या अलील, अलील देखा था हमने, ऑल्टरनेट फॉर्म ऑफ जीन, तो that alleles do not show any blending, any blending and that both the characters are recovered as such in F2 generation, and that both the characters are recovered as such, जैसा था वैसा ही, in F2 generation, in F2 generation, sorry, is recovered as such in F2 generation, though one of these, these is not seen, though one of these is not seen in क्या हो गया in F1 generation, though one of this is not seen in F1 generation. एक सेकंड, तो लॉ ऑफ segregation क्या कहता है? हमने लॉ ऑफ डोमिनेंस देखा था, ठीक है। लॉ ऑफ segregation कहता है कि अलील जो है, मेरा क्या है, अलील जो है, it does not show any blending and दोनों कैरेक्टर आपको रिकवर हो जा रहे थे F2 जनरेशन में, है ना, जो कि एक ही कैरेक्टर आपको F1 जनरेशन में दिख रहा था, बट दोनों कैरेक्टर आपके रिप्रेजेंट हो जा रहे थे F2 जनरेशन में, ठीक है। तो इसमें एक पॉइंट लिखो कि दो the parent contains, parents contains two allele during gamete formation. Parent के पास दो अलील था during gamete formation. The factor और allele of a pair segregates कैसे? Independently of each other, segregates independently of each other such that a gamete receives only one of the two factors, one of the two factors. अभी मैं दिखाता हूं, अभी मैं दिखाता हूं कहना क्या चाह रहे हैं, समझो, तो फिर उसके तुम्हें दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। चलो ध्यान से सुनो, ध्यान से। क्या कह रहा है, मैंने बोला मेरे पास एक टॉल प्लांट हमने लिया था, ठीक है, इसका कौन कौन सा गैमीट है सर? तो एक ये है कैपिटल टी और दूसरा ये है कैपिटल टी, ठीक है, ये दो इसके गैमीट्स हैं। अच्छा, दूसरे केस में हमने देखा था क्या, स्मॉल टी स्मॉल टी, इसके भी दो पार्ट थे, स्मॉल टी और स्मॉल टी। जब हमने इसको क्रॉस किया तो हमने ये देखा कि एक इससे आ रहा है, एक इससे आ रहा है, तो क्या हुआ, कैपिटल टी स्मॉल टी।
एक इससे आ रहा है, एक इससे आ रहा है, क्या हुआ? कैपिटल टी स्मॉल टी। एक इससे आ रहा है, एक इससे आ रहा है, क्या हुआ? कैपिटल टी स्मॉल टी। और एक इससे आ रहा है, एक इससे आ रहा है, तो क्या हुआ? कैपिटल टी स्मॉल टी। एक एक जो गैमीट था वो इंडिपेंडेंटली मतलब आया है ना, मतलब जो सेग्रीगेशन हुआ उसका वो इंडिपेंडेंटली हुआ। इस वाले को इस वाले से मतलब नहीं था, इस वाले को इस वाले से मतलब नहीं था, इसको हम कहते हैं लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। और उसके बाद जब हमने एफ टू जनरेशन देखा, जब हमने एफ टू जनरेशन देखा तो हमने क्या देखा, यहां से यहां कैपिटल टी कैपिटल टी, यहां से यहां कैपिटल टी स्मॉल टी, यहां से यहां कैपिटल टी स्मॉल टी और यहां से यहां स्मॉल टी स्मॉल। ठीक है, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर। ओ सॉरी, क्या किया मैंने, हाँ स्मॉल टी स्मॉल टी। तो तुमको एफ वन जनरेशन में जो सिर्फ टॉल मिला था, सब टॉल थे, बट एफ टू जनरेशन में तुमको एक ड्वार्फ भी मिल गया। क्यों? क्योंकि अगेन गैमीट्स इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट कर रहे थे, उसको दूसरे वाले से कोई मतलब नहीं था, इसलिए तुमको एफ टू जनरेशन में दोनों चीजें देखने को मिल गई, इसलिए तुमको एफ टू जनरेशन में दोनों चीजें देखने को मिल गई। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो यहां पे हम ये लिख सकते हैं कि क्या, कि though the parents contain two allele during gamete formation, the factor allele of a pair segregates independent to each other, है ना। तो यहां पे जो अलील है वो सेग्रीगेट कर रहा है independent, independent of each other. जो अलील है वो सेग्रीगेट कर रहा है independent of each other and there is no blending, वहां पे कोई ब्लेंडिंग नहीं है, देयर इज नो ब्लेंडिंग, यहां पे कोई ब्लेंडिंग नहीं है। ठीक है, याद रखना इसका कोई एक्सेप्शन नहीं होता, there is no exception to this. अब तुम बोलोगे एन्यूप्लॉइडी, एन्यूप्लॉइडी इसका एक्सेप्शन नहीं है, ठीक है, देयर इज नॉर्मल कंडीशन में एन्यूप्लॉइडी नहीं होता ना, वो डिसऑर्डर है, है ना, तो देयर इज नो एक्सेप्शन।
ठीक है सर, ठीक है सर, कोई दिक्कत यहां तक? चलिए, तो ये हमने देख लिया। क्या देखा हमने? हमने देखा पहला लॉ ऑफ डोमिनेंस, दूसरा हमने देखा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। हमने देखा लॉ ऑफ डोमिनेंस, दूसरा हमने देखा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। ठीक है, चलिए तीसरा आते हैं जिसको हम कहते हैं INCOMPLETE DOMINANCE। तीसरा आते हैं जिसको हम कहते हैं INCOMPLETE DOMINANCE। कहां देखने को मिलता है सर INCOMPLETE DOMINANCE? तो INCOMPLETE DOMINANCE आपको देखने को मिलेगा सर, एक प्लांट है जिसका नाम है मीराबिलिस जलापा या फोर ओ क्लॉक प्लांट कहते हैं उसको, जलापा या फोर ओ क्लॉक प्लांट। दूसरा प्लांट है जिसका नाम है स्नैपड्रैगन। ब्लेंडिंग मतलब मिलना, मिल के कोई इंटरमीडिएट कैरेक्टर नहीं बना रहा। अभी तुमको दिखाएंगे कैसे इंटरमीडिएट कैरेक्टर बनता है। ठीक है, इसका नाम है एंथीरिनियम मॉजस, ठीक है, या इसको हम डॉग फ्लावर कहते हैं या इसको हम स्नैपड्रैगन कहते हैं। ठीक है, तो अभी तक हम क्या देखते थे, अगर नॉर्मल कंडीशन में हम बोलें, अगर नॉर्मल कंडीशन में हम बोलें कि अगर कोई रेड फ्लावर है उसने क्रॉस किया व्हाइट फ्लावर के साथ, तो एफ वन जनरेशन जो आता था वो मेरा रेड फ्लावर आता था नॉर्मल कंडीशन। मान लो कि रेड है, ये व्हाइट है, और एफ वन जनरेशन जो आएगा रेड, कब? यहाँ पे नॉर्मल कंडीशन में। ठीक है, और जब हम इसका एफ टू जनरेशन देखते थे, एफ टू जनरेशन मतलब capital R small R into capital R small R, तो हमको मिलता था capital R capital R is to capital R small R is to small R small R, that is equal to red is to white, और इसका रेशियो हमको देखने को मिलता था थ्री इज टू वन। ये आपने पढ़ा ऑलरेडी है ना, इसमें बताने वाली कोई बात नहीं। नॉर्मल कंडीशन में ऐसा होना चाहिए अगर ये लॉ ऑफ डोमिनेंस फॉलो कर रहा है तो। बट इन प्लांट ने बोला कि भैया हम लॉ ऑफ डोमिनेंस को फॉलो नहीं करेंगे। इन प्लांट ने बोला कि हम लॉ ऑफ डोमिनेंस को फॉलो नहीं करेंगे, तो क्या करेगा भैया वो? तो वो जो करता है वो कुछ ऐसा करता है। क्या करता है सर? तो उसने अगर कैपिटल आर कैपिटल आर, मान लो ये रेड फ्लावर है, इसको क्रॉस किया स्मॉल आर स्मॉल आर, जिसको हम व्हाइट फ्लावर कहते हैं, तो एफ वन जनरेशन में इनकम्प्लीट डोमिनेंस शो करता है, मतलब एक इंटरमीडिएट कैरेक्टर शो कर देता है जो पिंक इन कलर होता है। मतलब कि जो डोमिनेंट है, जो डोमिनेंट अलील है वो कंप्लीटली डोमिनेंट नहीं है रिसेसिव अलील पे, इसलिए हमको एक इंटरमीडिएट कैरेक्टर देखने को मिलता है एफ वन जनरेशन पे। और इसी का जब हम सेल्फिंग करते हैं, इसी का जब हम सेल्फिंग करते हैं तो एफ टू जनरेशन में हमको ये कुछ देखने को मिलता है, smaller to smaller small, तो red is to pink is to white का रेशियो हमको देखने को मिल जाता है one is to two is to one. ठीक है, तो इसमें क्या हुआ, इसमें क्या हुआ, तो in case of incomplete dominance, in in case of incomplete dominance क्या हुआ, the dominant allele, the dominant allele, कौन था dominant allele, capital R, is not completely dominant on the recessive allele. ये क्या था, स्मॉल आर. तो क्या देखने को मिलता है हमको, an intermediate character is seen in heterozygous condition, and intermediate character is seen in heterozygous condition. An intermediate character is seen in heterozygous condition. Heterozygous condition क्या है, कैपिटल आर. हेटेरोजाइगस कंडीशन क्या है, कैपिटल आर स्मॉल आर. ठीक है सर, ठीक है सर, कोई दिक्कत यहां तक? तो इसी को हम कहते हैं law of incomplete dominance. It is an exception of law of dominance, it is an exception of law of dominance. ठीक, चलिए NCERT में एक लाइन लिखा हुआ है, explanation of the concept of dominance, कैसे एक्सप्लेन करता है। ठीक, of the concept of dominance. ठीक ठीक। तो डोमिनेंस का मतलब क्या है? सपोज मान लो मेरे पास दो अल्टरनेट फॉर्म ऑफ अलील है, तो मान लो कि आर है, ये पकड़ लो डोमिनेंट अलील, ठीक है, दूसरा स्मॉल आर है, ये पकड़ लो रिसेसिव अलील। तो अपने आप को जो फिनोटाइप के फॉर्म में एक्सप्रेस कर पा रहा है, जो अपने आप को फिनोटाइप के फॉर्म में एक्सप्रेस कर पा रहा है, वो कौन सा अलील हुआ? वो डोमिनेंट अलील हुआ। तो the allele that is able to express itself as phenotype, तो इसको हम क्या कह रहे हैं? इसको हम डोमिनेंट अलील कहते हैं। जो एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा, जो एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा, तो इसको हम क्या कह देंगे? इसको हम क्या देंगे? रिसेसिव अलील। जो एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा इसको हम क्या देंगे? रिसेसिव अलील। ठीक है, तो अगर हम एक एग्जांपल लें कि इंफॉर्मेशन एक जीन है जो एंजाइम फॉर्मेशन का करा रहा है, ठीक है, तो अगर मान लो कि हम एग्जांपल लेते हैं कि for a gene that contains information that contains information for producing an enzyme, enzyme produce करने का कोई इंफॉर्मेशन उस जीन के पास है, ठीक है। तो क्या है भैया, दो अलील है इनका, एक को हमने बोला नॉर्मल अलील और दूसरा वाला मेरा हो गया रिसेसिव अलील। नॉर्मल अलील क्या होगा भैया? नॉर्मल एंजाइम बनाएगा जो एंजाइमेटिक प्रोसेस को शुरू करेगा। रिसेसिव अलील क्या बनेगा भैया? रिसेसिव अलील से कोई एंजाइम ही नहीं बनेगा, रिसेसिव अलील से कोई एंजाइम ही नहीं बनेगा, रिसेसिव अलील से कोई एंजाइम नहीं बनेगा, ठीक है, ये चीज है। अब हम इस अलील में अगर मॉडिफिकेशन कर दें, अब हम इसका अगर हम मॉडिफाइड अलील देखते हैं, तो तीन केस हो सकता है इस केस के एंजाइम में, तीन केस हो सकता है। पहला केस ये हो सकता है कि नॉर्मल एंजाइम बना रहा है, ठीक। दूसरा केस में ये हो सकता है कि तुम्हारा ऐसा एंजाइम बना रहा है जो फंक्शनल ही नहीं है, नॉन फंक्शनल एंजाइम बना रहा है, ठीक है। और तीसरा ये कह सकते हैं कि कोई एंजाइम बना ही नहीं रहा है, कोई एंजाइम बना ही रहा है, no enzyme at all. Normal enzyme कब बनेगा? जब अलील अपने आप को एक्सप्रेस कर पा रहा है, जब डोमिनेंट अलील। अगर मान लो कि मेरा एक एंजाइम वाला अलील ई है, ठीक है, दूसरा एंजाइम वाला अलील स्मॉल ई है, ठीक है, ये डोमिनेंट अलील है, ये रिसेसिव अलील है, ये अपने आप को एक्सप्रेस कर पाएगा कैपिटल वाला, स्मॉल वाला अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा। तो अगर मान लो मेरा जब ये कंडीशन आएगा नॉर्मल अलील बनेगा, कोई दिक्कत नहीं है। बट वही अगर मेरा ये कंडीशन आएगा और ये incomplete dominance शो कर रहा होगा, मतलब कि अगर नहीं एक्सप्रेस कर पा रहा होगा तो नॉन फंक्शनल एंजाइम बनेगा। और रिसेसिव कंडीशन में मेरा, रिसेसिव कंडीशन में मेरा कोई अलील, कोई एंजाइम बनेगा ही नहीं। रिसेसिव कंडीशन में मेरा कोई एंजाइम बनेगा ही नहीं। समझ में आया? समझ में आया? समझ में आया? ठीक। तो ये वाला पार्ट यहां पे दे रहा है कि नॉर्मल एंजाइम पकड़ लो ऐसे, नॉन फंक्शनल एंजाइम और नो एंजाइम एट ऑल, है ना। तो इस तरह से कॉन्सेप्ट ऑफ डोमिनेंस को एक्सप्लेन किया गया। क्लियर है सर? ठीक ठीक। तो ये तुम्हारा लॉ ऑफ incomplete dominance समझा दिया। ठीक। अगला आते हैं बेटा, उसको हम कहते हैं कोडोमिनेंस। कोडोमिनेंस, अभी incomplete dominance में हमने क्या देखा कि जो डोमिनेंट अलील था वो कंप्लीटली डोमिनेट नहीं कर पा रहा था रिसेसिव अलील। यहां पे दोनों डेढ़ शाने हैं, है ना, दोनों इंडिपेंडेंटली एक्सप्रेस कर रहे हैं। देखो कोडोमिनेंस का मतलब रिसेसिव नाम का कोई चीज ही नहीं है, दोनों अपने इंडिपेंडेंटली एक्सप्रेस कर रहे हैं। तो अगर कोडोमिनेंस की बात करें तो क्या भैया, अगर सपोज मान लो एक काला कुत्ता है, ब्लैक डॉग, दादू मत समझ लेना, ठीक है, तो ब्लैक डॉग, ठीक है। इसने बेचारे ने कुछ कुछ कर लिया उजले वाले कुत्ते के साथ, ठीक है, व्हाइट डॉग के साथ। तो अब दो कंडीशन हो सकता है, मतलब इनफैक्ट तीन कंडीशन हो सकता है। अगर मान लो एफ वन जनरेशन में इसका सारा कुत्ता, अगर मान लो एफ वन जनरेशन में इसका सारा कुत्ता ब्लैक हो, क्या शो कर रहा है ये? Law of dominance. अगर मान लो मैंने बोला कि एफ वन जनरेशन में इसका जो कुत्ता है वो ग्रे कलर का हो गया, काला और उजला का मिक्स, तो क्या शो कर रहा है? Incomplete dominance, ठीक है। और अगर मान लो, अगर मान लो कि सॉरी, क्या स्मॉल स्मॉल, अगर मान लो कि एफ वन जनरेशन में हमको डलमेशियन वाला कुत्ता मिला, डलमेशियन वाला कुत्ता देखा ना, काला कुत्ता पे सफेद सफेद स्पॉट, तो ब्लैक विथ व्हाइट स्पॉट, तो इसको हम बोल देंगे कोडोमिनेंस, इसको हम बोल देंगे कोडोमिनेंस। तो ये क्या, ये क्या शो कर रहा है? लॉ ऑफ डोमिनेंस शो कर रहा है। ये शो क्या कर रहा है? Incomplete dominance शो कर रहा है। और ये शो क्या कर रहा है सर? ये कोडोमिनेंस शो कर रहा है। क्या चेंज है इसमें? इस केस में जो ये वाला बी था ये कंप्लीटली डोमिनेट कर दिया रिसेसिव अलील को। इस केस में ये वाला जो बी था ये कंप्लीटली डोमिनेट नहीं कर पाया और हमको ब्लेंडिंग देखने को मिला और हमको एक इंटरमीडिएट कैरेक्टर देखने को मिला इनकम्प्लीट डोमिनेंस में, दैट इज ग्रे कलर का कुत्ता। और इस केस में ये दोनों ढेर थे, ये दोनों अपने आप को इंडिपेंडेंटली एक्सप्रेस कर रहे थे, भैया तुम क्यों दिखाओगे, मैं भी दिखाऊंगी। तो यहां पे काला कुत्ता विद सफेद स्पॉट मिला, जिसको हम को डोमिनेंस कहते हैं। समझ में आया? तो अगर दोनों कैरेक्टर एक्सप्रेस हो रहे हैं, if if both the characters are expressed independently, तो इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं codominance. If both the characters are expressed ठीक है, तो उसको हम कहते हैं, इसको हम कहते हैं को डोमिनेंस। समझ में आया? समझ में आया? तो अगर दोनों कैरेक्टर आपस में इंडिविजुअल, दोनों कैरेक्टर्स आपस में इंडिपेंडेंटली एक्सप्रेस होगा तो इसको हम कहते हैं कोडोमिनेंस। ठीक है, चलिए अगला आते हैं बेटा, इसको हम कहते हैं BLOOD GROUPING। ये ध्यान से सुनना, इस पे टॉपिक पे सवाल आता है। A B O blood group जो अपना है, ठीक है, ये सीख लो, कुछ नहीं तो वो फ्लेबोटॉमी वाला टेक्नीशियन बन जाओगे, ठीक है, है ना, ट्रांसफ्यूजन वाले में काम कर पाओगे। सीख लो ध्यान से, बड़ा इंपॉर्टेंट है। ठीक है भैया। तो BLOOD GROUPING जो है बेटा, ये क्या शो करता है? इट शोज, पहला इस पे सवाल आया हुआ था, नीट का सवाल है। पहला ये शो करता है लॉ ऑफ डोमिनेंस, ठीक है सर। दूसरा ये शो करता है law of segregation. तीसरा ये शो करता है सर को डोमिनेंस। चौथा ये शो करता है सर मल्टीपल अलीलिज्म, ये शो करता है sir multiple allelism. Multiple allele मतलब एक से ज्यादा अलील अगर है तो उसको हम मल्टीपल अलीलिज्म कहते हैं। <clears throat> More than two alleles, normal condition में दो अलील था, अगर एक से ज्यादा अलील होता है तो उसको हम मल्टीपल अलीलिज्म कहते हैं। ठीक है, कौन कौन सा अलील शो करता है BLOOD GROUP जो हमारा है? तीन अलील होता है इसका। इसका कौन सा अलील, कितना अलील होता है? थ्री अलील होता है। कौन कौन सा अलील है सर यहाँ पे? तो यहाँ पे पहला होता है आई ए, दूसरा होता है सर आई बी, और तीसरा होता है sir small I. I A, I B and small I, है ना, ठीक है।
तो आई ए, आई बी और स्मॉल आई, ठीक, ये तीन अलील है और यही तीन अलील तुम्हारा डिटरमाइन करेगा कि BLOOD GROUP क्या होगा, ठीक है। याद रखना BLOOD GROUP में वैसे तो सर्कुलेटरी सिस्टम में तुम लोग पढ़ते हो, उसमें याद रखना कि BLOOD GROUP जो हमको दिखता है it is because of the type of antigen present on the surface of the RBC. BLOOD GROUP is group is dependent on the BLOOD GROUP is dependent on the type of type of, uh, type of antigen antigen present on the surface of RBC. BLOOD GROUP is dependent on the type of antigen present on the surface of RBC, on the surface of RBC. ठीक है सर, ठीक है सर। अब देखो कैसे कैसे होता है, देखो कैसे कैसे होता है। हाँ, एंटीजन बेटा सरफेस पे प्रेजेंट होता है, ग्लाइकोप्रोटीन होता है वो, ठीक है। हाँ, एंटीजन सरफेस पे प्रेजेंट होता है। अच्छा, और जो उसका करस्पॉन्डिंग एंटीबॉडी, उसका उल्टा एंटीबॉडी प्लाज्मा में प्रेजेंट होता है, ठीक है। और इसका उल्टा एंटीबॉडी प्लाज्मा में प्रेजेंट होता है, इसका उल्टा antibody is present in plasma, ठीक है सर। इसका उल्टा antibody is present in plasma. आओ देखो क्या होता है। तो सपोज मान लो तुम लोग देख लो, तुम लोग ओरिजिनल बच्चा हो या नहीं अपने पापा मम्मी के, आज कैलकुलेट हो जाएगा तुम्हारा, ठीक है। आज दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, ठीक है। और भाई देख लेना, ध्यान से कैलकुलेट करना, कोई पड़ोसी वड़ोसी का बच्चा निकला तो मेरे ऊपर ब्लेम मत डालना, ठीक है। एक बार मेरे साथ हो चुका है कोचिंग इंस्टीट्यूट में, तो एक बार हुआ क्या था कि मैं ऐसे ही पूछ रहा था कि देखो पापा का BLOOD GROUP बताओ, मम्मी का BLOOD GROUP बताओ, मैं तुम्हारा BLOOD GROUP प्रेडिक्ट करूंगा, ठीक है। और भाई उसमें एक लड़की अडॉप्टेड थी, उसको पता ही नहीं था, और उसने बोल रहा है कि उसने बोला कि मेरे पापा का BLOOD GROUP ओ है, मम्मी का ए बी है और मेरा ओ है। मैंने ऐसे मजाक में बोल दिया, अरे तुम तो अडॉप्टेड हो। वो जाके घर पे पूछ ली और फिर हो गया छन से जो टूटे कोई सपना, इतना सुना है उनके पेरेंट ने आके ना मुझे। तो भाई देखो अपनी जिम्मेदारी पे देखना, अगर तुमको थोड़ा बहुत भी भरोसा है कि नहीं भैया अडॉप्टेड हो सकता हूँ तो इस सच को सामने नहीं आने देना, ध्यान रखना इसका, ठीक है। मेरे ऊपर ब्लेम नहीं आना चाहिए, कल को इंस्टाग्राम पे आके कोई गाली वाली दे रहा है मुझे, ठीक है, ध्यान रखना इसका, हाँ ठीक है। पेरेंट टू ध्यान से सुनो, ठीक है। दूसरा जीनोटाइप ऑफ ऑफस्प्रिंग क्या है और इसका BLOOD GROUP क्या होगा, ठीक है। आइए आइए, ठीक। तो अब मान लो पेरेंट वन का जो एंटीजन है वो क्या है बेटा, आइए, और सपोज मान लो पेरेंट टू जो है तुम्हारा वो भी आई, ठीक है, जो आया तो क्या हो गया भैया, BLOOD GROUP क्या हो गया, ठीक है। अगर मान लो ये आया पेरेंट वन से और ये आया पेरेंट टू से, BLOOD GROUP ए, ये आया पेरेंट टू से, ये आया पेरेंट टू से, BLOOD GROUP बी, ये आया पेरेंट टू से, ये आया पेरेंट टू से, BLOOD GROUP सॉरी बी, ये आया पेरेंट वन से, ये आया पेरेंट टू से, सॉरी BLOOD GROUP, और अगर ये आया दोनों पेरेंट से तो BLOOD GROUP ओ। इसमें जो ये ए बी वाला है ये शो कर रहा है को डोमिनेंस, ये शो कर रहा है को डोमिनेंस, बाकी सारा लॉ ऑफ डोमिनेंस ही फॉलो कर रहा है, है ना। सिर्फ ये वाला जो है ये शो कर रहा है को डोमिनेंस, सिर्फ ये वाला जो है ये शो कर रहा है को डोमिनेंस, बाकी सारा तुम्हारा जो है वो यही शो कर रहा है क्या, कि तुम्हारा, आ, लॉ ऑफ डोमिनेंस ही फॉलो कर रहा है, ठीक है। अब यहां पे देखो ध्यान से कैसा सवाल आता है इसमें। तो तुमसे सवाल ऐसे पूछ देगा कि मान लो पापा का BLOOD GROUP तुम्हारे, पापा का BLOOD GROUP तुम्हारे ए बी है, ठीक है, मम्मी का BLOOD GROUP तुम्हारे ओ है, तो पूछेगा तुम्हारा BLOOD GROUP क्या हो सकता है, what is the probability of your blood group, ठीक है, ऐसे सवाल पूछ सकता है, ठीक है। तो हम क्या पूछ सकते हैं, मेरा पापा का क्या था ए बी, तो I A I B small I small I, ठीक, अच्छा आई ए स्मॉल आई आएगा, I A small I, I B small I, I B small I, ठीक है। तो BLOOD GROUP क्या हो सकता है, या तो इसका ए हो सकता है या तो इसका बी हो सकता है, यही प्रोबेबिलिटी है। अगर पूछे what is the probability of blood group O, zero, what is the probability of blood group B, zero, इस तरह का सवाल आ सकता है, ठीक है। तो ये इस तरह का क्वेश्चन तुम देख सकते हो। दूसरा क्वेश्चन ऐसा पूछ सकता है कि अगर मान लो कि तुमसे एक और सवाल पूछ दिया कि पापा का BLOOD GROUP ए है, पापा का BLOOD GROUP ए है, मम्मी का BLOOD GROUP ओ है, कौन सा BLOOD GROUP हो ही नहीं सकता कभी, what is the probability of blood group being zero, ठीक है, what is the probability of blood group being zero. तो पापा क्या हो सकते हैं, या तो होमोजाइगस हो सकते हैं, पापा ऐसे हो सकते हैं आई ए आई ए, या पापा ऐसे हो सकते हैं आई ए आई। मम्मी का तो मुझे पता है मम्मी कैसी होंगी, स्मॉल आई स्मॉल आई, तो करके देख लो दोनों केस में, तो आई ए आई ए, ठीक है, स्मॉल आई स्मॉल आई, तो क्या हो गया आई ए आई, आई ए आई, आई ए आई और आई ए आई। तो पहला BLOOD GROUP क्या हो गया बच्चे का, बच्चे का BLOOD GROUP क्या हो गया, बच्चे का BLOOD GROUP, सबका BLOOD GROUP ए हो गया, ठीक है। दूसरा BLOOD GROUP क्या हो सकता है, दूसरे केस में देख लो, आई ए स्मॉल आई पकड़ लेते हैं और स्मॉल आई स्मॉल आई, तो आई ए आई, आई ए आई, स्मॉल आई स्मॉल आई और स्मॉल आई स्मॉल आई, मतलब या तो BLOOD GROUP ए होगा या तो BLOOD GROUP ओ होगा, बाकी बी होने का या ए बी होने का प्रोबेबिलिटी जीरो होगा, ए बी होने का प्रोबेबिलिटी जीरो होगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, समझ में आया बेटा। तो बी नहीं हो सकता और ए भी नहीं हो सकता इसका BLOOD GROUP। तो इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं कि क्या परसेंटेज है, क्या प्रोबेबिलिटी है, तो इस तरह के क्वेश्चन तुमको बनाने होंगे अगर इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाते हैं तो। ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर। तो ये तुम्हारा निकल गया BLOOD GROUP, ठीक। अच्छा अच्छा, कुछ ना थोड़ा मैथ समझ जाओ, थोड़ा थोड़ा वो समझ जाओ मैथ, कि अगर मान लो मल्टीपल अलील के केस में नंबर ऑफ पॉसिबल जीनोटाइप अगर हमको पता करना है, जैसे अभी तुमको तो मैंने दिखाया कि तीन अलील था, ठीक है, अगर मल्टीपल अलील के केस में, मल्टीपल अलील के केस में नंबर ऑफ जीनोटाइप पता करना है, जीनोटाइप पता करना है तो कैसे करते हैं, तो कैसे करते हैं? इसका एक फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला होता है कि number of genotype is equal to n into n plus 1 by 2, where n is the number of allele, where n is the number of allele. देखो जैसे इस केस में हमने देखा था, इस केस में कितना जीनोटाइप है, 1 2 3 4 5 6। कितना अलील था सर? अलील था 3। तो अगर हम इसका मैथ निकालेंगे तो मैथ क्या हो गया, 3 into three plus one by two that is equal to six. करके देख लो, करके देख लो, ठीक है। तो ये तुम्हारा, ये तुम्हारा क्या हुआ, इस फिनोमिना को हम कहते हैं मल्टीपल अलीलिज्म। इस फिनोमिना को हम कहते हैं मल्टीपल अलीलिज्म। क्लियर है? क्लियर है? अगले टॉपिक पे, अगला टॉपिक हो गया तुम्हारा दैट इज कॉल्ड पीलियोट्रॉफी। क्या होता है सर पीलियोट्रॉपी? अगर एक जीन एक से ज्यादा फिनोटिपिक इफेक्ट दिखाए, मतलब एक जीन एक से ज्यादा कैरेक्टर एक्सप्रेस कर पाए, तो उसको हम कहते हैं पीलियोट्रॉपी। तो occasionally a single gene product, a single gene product may produce more than one effect, more than one phenotypic effect. क्या कहते हैं इस फिनोमिना को? इस फिनोमिना को हम कहते हैं सर पीलियोट्रॉपी। इस फिनोमिना को हम कहते हैं सर पीलियोट्रॉपी। एक जीन है ना, अगर एक से ज्यादा फिनोटिपिक इफेक्ट दिखा रहा है तो उसको हम कहते हैं पीलियोट्रॉपी। क्या एग्जांपल होगा सर इसका? इसका एग्जांपल है starch synthesis, starch synthesis in pea plant, या पी के, पी प्लांट के सीड में कर लो, सीड में, ठीक है सर। क्या हुआ देखो, ध्यान से देखना बेटा, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ठीक है। ये वाला जो है तुम्हारा इनकम्प्लीट डोमिनेंस भी शो करता है, वो भी तुमको दिखाता है। ये वाला तुम्हारा इनकम्प्लीट डोमिनेंस भी शो करता है, प्लीयोट्रॉपी भी शो करता है। कैसे देखो, समझो समझो, ठीक है। अगर मान लो बड़ा बी है तुम्हारा अलील जो ज्यादा अमाउंट ऑफ स्टार्च के लिए कर रहा है, और छोटा बी जो है तुम्हारा ये कम अमाउंट ऑफ स्टार्च के लिए कर रहा है, ठीक है। तो या, या मान लो स्टार्च बाइंडिंग एंजाइम के लिए ये दो अलील है, स्टार्च बाइंडिंग एंजाइम के लिए दो अलील है, ठीक है। ये डोमिनेंट अलील हो गया, ये रिसेसिव अलील हो गया, ठीक है। अब ध्यान से सुनो, ध्यान से देखना। तो अब ये जो स्टार्च बाइंडिंग एंजाइम वाला जीन है, स्टार्च बाइंडिंग एंजाइम का जो जीन है, ये दो कैरेक्टर रेगुलेट कर रहा है। क्या? पहला कैरेक्टर ये रेगुलेट कर रहा है that is the amount of starch, कितना स्टार्च प्रोड्यूस कर रहा है, that is the amount of starch. पहला, पहला क्या रेगुलेट कर रहा है? अमाउंट ऑफ स्टार्च कितना होगा, अमाउंट ऑफ स्टार्च कितना होगा। और दूसरा सर क्या रेगुलेट कर रहा है? दूसरा ये रेगुलेट कर रहा है, दूसरा ये क्या रेगुलेट कर रहा है सर? दूसरा ये रेगुलेट कर रहा है, पहला तो रेगुलेट कर लिया कितना अमाउंट ऑफ स्टार्च होगा, दूसरा ये रेगुलेट कर रहा है शेप ऑफ द सीड कैसा होगा, राउंड होगा या रिंकल्ड होगा, ठीक है। तो इसीलिए इसको प्लीयोट्रॉपी कहते हैं, एक से ज्यादा फिनोटाइपिक इफेक्ट का, ठीक है। अब क्या क्या कंडीशन हो सकता है? कैपिटल बी कैपिटल बी, तो क्या भैया, तो large amount of starch synthesize होगा, large amount of starch synthesize, ठीक है सर। तो क्या हो गया भैया, शेप क्या हुआ सीड का, राउंड शेप हो गया, है ना, राउंड शेप हो गया, राउंड शेप हो गया, ठीक है, ठीक है। स्टार्च ग्रेन साइज बड़ा था, शेप इसका राउंड हो। कैपिटल बी स्मॉल बी ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस शो कर रहा है, तो क्या हुआ भैया, intermediate amount of starch is produce, intermediate amount of starch is produce, starch is produce. क्या शेप होगा सर इसका? इसका शेप होगा रिंकल्ड, सॉरी राउंड नहीं होगा ना, डॉलर डाउन इसको कैपिटल बी राउंड ही होगा ना, राउंड इंटरमीडिएट कैरेक्टर में भी तुम्हारा राउंड ही होता है ना, ठीक। और तीसरा है, तीसरा है स्टार्च प्रोड्यूस ही नहीं हो रहा, रिसेसिव है, तो नो स्टार्च इज प्रोड्यूस, तो ये क्या हो गया सर, ये वाला जो हो गया तुम्हारा रिंकल्ड हो गया। तो मेरा seed shape law of dominance follow कर रहा है, जो मेरा सीड शेप है ये लॉ ऑफ डोमिनेंस फॉलो कर रहा है। जो मेरा सीड शेप है it is following law of dominance, हाँ या नहीं? It is following law of dominance. But वहीं अगर हम बात कर रहे हैं मेरा ये वाले का, ठीक है, स्टार्च, अमाउंट ऑफ स्टार्च जो प्रोड्यूस हो रहा है ये तुम्हारा फॉलो कर रहा है INCOMPLETE DOMINANCE, ये फॉलो कर रहा है तुम्हारा INCOMPLETE DOMINANCE, है ना। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तुमको देखो intermediate amount of starch produce बता रहा है, intermediate amount of starch produce यहाँ पे बता रहा है। तो ये वाला तुम्हारा क्या फॉलो कर रहा है, ये फॉलो कर रहा है तुम्हारा, ये फॉलो कर रहा है तुम्हारा INCOMPLETE DOMINANCE। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? एक NCERT की लाइन है, उसको लिखना बड़ा इंपॉर्टेंट है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पे आता है। क्या है NCERT की लाइन कि देयरफॉर, यहाँ पे हम लिख सकते हैं देयरफॉर क्या, dominance is, dominance is not an autonomous, ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ, therefore dominance is not an autonomous feature of a gene और the product that it has information for, information for किस पर डिपेंड करता है? It depends, it depends as much, as much on the gene product and production of a particular phenotype from the product and production of a particular phenotype from the product, particular phenotype from the product. ठीक है, तो क्या क्या डिपेंड कर रहा है? It depends as much on the gene product and production of a particular phenotype from the product. कहना क्या चाह रहा है कि एक से ज्यादा फिनोटाइप सेम जीन से इन्फ्लुएंस हो जाएगा, है ना, वही प्लियोट्रॉपी के बारे में जो हम बात कर रहे थे। ठीक है, एक से ज्यादा फिनोटाइप सेम जीन से एक्सप्रेस हो जाएगा। तो ये NCERT का लाइन है, इस लाइन को ध्यान से रखना। ठीक है, तो क्या बोला, dominance is not an autonomous feature of a gene और a product, it is the information for it depends much on the gene product and production of a particular phenotype from the product. तो उस पे डोमिनेंस दिखता है। जैसे इस केस में देखो ना, अमाउंट ऑफ स्टार्च डिटरमाइन कर रहा है कि शेप कैसा होगा, है ना, अमाउंट ऑफ स्टार्च डिटरमाइन कर रहा है कि इसका शेप कैसा होगा, इसको हम कहते हैं प्लियोट्रॉपी। तो हमने इंट्राजेनिक इंटरेक्शन देख लिया, मतलब Monohybrid cross करके देख लिया। अब आते हैं, हम बात करते हैं Inheritance of Two Gene की। Inheritance of Two Gene की, Inheritance of Two Gene, ठीक है सर, दो जीन की बात अगर हम करें तो Inheritance of Two Gene कहते हैं, या इसको हम कह सकते हैं डाई हाइब्रिड क्रॉस। हमने Monohybrid cross देखा, अब हम यहाँ पे देखेंगे डाई हाइब्रिड क्रॉस। बड़ा इसी इजी है, इसको ऐसे लोड लेने की जरूरत नहीं है, तुम लोग भावुक हो जाते हो बस ऐसे। ठीक है, सुनो तो भैया, अब यहाँ पे हम दो ट्रेट ले लिए, दो ट्रेट ले लिए। कौन कौन सा ट्रेट लिया सर? हमने लेट से ट्रेट लिया सीड कलर और सीड शेप, सीड कलर और सीड शेप ले लिया। ठीक है, क्या कर सकते हैं, हमने पी प्लांट का ले लिया, क्या हमने लिया राउंड येलो। देखो सीड कलर का दो होगा, तुम्हारा येलो तुम्हारा डोमिनेंट होता है, ठीक है, और तुम्हारा ग्रीन जो है वो रिसेसिव होता था, यही होता ना। और सीड शेप में तुम्हारा राउंड जो है तुम्हारा वो डोमिनेंट होता था, और रिंकल्ड जो है तुम्हारा वो रिसेसिव होता था। तो इस केस में हमने क्या किया, राउंड येलो सीड इसको क्रॉस कर लिया मैंने रिंकल्ड ग्रीन सीड के साथ। राउंड येलो सीड को क्रॉस कर लिया मैंने रिंकल्ड ग्रीन सीड के साथ।
रिंकल्ड ग्रीन सीड के साथ। तो क्या हुआ, तो क्या देखने को मिला? अब देखो कैसे क्रॉस करते हैं, पहले समझो। पहले इनका, पहले इनका यहां से क्रॉस करते हैं। तो कैसे क्रॉस करते हैं देखो बेटा, यहां से देखो कैसे क्रॉस, कैपिटल आर कैपिटल इन दोनों को एक साइड रखो और कैपिटल वाई कैपिटल वाई इन दोनों को एक साइड रखो, ठीक। Capital R capital Y, capital R capital Y, capital R capital Y और कैपिटल आर कैपिटल, ठीक है। यहां पे देखो small R small R, small Y small Y, इन दोनों को एक साथ रखो। तो क्या है भैया, small R small Y, small R small Y, small R small Y और स्मॉल आर स्मॉल आर, है ना। अब इन दोनों को क्रॉस करो, अब इन दोनों को एक बड़ा डब्बा बनाओ और उसमें क्रॉस करो। लोग यहीं पर डब्बा बनाते हैं, जगह बचाते हैं, ठीक, सिंपल है। तो क्या किया हमने, अब हमने एक साइड डाला R Y R Y R Y R Y, ये डाल। दूसरे साइड हमने डाल दिया small R small Y, small R small Y, small R small Y और स्मॉल आर स्मॉल वाई। तो क्या हो गया, सिंपल है, कर लो। Capital R small R capital Y cap small Y, सब वही आ जाएगा। Capital R small R capital Y small Y, तो ये पूरा एज इट इज सबका वही आ जाएगा। तो जो इसका एफ वन जनरेशन होगा, जो इसका एफ वन जनरेशन होगा वो क्या होगा, वो क्या होगा, वो होगा capital R small R capital Y small Y, that is, that is law of dominance follow कर रहा है। तो कैपिटल आर स्मॉल आर क्या देगा, राउंड, और कैपिटल वाई स्मॉल वाई क्या देगा, येलो। तो ये आ गया राउंड, क्या आ गया, ये आ गया मेरा राउंड, ये आ गया मेरा राउंड येलो, ये आ गया मेरा राउंड येलो, ठीक है, ठीक है सर। तो अब एफ वन जनरेशन का तुम क्रॉसिंग करो, सेल्फिंग करो। तो capital R small R capital Y small Y को क्रॉस किया हमने capital R small R capital Y small Y के साथ, ठीक है। ये क्या था, राउंड येलो राउंड येलो, ठीक है। इसका भी डब्बा बनाओ, डब्बा कैसे बनेगा आप देखो, capital R small R capital Y small Y, तो क्या बना, capital R capital Y, capital R small Y, small R capital Y और स्मॉल आर स्मॉल वाई। हाँ या नहीं, हाँ या नहीं बताओ, हाँ या नहीं, ठीक है। अब इधर भी यही डब्बा बनाओ, capital R small R capital Y small Y, capital R capital Y, capital R small Y, small R capital Y, small R small Y.
यहां भी डब्बा बना दो। अब आते हैं इसका एफ टू जनरेशन पूरा निकाला जाए। एफ टू जनरेशन निकालो तो भाई हम लो एक बड़ा सा डब्बा बनाओ, ठीक है, ठीक, डालो capital R capital Y, capital R small Y, small R capital Y और स्मॉल आर स्मॉल वाई, थोड़ा और बड़ा करते हैं, ठीक है, स्मॉल आर कैपिटल वाई और स्मॉल आर स्मॉल वाई, ठीक है। इसको थोड़ा नीचे कर लें, थोड़ा नीचे कर लिया, ठीक है। अब देखो ऊपर भी बना लो ये, ऊपर ही बना लो ये, capital R capital Y, capital R small Y, small R capital Y और स्मॉल आर स्मॉल वाई, ठीक है। डिंग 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 डिंग, ठीक है। दुनिया का सबसे बोरिंग काम मुझे ये लगता है। पचासों बार नम्मा क्लास है तुम बनाते आ रहे हो ये, बट अभी भी बहुत बच्चा होगा जिसको आता नहीं होगा, ठीक है, ठीक है, हाँ ठीक है भैया। तो क्या है भैया, capital R capital R capital Y capital Y, capital R capital R capital Y small Y, capital R small R capital Y capital Y, capital R small R capital Y small Y, capital R capital R capital Y small Y, capital R capital R small Y small Y, capital R small R capital Y small Y, capital R small R small Y small Y, capital R small R capital Y small Y, capital R small R small Y small Y, small R small R capital Y capital Y, ठीक है, small R small R capital Y small Y, ठीक है, कैपिटल वाई स्मॉल वाई, इसको ना इसको ऐसे कैपिटल कर दो, ठीक है, तो क्लियर रहेगा ना, स्मॉल वाई डाल दिया, ठीक है। अच्छा फिर देखते हैं capital R small R capital Y small Y, capital R small R small Y small Y, small R small R capital Y small Y, small R small R small Y small Y, ठीक है। तो ये तुम्हारा जीनोटाइप आएगा कि कौन कौन सा जीनोटाइप है देखो भैया, तो जीनोटाइप मेरा आया पहला capital R capital R capital Y capital Y कितना है, एक, ठीक है। Capital R small R capital Y capital Y कितना है, दो, देख लेना गिन के तुमको दिख जाएगा कि अब तो मुझे याद हो गया। कैपिटल आर स्मॉल वाई क्या, sorry capital R capital R small Y small Y कितना है, capital R capital R small Y small Y, capital R capital R small Y small Y एक ही है, ठीक है। अच्छा, capital R small R small Y small Y कितना है सर? दो। अच्छा, capital R small R capital Y small Y कितना है सर? चार। ठीक है, ठीक है। Small R small R capital Y capital Y कितना है sir? Capital Y capital Y एक ही है, एक। Small R small R capital Y small Y कितना है सर? दो। और small R small R small Y small Y कितना है सर? एक। ठीक है, कोई रह गया क्या? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, दो एक तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, एक और रह गया कोई? हाँ ये रह गया ना, capital R capital R capital Y small Y, यहाँ पे स्मॉल वाई स्मॉल वाई है ना, ये एक रह गया, यहाँ पे एक और आएगा, इसको नीचे करो। Capital R capital R capital Y small Y, capital R capital R capital Y small Y, एक, कैपिटल वाई स्मॉल वाई, ये दो, तो ये दो, दो एक तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, टोटल सोलह हो गया। ठीक है, सोलह हो गया। तो ये तुम्हारा जीनोटिपिक रेशियो है, ये जो रेशियो हो गया इसको हम कहते हैं जीनोटिपिक रेशियो। ठीक है, ये जो रेशियो हो गया तुमको इसको कहते हैं हम जीनोटिपिक रेशियो। ठीक है सर, ठीक है सर। अब आओ, अब यहां पे इसका फिनोटिपिक रेशियो क्या होगा? Round yellow nine, round green, अभी करके दिखा दूंगा मैं, तीन, रिंकल्ड येलो तीन और रिंकल्ड ग्रीन एक। तो ये रेशियो होता है फिनोटिपिक रेशियो, ये रेशियो होता है, इसको हम कहते हैं। ठीक है सर, आओ देखो इस केस में देखो राउंड येलो, राउंड येलो मान लेते हैं, ठीक है, राउंड येलो, राउंड येलो मान लेते हैं, राउंड येलो, राउंड येलो मान लेते हैं, राउंड ये स्मॉल है ग्रीन, राउंड ग्रीन मान लेते हैं, ठीक है, राउंड ग्रीन, राउंड ग्रीन मान लेते हैं, राउंड येलो, राउंड येलो मान लेते हैं, रिंकल्ड येलो, रिंकल्ड येलो मान लेते हैं, ठीक है, रिंकल्ड येलो, रिंकल्ड येलो मान लेते हैं, रिंकल्ड ग्रीन, रिंकल्ड ग्रीन मान लेते हैं, ठीक है। तो रिंकल्ड येलो देखो, ये दो रिंकल्ड येलो है तो कितना हो गया, दो एक तीन, ठीक है। रिंकल्ड ग्रीन कितना है, एक, और राउंड ग्रीन कितना है, तीन, तो बाकी कितना बचा, बाकी सारा तुम्हारा राउंड येलो बचा। तो यही रेशियो को हम कहते हैं nine is to three is to three is to one. इसी रेशियो को हम कहते हैं nine is to three is to three is to one. Clear? क्या कहते हैं इसको, nine is to three is to three is to one, ठीक। अच्छा, अब हमने डाईहाइब्रिड क्रॉस किया तो इसका कुछ कंक्लूजन आएगा, कंक्लूजन ऑफ डाईहाइब्रिड क्रॉस। जैसे Monohybrid cross में हमने दो लॉ देखा, जिसको लॉ ऑफ डोमिनेंस कहते हैं। लॉ ऑफ डोमिनेंस में तुम्हारा लॉ ऑफ डोमिनेंस हो गया, एक तुम्हारा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन हो गया, है ना। तो अब आते हैं कंक्लूजन ऑफ डाईहाइब्रिड क्रॉस पे। कंक्लूजन ऑफ डाईहाइब्रिड क्रॉस, ठीक, क्या है भैया conclusion of dihybrid cross? It is law of, it is law of independent assortment, ठीक। क्या भाई, क्या भाई, क्या कहता है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट? तो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट ये कहता है कि, कि this law states that, this law states that when two pairs of traits are combined in a hybrid, combined in a hybrid, segregation of one pair occurs independent of the other pair. Segregation of One pair occurs independent pendant of the other pair of character, independent of the other pair of character, ठीक है, independent of the other pair of character. कहने का मतलब क्या है, देखो एक कैरेक्टर का बात कर रहा है। हमने लॉ ऑफ segregation में क्या बोला था, अलील इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट करा है। यहां पे ये बोला है कैरेक्टर इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट करा है। कैरेक्टर मतलब क्या हुआ, जैसे हमने बोला कि मेरे पास राउंड येलो था और मेरे पास रिंकल्ड ग्रीन था, तो इवेंचुअली हमको राउंड ग्रीन भी मिला, इवेंचुअली हमको राउंड ग्रीन भी मिला और हमको रिंकल्ड येलो भी मिला। इवेंचुअली हमको राउंड ग्रीन भी मिला, मतलब ये राउंड येलो से कोई मतलब नहीं रख रहा था और ये रिंकल्ड ग्रीन से कोई मतलब नहीं रख रहा था। क्या हम हर केस में ऐसा होता है? नहीं सर, हर केस में ऐसा नहीं होता। तो इसका एक्सेप्शन है, इसका एक्सेप्शन है जिसको हम कहते हैं लिंकेज। अगर दो जीन आपस में बहुत पास है तो क्रॉसिंग ओवर नहीं होगा, तो यहाँ पे ये कंडीशन देखने को नहीं मिलेगा, बट अगर दूर दूर है तो हो जाएगा। एक्सेप्शन क्या होगा इसका? लिंकेज। एक्सेप्शन क्या हो गया इसका? लिंकेज, ठीक है। तो इस is this is the most debatable law of तुम्हारा मेंडल चाचा। इसका एक्सेप्शन क्या हो गया सर? इसका एक्सेप्शन हो गया लिंकेज। तो डायहाइब्रिड क्रॉस में क्या बोल रहा है? डायहाइब्रिड क्रॉस में लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट बोल रहा है कि जो कैरेक्टर है ट्रेट इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट करा है, जो कि नहीं होता। लॉ ऑफ segregation में क्या होता है? अलील इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट करता है। आपने मियोसिस में देखा ऐसा होता है। तो अलील इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट करता है बट कैरेक्टर इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट नहीं करता। वो किस पे डिपेंड करता है कि डिस्टेंस बिटवीन जीन कितना है, वो आगे हम अभी देखेंगे। यहां तक कोई दिक्कत? यहां तक कोई दिक्कत? यहां तक कोई दिक्कत? ठीक। अब ना एक चीज हम थोड़ा सा गुरु मंत्र तुम लोगों को दे देते हैं, थोड़ा सा बेसिक ट्रिक दे देते हैं, ठीक है। कुछ कुछ ट्रिक है तुम्हारा जिससे तुमसे सवाल ऐसे पूछ जाता ना, कितना ये जीनोटाइप होगा, कितना फिनोटाइप होगा, तो बैठ के निकालने लग जाता है। बैठ के निकालना नहीं है तो फॉर्मूला दे देते हैं, ठीक है। अगर मान लो कि मुझे पता पूछना है टाइप्स ऑफ गैमीट, कितने तरह के गैमीट हैं बनेंगे, तो हम कर देंगे फॉर्मूला लगा देंगे two to the power n, ठीक है, where n is the number of heterozygous pair. अगर पूछे मतलब टाइप ऑफ जीनोटाइप, कितना जीनोटाइप बनेगा, तो हम लगा देंगे थ्री टू पावर एन। और अगर पूछे कितना जाइगोट बनेगा, नंबर ऑफ जाइगोट, तो हम लगा देते हैं फोर टू द पावर एन। अब बोलोगे सर एन यहाँ पे क्या है? N is the number of heterozygous pair, where n is the number of heterozygous pair. कहने का तात्पर्य समझो क्या कहना चाह रहे हैं, ठीक है। तो अगर इसी केस में देख लो, मतलब अगर मान लो जो मेरा राउंड येलो था, ठीक है, तो अगर हमको मान लो capital R small R capital Y small Y, इसको अगर हमको टाइप ऑफ गैमीट निकालना है, कितना टाइप ऑफ गैमीट होगा इसका? इसको दो हेटेरोजाइगस पेयर है, तो that is two to the power two that is equal to four, चार गैमीट बनेगा। देखें क्या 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 गैमीट है, capital R small R, capital R small Y, small R capital Y, small R small Y, ये चार गैमीट बन रहा था, है ना, है ना, है ना। अब इससे कितना जीनोटाइप बनेगा? Capital R small R capital Y small Y से जीनोटाइप बनेगा, तो three to power two that is equal to nine. हमने देखा था यहाँ पे कितना जीनोटाइप बना, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ, इस तरह से तुमको निकल जाता है। जाइगोट देखें कितना जाइगोट बनेगा, तो four to the power two that is equal to four into four सोलह, गिन लो जाइगोट सोलह बना, एक दो तीन चार, चार इंटू चार दैट इज सोलह जाइगोट। तो इस तरह से तुम सारा डेटा निकाल सकते हो, सारा डेटा निकाल सकते हो, ठीक है। अगर हम फिर वही एग्जांपल देते हैं कि इसमें लेट से कि हम एग्जांपल देते हैं कि एक तुमको मैंने दे दिया capital A capital A capital B small B capital C small C capital D capital D और स्मॉल स्मॉल ई स्मॉल ई। अब इस पे बता दो टाइप ऑफ गैमीट, कितना number of type of gamete बनेगा, ठीक है। तो क्या करेंगे, हम बोले थे where n is the number of heterozygous pair, तो ये हेटेरोजाइगस है नहीं, ये होमोजाइगस है, कैंसिल कर दो। ये हेटेरोजाइगस है, हाँ जी ये हेटेरोजाइगस है, ये हेटेरोजाइगस है, हाँ जी ये हेटेरोजाइगस है, ये होमोजाइगस है, ये होमोजाइगस है, तो कितना हो गया, कितना हो गया, that is equal to again two to power two that is equal to four. और अगर नंबर ऑफ जीनोटाइप निकालना है या टाइप ऑफ जीनोटाइप निकालना है तो कितना हो जाएगा, same three to power two that is equal to nine. Simple है ना। तो इस तरह से तुम type of gamete, number of genotype वगैरह सब बिना मेहनत किए निकाल सकते हो, बिना मेहनत किए निकाल सकते हो, ठीक है सर। तो यहां से तुमने ये कर लिया। मेंडल ने अपना काम पब्लिश कर दिया अठारह सौ पैंसठ में, ठीक है, लिखिए Mendel published his work in 1865, ठीक है, और it remained recognise, it remained unrecognised, ठीक है, बहुत दिन तक ये अनरिकॉग्नाइज्ड रहा। क्यों, क्यों ऐसा हुआ सर? पहला कि भाई उस टाइम पे इंटरनेट तो था नहीं कि वायरल वीडियो बना देगा वो, कम्युनिकेशन वाज नॉट इजी, ठीक है। दूसरा, कॉन्सेप्ट ऑफ जीन जो था, कॉन्सेप्ट ऑफ जीन या फैक्टर जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं था उस टाइम पे कि जीन नाम का कोई चीज होता है लोग को पता नहीं था। Factor as stable discrete unit, stable unit was not acceptable, acceptable by his contemporary, ठीक है। तीसरा कि एक मैथमेटिकल अप्रोच लिया इसने, बायो वाले को मैथ समझता है, है ना, तो एक मैथमेटिकल अप्रोच लिया इसने। चौथा, फिजिकल प्रूफ नहीं दिखाया कि ये कैरेक्टर इधर उधर जा रहा है, तो ये नहीं दिखा पाया। तो physical proof of existence of character could not be shown, existence of character could not be shown. Actually क्या था ना, उस टाइम पे डार्विन भाई का हवा चलता था, डार्विन एकदम रॉकस्टार थे, तो जो डार्विन ने बोल दिया वही बात सही है। तो मेंडल बेचारा जो जो बोला उसका कोई वैल्यू नहीं दिया, कोई उसको इज्जत नहीं दिया, और ये वाला हालत हो गया बेचारे का, और बिना रिकॉग्निशन के ही भाई साहब मर गया, ठीक है। तो मेंडल बाबा हमारे मर गए 1884, बिना किसी रिकॉग्निशन के, लोगों ने बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और इनकी मृत्यु हो गई 1884 में, ठीक।
ठीक है सर। उसके बाद 1900 में जब वो मर गए, मरने के 14 साल के बाद इन 1990, बहुत बुरा हुआ बेचारे के साथ। मतलब तुम सोचो ना, तुम पूरे जिंदगी भर तुमको कोई भाव नहीं दिया, अब हम लोग मेंडल मेंडल पढ़ रहे हैं। आज मेंडल जिंदा होते कितना बढ़िया लगता है, बेटा तुम्हारा syllabus बना है ना, मजा आया मुझे। लेकिन अब देखो ये दिक्कत हो गया है ना। तो क्या भैया था, तो हमारा तीन साइंटिस्ट थे, Carl Correns, Hugo de Vries and von Tschermak. इन्होंने मेंडल वर्क को रीडिस्कवर किया। तो दे रीडिस्कवर्ड मेंडल वर्क, फिर से पढ़ना स्टार्ट किया है ना, कि नहीं भाई लौंडा बात तो सही बोल रहा था। दे रीडिस्कवर्ड मेंडल्स वर्क, इन्होंने मेंडल के काम को रीडिस्कवर करने का स्टार्ट किया। ठीक है, ठीक है। अच्छा, अब ना मैं तुम लोग को थोड़ा सा रिकैप में ले जाएंगे, थोड़ा रिकैप हम करेंगे cell cycle and cell division के मियोसिस का। हम रिकैप करेंगे cell cycle and cell division के मियोसिस का, ठीक है, थोड़ा सा, ओके, ध्यान से सुनना बेटा, थोड़ा थोड़ा सा हम रिकैप करेंगे। हमने थोड़ा थोड़ा पढ़ा था मॉलिक्यूलर में, क्या पढ़ा पहले हमने पढ़ा कि मेरा डीएनए था, डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन बनाता था न्यूक्लियोसोम, और न्यूक्लियोसोम से बनता था मेरा क्रोमैटिन, और क्रोमैटिन से बनता था मेरा क्रोमोसोम, क्रोमैटिन से बनता था मेरा क्रोमोसोम। ठीक है, हमें यह पता है हमारे पास कितना क्रोमोसोम है। हमारे पास अगर मेल है तो 44 प्लस एक्स वाई, और अगर फीमेल है तो 44 प्लस एक्स एक्स क्रोमोसोम होता है। ठीक है, अब इस क्रोमोसोम पे, या जो ये 46 क्रोमोसोम है, 46 क्रोमोसोम है, इस पे कितना जीन है, इस पे कितना जीन है, इस पे 30,000 जीन है। तो ऑब्वियस सी बात है ना कि एक क्रोमोसोम पे बहुत सारे जीन होंगे, ये तो ऑब्वियस सी बात है। एक क्रोमोसोम पे बहुत सारे जीन होंगे। हाँ या नहीं? ये सब तो हमने पढ़ा है ना, ये सब हमने ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में पढ़ा था, ये सब चीजें तो हमने देखा था एक क्रोमोसोम पे बहुत सारे जीन होंगे। ठीक, अच्छी बात है, अच्छी बात है। तो इसके बाद दो साल के बाद इन 1902, यही इसी मैटर को समझने के बाद इन 1902 हमारे दो साइंटिस्ट, कौन सा साइंटिस्ट था? पहले का नाम था थियोडर बोवरी और दूसरे का नाम था वॉल्टर सुटन। थियोडर बोवरी और वॉल्टर सुटन। तो इन्होंने क्या बोला? इन्होंने बोला कि behaviour of chromosome is similar to the behaviour of gene. Behaviour of chromosome is similar to the behaviour of gene. दूसरा बात इन्होंने बोला कि अगर क्रोमोसोम सेग्रीगेट हो रहा है उसके वजह से जीन का सेग्रीगेशन होता है। क्रोमोसोम सेग्रीगेट नहीं होगा तो जीन का सेग्रीगेशन नहीं होगा, क्रोमोसोम सेग्रीगेट नहीं होगा तो जीन का सेग्रीगेशन नहीं होगा। तो क्या क्रोमोसोम सेग्रीगेट करता है इसकी वजह से जीन का सेग्रीगेशन होता है। क्रोमोसोम सेग्रीगेट करता है इसकी वजह से जीन का सेग्रीगेशन होता है। मेंडल ने क्या बोल दिया था? मेंडल ने बोला जीन इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट करता है, बट बोवरी और सुटन ने बोला कि भैया ऐसा नहीं होता, क्रोमोसोम सेग्रीगेट कर रहा है जिसकी वजह से जीन का सेग्रीगेशन होता है, जिसकी वजह से जीन का सेग्रीगेशन होता है। ठीक है, तो क्रोमोसोम और जीन में पहले डिफरेंस समझ लो, तुमको ज्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। क्रोमोसोम और जीन में डिफरेंस समझ लो तो तुमको ज्यादा अच्छे से चीजें समझ में आ जाएगा। क्रोमोसोम और जीन क्या भैया? क्रोमोसोम भी पेयर में प्रेजेंट होता है, और जीन भी पेयर में प्रेजेंट होता है। ठीक है, ठीक है। अच्छा, क्रोमोसोम में क्या होता है भैया कि segregate at the time of gamete formation, segregate at the time of gamete formation. किस तरीके से? In a way that only one of each pair, मतलब एक क्रोमोसोम का पेयर है तो एक दूसरे पे सेग्रीगेट करिए, each pair is transmitted to gamete. समझ में आया है ना? जैसे हमको क्या पता था 44 प्लस एक्स वाई था, और जैसे ऐसा था ना कि था 44 प्लस एक्स वाई था अगर, तो उसका क्या होता था 22 प्लस एक्स और 22 प्लस एक्स, एक ही जा रहा था, है ना। तो only one of, one of each pair is transmitted to, one of each pair is transmitted to gamete. ठीक है सर। तो क्या यहां दूसरे वाले केस में segregates at gamete formation and क्या भैया वन ऑफ ईच पेयर। अब यहां पे देखो एक ही गया है ना, one of each pair is transmitted to a gamete. ठीक है, तो यहां पे segregate at a time of gamete, तो यहां पे वन ऑफ ईच पेयर हर इसका इज ट्रांसमिटेड टू गैमेट। ठीक, ठीक है। इस केस में क्या होगा, यहां पे one pair segregate independent of other pair, हमेशा क्रोमोसोम इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट कर रहा है, one pair segregate independent of other pair. ठीक है, ठीक है, ठीक है। इस केस में क्या होगा, इस केस में क्या होगा, independent pair segregates independent of each other, मतलब कि सेम क्रोमोसोम पे अगर है तो अगर दूर है तो सेग्रीगेशन होगा, दूर नहीं है तो सेग्रीगेशन नहीं होगा। तो यहां पे किस केस में, अगर डिफरेंट क्रोमोसोम पे तो सेग्रीगेशन होगा, नहीं तो नहीं हुआ। ठीक है, तो one pair segregates independently of of another pair situated on different chromosome. कहने का मतलब है बस कुछ नहीं बेटा, क्या कह रहा है कि भैया देखो क्रोमोसोम तो इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट कर रहा है, है ना। क्रोमोसोम तो कहने का मतलब है कि मान लो मेरे पास क्रोमोसोम नंबर वन था, ठीक है, तो मान लो ये क्रोमोसोम नंबर वन का दो जीन था, क्रोमोसोम नंबर टू था, ये क्रोमोसोम नंबर टू का दो जीन था, तो ये दोनों तो इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट हो रहा है, ये दोनों तो इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट हो रहा है, है ना। बट अगर वही हम बोले कि अगर मेरे पास इस पे एक जीन था, इस पे एक जीन था, तो दोनों सेग्रीगेट हो जाएगा इंडिपेंडेंटली। बट अगर मैं बोलूं कि दोनों के आपस में यहीं पे था, दोनों जीन आपस में बहुत क्लोजली एसोसिएटेड था, तो क्या जीन इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट करेगा? नहीं। तो अगर जीन इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट कर रहा है तो law of independent assortment follow कर लेगा, अगर नहीं कर पा रहा तो लिंकेज शो करेगा। समझ में आया बेटा? समझ में आया? समझ में आया इतना जो मैंने बोला? समझ में आया? अब आओ मैं तुम्हें समझाने की कोशिश करता हूं chromosomal explanation of law of segregation क्या कहता है। Chromosomal explanation of law of segregation. देखो ध्यान से समझना बेटा, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन की बात करें, इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट की बात नहीं करें, सेग्रीगेशन की बात, ठीक है, इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट की बात नहीं। तो भाई मेरे पास क्या था, यहां पे मेरे पास एक क्रोमोसोम था, लेट्स से कोई एक क्रोमोसोम था, ठीक, कोई एक क्रोमोसोम था, कोई दिक्कत नहीं आता। ये इसका दूसरा पेयर हो गया क्रोमोसोम का, ठीक है। जी वन में तुम्हारा क्रोमोसोम कंडेंस किया, ठीक है, उसके बाद जी टू में अमाउंट ऑफ डीएनए डबल हुआ, और उसके बाद जब ये मियोसिस वन के फेज में गया, इसे क्रॉसिंग ओवर क्रॉसिंग ओवर इसके ओवर जो हुआ हुआ, तो मियोसिस वन के फेज में मुझे क्या देखने को मिलेगा? मियोसिस वन के फेज में मुझे ये वाला इधर इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट करेगा और दूसरा वाला मुझे इधर इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट करते हुए मिल जाएगा। थोड़ा बहुत इनमें क्रॉसिंग ओवर का, हम क्रॉसिंग ओवर पे नहीं जाते हैं, ठीक है। तो हमको देखने को मिला, हमको देखने को मिला ये वाला क्रोमोसोम और ये वाला क्रोमोसोम, ठीक। अब मियोसिस टू हुआ, ये मियोसिस वन के बाद हुआ, है ना। ये क्या था, ये टू एन था और उसके बाद ये एन हो गया। अब मियोसिस टू के बाद ये दोनों स्प्लिट कर गया तो दो से चार बनेगा, तो मियोसिस टू के बाद क्या हो गया, तो हमको एक देखने को मिला ये वाला, एक देखने को मिला ये वाला, और यहां पे भी दो होगा तो हमको एक देखने को मिला ये वाला और एक देखने को मिला ये वाला। अब इस पे कुछ भी रख दो उसके हिसाब से ये सेग्रीगेट करते रहेगा, इस पे कुछ भी रख दो उसके हिसाब से ये सेग्रीगेट करते रहेगा। तो ये मियोसिस टू के बाद ये ऐसा हो गया। तो ये क्या दिखा रहा है कि तुम्हारा इंडिपेंडेंट, तुम्हारा जो लॉ ऑफ segregation हो रहा है, है ना, सेग्रीगेट कर रहा है तुम्हारा इंडिपेंडेंटली, है ना। अब मान लो कि यहाँ पे मैंने टी लगा दिया, यहाँ पे स्मॉल टी लगा दिया, तो इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट कर रहा है। यहां तक कोई दिक्कत नहीं, यहां तक कोई दिक्कत सर, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अब वही अगर हम लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट पे चले जाएं, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट पे चले जाएं और मान लो कि मेरा जो ये क्रोमोसोम है, ठीक है, अब एक अगर डिफरेंट क्रोमोसोम पे जीन है मेरा, तो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट में भी इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट करेगा। बट अगर सपोज मान लो कि मेरा एक जीन यहां है, दूसरा जीन यहां है, तो जब तक इन दोनों के बीच से क्रॉसिंग ओवर नहीं होगा ये इंडिपेंडेंटली असॉर्ट नहीं करेगा। जब तक इन दोनों के बीच से क्रॉसिंग ओवर नहीं होगा ये इंडिपेंडेंटली असॉर्ट नहीं करेगा। तो लॉ ऑफ segregation में तो काम कर गया, but law of independent assortment तभी होगा, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट तभी होगा कब, कब लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट तभी होगा जब, जब एक जीन दूसरे जीन से या तो डिफरेंट क्रोमोसोम पे हो या फिर सेम क्रोमोसोम पे हो, तो इन दोनों के बीच में क्रॉसिंग ओवर हो। सेम क्रोमोसोम पे या फिर सेम क्रोमोसोम पे हो तो दोनों के बीच में, तो दोनों के जी, दोनों के बीच में क्रॉसिंग ओवर जरूरी है। क्रॉसिंग ओवर नहीं हुआ तो लिंकेज हो जाएगा, इंडिपेंडेंटली असॉर्टमेंट नहीं कर पाएगा। क्रॉसिंग ओवर नहीं हुआ तो लिंकेज हो जाएगा, इंडिपेंडेंटली असॉर्ट नहीं कर पाएगा। कोई दिक्कत सर यहां तक? कोई दिक्कत सर यहां तक? कोई दिक्कत सर यहां तक? ठीक ठीक ठीक।
ठीक, एक single mating can produce a large number of progeny. Single mating can produce a large number of progeny. ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर। अच्छा, मेल और फीमेल अलग अलग दिख जाते थे आपको, फीमेल फ्रूट फ्लाई बड़ा दिखेगा, मेल फ्रूट फ्लाई छोटा दिखेगा। तो male and female flies were easily distinguishable, male and female fruit fly were easily distinguishable, आराम से दिख जाते थे। एंड पांचवा और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि आराम से इनको हम लो पावर माइक्रोस्कोप में देख सकते थे। इनको क्या होता था, थोड़ा सा इथेनॉल डालो, बेहोश हो जाते थे और उसको लो पावर माइक्रोस्कोप में आराम से देख पाते थे। ठीक है, तो can be observed under a low power microscope, आराम से ये लो पावर माइक्रोस्कोप में देख पाते थे। ठीक है सर, ठीक है सर। तो अब क्या एक्सपेरिमेंट किया था, वो एक्सपेरिमेंट और वो क्रॉस देखते हैं। क्रॉस आप लोगों ने देखा होगा आपके NCERT में हमेशा, और कितने ऐसे बच्चे हैं जिनको ये क्रॉस अभी तक नहीं समझ आया कैसे ये हुआ। ठीक है, आज की क्लास में ये क्रॉस तुम समझोगे। वैसे तुम्हारे एग्जाम में कभी इस क्रॉस से रिलेटेड कोई सवाल आता नहीं है, बट मेरा कर्तव्य है कि NCERT का हर लाइन हर पैराग्राफ आपको अच्छे से समझ में आए, तो ये वाला क्रॉस मैं आपको समझा देता हूं। ठीक है, आइए ध्यान से समझिएगा बेटा क्या क्रॉस की बात हम कर रहे हैं। ठीक है, तो क्या हुआ भैया कि इसने दो चीज लिया। क्या भैया, इसने लिया, इसने लिया, ध्यान से देखो, HE HYBRIDISED क्या, ध्यान से सुनना, yellow body white eyed female, देखो ध्यान से, yellow body white eye female लिया। ठीक है, यहां पे हम फीमेल का मार्क लगा दें, ऐसी होती है ना फीमेल अपनी। ठीक है, और कैसा, yellow body white eyed female लिया, व्हाइट आइड को भी नीचे लिख देते हैं, yellow body white eyed female लिया। ठीक है, और क्या किया, brown body Brown body red eyed male और रेड आई मेल लिया, brown body red eyed male ले लिया, ठीक है। मेल का बना देते हैं निशान अलग से यहाँ पे, ठीक है, ठीक है सर। ये ब्राउन बॉडी और रेड आई जो है ये दोनों डोमिनेंट, ठीक है। येलो बॉडीड और व्हाइट आइड जो है तुम्हारा ये दोनों रिसेसिव है, ये दोनों क्या है, रिसेसिव है, ठीक है। तो अगर पकड़ लो, अगर पकड़ लो कि अगर हम येलो बॉडीड को ऐसे लिख दें, देखो आराम से समझना, स्टेप बाय स्टेप समझना, ठीक है। अगर हम येलो बॉडी को आराम से ऐसे लिख दें, येलो बॉडी को वाई से रिप्रेजेंट कर देते हैं, ठीक है, और व्हाइट आई को हम स्मॉल डब्ल्यू से रिप्रेजेंट कर जाते हैं, को हम स्मॉल डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब यहां पे ब्राउन बॉडी को हम वाई प्लस से डिनोट कर देते हैं, ठीक है, और रेड आई को भी हम डब्ल्यू प्लस से डिनोट कर देते हैं। मतलब कैपिटल वाई के बदले हमने वाई प्लस से जोड़ दिया, दैट इज इट, और कुछ नहीं, ठीक है। रेड आई को हमने डब्ल्यू प्लस से डिनोट कर दिया, दैट इज इट, और कुछ नहीं है, ठीक है, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर। यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक कोई दिक्कत? अच्छा, फीमेल कैसी होती है? एक्स एक्स क्रोमोसोम पे, तो ये दोनों एक्स क्रोमोसोम पे होगा। मेल कैसा होगा? एक्स वाई क्रोमोसोम पे होगा, तो ये तुम्हारा एक्स वाई क्रोमोसोम पे, ठीक है। अब ये जो ट्रेट है, ये जो ट्रेट है ये कौन से क्रोमोसोम पे लोकेटेड है? ये जो ट्रेट है ये लोकेटेड है <coughs> एक्स क्रोमोसोम पे। कहां लोकेटेड है? ये लोकेटेड है एक्स क्रोमोसोम पे। कहां पाया जाता है ये? ये लोकेटेड है एक्स क्रोमोसोम पे, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, हाँ या नहीं? यहीं तक कोई दिक्कत? ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत? ठीक है, बहुत। आइए अब क्रॉस करके देखते हैं, अब क्रॉस करके देखते हैं, अब क्रॉस करके देखते हैं क्या होगा बेटा, क्या होगा इस पे क्रॉस करो, आ जाओ यहां पे, यहीं पे कर लेते हैं क्रॉस, इसके वाले पे ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा।
ठीक है, यहां पे ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। ठीक, तो क्या बोला, yellow body white eyed female, दिख रहा है तुमको, yellow body white eyed female. और उसके बाद दूसरा आपको वाइल्ड टाइप मतलब डोमिनेंट हो गया यही, तो brown body red eye male, brown body red eye male. तो अब देखो ये जो क्रोमोसोम है ये वाला इसका एक्स क्रोमोसोम है, ये वाला इसका एक्स क्रोमोसोम है, ठीक है, ये वाला जो है इसका एक्स क्रोमोसोम है और ये वाला जो है इसका वाई क्रोमोसोम है, ठीक है। अब इसको क्रॉस कर दो, इसको क्रॉस कर दो, हमने क्या किया, इसको क्रॉस कर दिया। तो एफ वन जनरेशन पे क्या मिलेगा आपको, सिंपल येलो व्हाइट और वाइल्ड टाइप। यहां तक तो किसी को कोई दिक्कत नहीं हुई। इसको हमने क्रॉस किया तो ये वाला इधर आ गया, तो ये डोमिनेंट है, लॉ ऑफ डोमिनेंस फॉलो कर रहा है यहाँ पे, तो ये तुम्हारा वाइल्ड टाइप आ गया और ये वाला रिसेसिव हो गया और ये तुम्हारा येलो व्हाइट हो गया, क्योंकि वाई क्रोमोसोम पे तो कुछ है नहीं। तो ये वाला तुम्हारा ऐसा आ गया, एफ वन जनरेशन देखने को ऐसा मिला, एफ वन जनरेशन देखने को कैसा मिला, इस तरह का मिला, ठीक है। अगेन हम अगर बोले तो ये वाला क्रोमोसोम मेरा एक्स क्रोमोसोम है, ये वाला क्रोमोसोम मेरा एक्स क्रोमोसोम है, ये वाला क्रोमोसोम मेरा एक्स क्रोमोसोम है, ये वाला क्रोमोसोम मेरा वाई क्रोमोसोम है, ठीक है, ठीक है सर। अब इसका क्रॉस करते हैं हम लोग, आओ एफ वन जनरेशन का क्रॉस करते हैं, आओ एफ वन जनरेशन का क्रॉस करते हैं सेम इसका। तो आओ सेम यहीं पे लिखो, यहीं पे लिखो, यहां पे लिखो एक्स, ये वाला क्या लिखा हमने, वाई डब्ल्यू, दूसरा क्रोमोसोम क्या है मेरे पास, X Y plus W plus, ठीक है सर, ये तुम्हारा हमने निकाल दिया, ठीक है सर, ठीक है सर। यहां पे क्या होगा, एक्स वाई डब्ल्यू और ये तुम्हारा हो गया वाई क्रोमोसोम, ये तुम्हारा हो गया वाई क्रोमोसोम। कोई दिक्कत सर यहां तक, कोई दिक्कत सर यहां तक? तो पहला वाला क्या बनेगा, पहला वाला देखो क्या बनेगा, एक्स एक्स, तो X Y W X Y W, हाँ या नहीं? X Y W X Y W, कौन सा मैच कर रहा है देखो, कौन सा मैच कर रहा है इसमें, कौन सा मैच कर रहा है इसमें, कौन सा मैच कर रहा है इसमें, बताओ कौन सा मैच कर रहा है इसमें। यहां पे देखो X Y W X Y W, ये वाला मैच कर रहा है, पहला वाला आ गया मेरे पास, ठीक है, यहां पे इसको पहला लगा दो, ठीक है। दूसरा क्या है, दूसरा क्या आया, दूसरा वाला एक्स क्या भैया, वाई डब्ल्यू और वाई, एक्स वाई डब्ल्यू और वाई, एक्स वाई डब्ल्यू और वाई, कौन सा आ रहा है बताओ? एक्स वाई डब्ल्यू और वाई क्रोमोसोम, यही है ना, वाई डब्ल्यू और वाई क्रोमोसोम, ये वाला हो गया, तो ये हो गया तुम्हारा दूसरा नंबर, हाँ या नहीं? ये हो गया तुम्हारा दूसरा नंबर, हाँ या नहीं? ठीक है, चलो तीसरा देखें, एक्स, इसमें क्या आएगा, वाई प्लस डब्ल्यू प्लस इस वाले का, वाई प्लस डब्ल्यू प्लस, और उसके बाद चौथा आ जाएगा तुम्हारा एक्स वाई डब्ल्यू, ठीक है। अब एक्स क्रोमोसोम पे इधर ही आ जाओ, X Y plus W plus और X Y W, Y plus W plus और वाई डब्ल्यू। देखो भैया, देखो भैया कौन सा आया, वाई प्लस डब्ल्यू प्लस और वाई डब्ल्यू। अच्छा ये तो वाई डब्ल्यू वाई डब्ल्यू ये वाला है, इसको पहला करो, ऐसा करो, ये पहला है वाई डब्ल्यू वाई डब्ल्यू, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया, और चौथा यहां तुम्हारा आ जाएगा इधर वाले से, कहां पे, ये तुम्हारा चौथा आ जाएगा जब X Y plus W plus और Y, X Y plus W plus और वाई, तो एक दो तीन और ये चौथा आया। आया सर, आया सर, हाँ या नहीं आया? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। कब? जब हमने क्रॉस किया एफ वन जनरेशन को। कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत यहां तक? ठीक, ठीक। कब किया? जब हमने इस दोनों को क्रॉस किया तो हमें चार ये मिल गया, है ना, हमें चार ये मिल गया, ठीक। अगला अगला आओ, अगला आओ, कोई दिक्कत यहां तक? ठीक है, हाँ ठीक। तो ये तुम्हारा चार हो गया। ऐसे ही तुम इधर दूसरे वाले का करोगे तो इधर का भी तुम्हारा चार आ जाएगा, ऐसे ही तुम दूसरे वाले का करोगे तो इधर का भी तुम्हारा चार आ जाएगा। समझ में आया कैसे हम लोग क्रॉस करते हैं, ये समझ में आया कैसे हम लोग क्रॉस करते हैं, ये समझ आया कैसे हम लोग क्रॉस करते हैं, ये समझ में आया? हम्म, हाँ या नहीं? चलो एक बार और बता, ठीक है ठीक है, फिर से एक बार और तुमको रिपीट करते हैं, ठीक है। चलो एक बार मिटा लो इसको, फिर से मैं एक बार और बताता हूँ। स्टेप बाय स्टेप पूछेंगे, बताना कि यहां पे सर कोई दिक्कत नहीं है, फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप पूछेंगे, बताना कि सर यहां पे कोई दिक्कत नहीं है, फिर आगे बढ़ेंगे, नहीं तो नहीं बढ़ेंगे, ठीक है। ठीक है सर, ठीक है सर। स्टेप नंबर वन पे आते हैं, पहला वाला, यहां पे हमने क्या क्रॉस किया, ये वाला, ये वाला, यहां पे पहले सबसे पहले देखना, एक एक करके स्टेप बाय स्टेप करेंगे, एक एक करके स्टेप बाय स्टेप करेंगे। ये वाला देखो, देखो ध्यान से, ध्यान से, ये एक्स है, ये एक्स है, ये एक्स है, ये वाई है। किसी को कोई दिक्कत यहां तक पहले बताओ, किसी को कोई दिक्कत यहां तक? अब देखो इसको मैं सेम एज इट इज लिखूंगा, तो मतलब अगर मैं इसको लिख रहा हूं यहीं पे, लो यहीं पे लिख रहा है, ध्यान से देखो, ठीक है, यहीं पे लिख रहा है, ध्यान से देखो, तो क्या दिखा देखो, एक्स वाई डब्ल्यू, देखो यहां पे एक्स वाई डब्ल्यू मैंने सेम लिखा, एक्स क्रोमोसोम पे वाई डब्ल्यू, यहां पे एक्स वाई डब्ल्यू, ठीक है। दूसरा भी मैंने डाल दिया एक्स वाई डब्ल्यू, दूसरा भी मैंने डाल दिया X Y W, X Y W, same जो हम लोग क्रॉस करते हैं बस वही क्रॉस किया, ठीक है। अब यहां पे देखो वाई क्रोमोसोम पे क्या है, X Y W Y plus W plus, X Y plus W plus, ठीक है। और यहां पे हमने क्या डाला, वाई क्रोमोसोम खाली है तो वाई क्रोमोसोम पे कुछ नहीं हो गया, हमने डाल दिया यहां पे वाई, ठीक है, ठीक है सर। ये जो है ये किस क्रोमोसोम पे है, एक्स क्रोमोसोम पे ही है। अब इसको क्रॉस कर रहे हो तो क्या आ रहा है, एक्स वाई डब्ल्यू और X Y plus W plus, ठीक है। यहां पे एक्स वाई डब्ल्यू और X Y plus W plus, ठीक है। यहां पे एक्स वाई डब्ल्यू और वाई, यहां पे एक्स वाई डब्ल्यू और वाई, यही आया ना, यही आया ना एफ वन जनरेशन। देखिए क्या मैच कर रहा है आपका एफ वन जनरेशन इससे, क्या मैच कर रहा है आपका एफ वन जनरेशन से? देखिए तो पहला क्या बोला था हमने, X Y W X plus Y W plus आया, तो ये X Y W X Y plus W plus, ठीक है, जिसको हमने वाइल्ड टाइप बोला। ऑब्वियसली ये डोमिनेंट है, ये रिसेसिव है, तो डोमिनेंट शो करेगा, है ना, तो ये ब्राउन रेड होगा, डोमिनेंट शो कर रहा है, ये ब्राउन रेड होगा, ठीक है। और दूसरे केस में हमने क्या देखा, दूसरे केस में हमने ये देखा कि एक्स वाई डब्ल्यू और वाई, एक्स वाई डब्ल्यू और वाई, ये एक्स क्रोमोसोम है, ये तुम्हारा वाई क्रोमोसोम है, तो ये रिसेसिव है, ये येलो व्हाइट हो गया, ये तुम्हारा, ये तुम्हारा एफ वन जनरेशन हो गया, ये तुम्हारा एफ वन जनरेशन हो गया, ये तुम्हारा एफ वन जनरेशन हो गया। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत? यहां तक क्लियर है? एक बार थम्स अप दो सब। एफ वन जनरेशन क्लियर हुआ? एक बार थम्स अप दो। चलिए अब एफ वन जनरेशन में दो कंडीशन हो सकता है। एक तो जो हमने पढ़ा है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट हो रहा है, और एक हमने पढ़ा है जो क्रॉसिंग ओवर हो रहा है। तो अगर हम लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट देखते हैं नॉर्मली, तो सिंपल है कि अब हमको इसको क्रॉस करना है, अब हमको इसको क्रॉस करना है, तो क्या होगा, किसको क्रॉस करेंगे? तो हमने क्रॉस किया एक्स वाई डब्ल्यू, ठीक है, और X Y plus W plus, जो मैंने तुम्हें बताया था एक्स वाई डब्ल्यू और X Y plus W plus, ये वाला सेम एक्स वाई डब्ल्यू और X Y plus W plus, same चीज जो हम बोल रहे हैं वही बात कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, और दूसरा इसको क्रॉस किया हमने वाइट, इसके येलो व्हाइट के साथ, तो एक्स वाई डब्ल्यू और उसके बाद क्या हो गया, वाई क्रोमोसोम, कुछ नहीं हुआ, वाई क्रोमोसोम। तो यहां पे हमने इसको ऐसे क्रॉस कर दिया, ठीक है सर, ठीक है सर। अब देखो ये कब है, जब इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो अब देखो इस केस में क्या होगा, इस केस में क्या होगा, ध्यान से देखो। तो क्या लिखो, लिखो तो बताओ तुम लोग, एक्स Y W X Y W, कोई दिख रहा है तुमको यहां पे? देखो इस साइड वाले पे देखना, बाएं साइड वाले पे एक्स वाई डब्ल्यू और एक्स वाई डब्ल्यू दिख रहा है क्या सर? दिख रहा है क्या sir? X Y W X Y W, इसको लिख दे वन, लिख दे वन, दिख रहा है सबको? ठीक है। दूसरे केस में देखो, इसको इससे मल्टीप्लाई करो, एक्स वाई डब्ल्यू और X Y plus W plus. देखिए सर, एक्स वाई डब्ल्यू और X Y plus W plus, X Y W और X Y plus W plus. किसी को कोई दिक्कत? किसी को कोई दिक्कत? ठीक है। तीसरा देखिए, तीसरा देखिए सर, एक्स वाई डब्ल्यू और वाई, एक्स वाई डब्ल्यू और वाई। अब देखो एक्स वाई डब्ल्यू और वाई, एक्स वाई, तीसरा। चौथा देखो X Y plus W plus और वाई, चौथा X Y plus W plus और वाई, चौथा। ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है। कोई दिक्कत सर यहां पे? ठीक, हमने ये वाला काम यहां पे कर लिया जब हमने इसको आपस में क्रॉस किया तो। ठीक है सर, ये तब हो रहा है जब हम पेरेंटल वाले चीज में देख रहे हैं। अगर हम इसका क्रॉसिंग ओवर कराना है हमको, इसका मान लो कि रिकॉम्बिनेशन बन रहा है, इसका क्रॉसिंग ओवर देखना है, रिकॉम्बिनेंट टाइप देखना है, तो क्या देखना पड़ेगा हमको? रिकॉम्बिनेंट टाइप में इन दोनों में क्रॉसिंग ओवर होगा तो यहां पे सेम आ जाएगा क्या, यहां पे आ जाएगा एक्स वाई डब्ल्यू प्लस, ठीक है, दोनों का, दोनों का हमको निकाल के दिखाना है। और तीसरा आ जाएगा जब रिकॉम्बिनेशन हो रहा है एक्स वाई प्लस डब्ल्यू, दोनों का अलग अलग करना है ना हमको, दोनों का अलग अलग करना है जब रिकॉम्बिनेशन होगा, ठीक है। और यहां पे एक्स वाई डब्ल्यू और वाई, ये कब निकालना है? जब क्रॉसिंग ओवर करा के दिखाना है हमको। तो करो सर, इसको क्रॉस करो, इसको क्रॉस करो, देखो तुम्हारा बाकी सारा भी आ जाएगा। क्या आ रहा है पहले केस में? एक्स वाई डब्ल्यू प्लस और एक्स वाई डब्ल्यू, देखो कहीं दिख रहा है, एक्स वाई डब्ल्यू प्लस और एक्स वाई डब्ल्यू, दिख रहा है, दिख रहा है। ये व्हाइट नहीं होगा बेटा, ये येलो होगा, ये गलत है, ये येलो होगा, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है सर। तो ये तुम्हारा नंबर चार डाल दें, इसको नंबर चार डाल दें, चार, चार हो गया, या नंबर पांच डाल देते हैं इसको, ये नंबर पांच हो गया तुम्हारा, ठीक है। अच्छा दूसरा देखो, एक्स वाई डब्ल्यू प्लस और Y, X Y W plus और वाई, देखो एक्स वाई, ये छठा नंबर हो गया तुम्हारा, ठीक है, ठीक है। अच्छा अब अगला एक्स वाई डब्ल्यू और X Y plus W, X Y W और एक्स वाई प्लस डब्ल्यू, सातवां आ गया। और आठवां बेटा क्या हो गया, एक्स वाई प्लस डब्ल्यू और Y, X Y plus W और वाई, एक्स वाई। समझ में आया? तो ये जब दिखा रहा है तो ये रिकॉम्बिनेशन होता हुआ दिखा रहा है, ये जब दिखा रहा है तो ये पेरेंटल कैरेक्टर दिखा रहा है। इसी तरीके से ये निकलता है, तुम इसी तरीके से ये निकलता है। आई बात सबको समझ में? एक बार अंगूठा दिखाओ। <clears throat> आई बात सबको समझ में? एक बार अंगूठा दिखाओ। आई बात सबको समझ में? ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है। तो क्रॉसिंग ओवर हुआ तो ये रिकॉम्बिनेंट बना, अगर क्रॉसिंग ओवर नहीं हुआ तो ठीक है, क्रॉसिंग ओवर हुआ तो रिकॉम्बिनेंट बना, अगर क्रॉसिंग ओवर नहीं हुआ तो पेरेंटल कैरेक्टर आपको देखने को मिल जाता है। ठीक, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है, ठीक है। आइए अब थोड़ा थ्योरेटिकल पार्ट यहां पे इसका समझ लेते हैं क्या बोल रहा था। यहां तक क्लियर हो गया ना, yellow body white eyed male को हमने इसको क्रॉस किया। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो जीवन में पहली बार तुमको ये चीज समझ तो आया है ना, किसी स्कूल का मास्टर तुमको नहीं समझ आता। नहीं, कोई क्वेश्चन नहीं बनता इस पे, ये दिखाने के लिए कि हम मास्टर बढ़िया हैं, हम तुमको समझा दिए, वैसे इस पे सवाल नहीं बनता, ठीक है। तो आइए अब क्या हुआ, तो क्या क्या किया था, देखो सवाल यहां से बनता है, सिर्फ इतना सवाल आता है जो तुमको आता है। क्या, cross between female and yellow bodied white eyes and a wild male. Wild male मतलब ब्राउन बॉडी रेड आइड, ठीक है। जीन आपस में टाइटली लिंक्ड थे, दोनों जीन आपस में पास थे, तो क्या हुआ, रिकॉम्बिनेशन जो है कम शो किया, कितना, 1.3% रिकॉम्बिनेशन शो किया, 98.7% पेरेंटल कैरेक्टर शो किया। किसमें, किसमें जब क्रॉस किया हमने, yellow body white eye female and brown body red eye male, ठीक है। तो ये आ गया, ठीक है सर, ठीक है सर। तो ये पहला क्रॉस हुआ जो शो कर रहा है कि अगर जीन टाइटली लिंक्ड हो तो पेरेंटल कैरेक्टर ज्यादा होता है। इस फिनोमिना को हम कहते हैं लिंकेज। लिंकेज क्या होता है? It is the physical association of gene, physical association of gene, physical association of gene, है ना। इस फिनोमिना को हम कहते हैं लिंकेज, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर। चलो, तो ये क्रॉस ए के बारे में हो गया। अगर वही है, दो जीन आपस में दूर हैं, जैसे हमने देखा cross between female with white eyes and miniature wing and a wild type male, तो क्या होगा, व्हाइट आई मिनिएचर विंग और ये तुम्हारा रेड आई कैसा हो जाएगा, तुम्हारा रेड आई और बड़े विंग, है ना। तो यहां पे जीन क्या थे, दे वर लूजली लिंक्ड थे, तो इसमें हायर रिकॉम्बिनेशन आपको देखने को मिला। कितना रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी था, 37.2% रिकॉम्बिनेशन था और 62.8% पेरेंटल था, 62.8% पेरेंटल था, ठीक है, ठीक है सर। यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक कोई दिक्कत? तो यही दो ट्रेट बोला तुम्हारा हमारे टीएच मॉर्गन ने, क्या कि the way in which two genes that are located close to each other on a chromosome are often inherited together. तो अगर दो जीन आपस में पास पास है, <clears throat> अगर दो जीन आपस में पास हैं तो क्या होगा, पेरेंटल कैरेक्टर ज्यादा आएगा।
और इसी फिनोमिना को हम कहते हैं लिंकेज, ठीक है। और अगर दो जीन दूर हैं तो नया कॉम्बिनेशन बनेगा, इसको हम कहते हैं रिकॉम्बिनेशन। तो the process by which pieces of DNA are broken and recombined to produce new combination of allele, तो इसको हम कहते हैं रिकॉम्बिनेशन, जो नॉन पेरेंटल कंपोजिशन के कारण होता है, ठीक है सर। तो ये लिंकेज और रिकॉम्बिनेशन का डिफरेंस देख लो। Tendency of a gene in a chromosome to remain together and pass such as in the next generation, मतलब पेरेंटल कैरेक्टर प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। क्रॉसिंग ओवर हो रहा है तो एक्सचेंज ऑफ जीन और chromosomal parts to break and establish linkage and form new linkage, तो इससे रिकॉम्बिनेंट प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो जितना ज्यादा, जितना ज्यादा, जितना ज्यादा, या देखो एक पॉइंट डाल लो कि जितना ज्यादा डिस्टेंस बिटवीन टू जीन होगा, जितना ज्यादा डिस्टेंस बिटवीन टू जीन होगा उतना ही ज्यादा क्रॉसिंग ओवर की प्रोबेबिलिटी होगा, उतना ही ज्यादा, ये गलत लिखा है, परसेंटेज रिकॉम्बिनेशन डिपेंड करेगा जितना ज्यादा डिस्टेंस, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, वन बाइट नहीं होगा, ये गलत लिखा है, ठीक है। It is directly proportional to the distance between two genes, है ना। तो उतना ज्यादा, तो जितना ज्यादा डिस्टेंस बिटवीन टू जीन होगा उतना ज्यादा रिकॉम्बिनेशन होगा, ठीक है, या उतना ज्यादा क्रॉसिंग ओवर होगा, ठीक है। जितना ज्यादा डिस्टेंस बिटवीन टू जीन है उतना ज्यादा रिकॉम्बिनेशन या क्रॉसिंग ओवर होगा, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं recombination percentage is equal to या is directly proportional to the distance between two gene. Recombination proportion is directly proportional to the distance between two gene या directly proportional to crossing over, जितना क्रॉसिंग ओवर, ठीक है। ये सही कर लेना, ये पता नहीं क्यों गलत लिख दिया, ठीक है, ठीक है। हमने दोनों ट्रेड देख लिए, तो लिंकेज और रिकॉम्बिनेशन की बात हमने यहां पे कर लिया, ठीक है सर। ये वाला पेज आपको समझ में आ गया, ठीक है। उसके बाद मॉर्गन का एक स्टूडेंट था जिसने frequency of recombination between gene pairs on the same chromosome as a measure of distance between two gene और क्रोमोसोमल मैप या जीन मैप बनाया। तो इसने क्या बोला, इसने क्या बोला, इसने बोला कि वन परसेंट रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी, इसने क्या बोला देखो, one percent recombination frequency, one percent recombination frequency is equal to one unit on gene map. हाँ दे देंगे बेटा, दे देंगे। वन यूनिट ऑन जीन, ठीक है। One percent recombination frequency is equal to one unit on gene map, या इसको हम कह सकते हैं डिस्टेंस बिटवीन टू जीन। और ये वन यूनिट को इसने बोला एक सेंटीमोर्गन, एक सेंटी, क्या बोला इसको? इसको बोला एक सेंटीमोर्गन, ठीक है। क्या बोला इसको? इसको उसने बोला एक सेंटीमोर्गन, ठीक है, ठीक है सर। किसने बोला ये? अल्फ्रेड स्टुअर्ट ने। तो यही वाली बात यहां पे क्या कि frequency of recombination is equal to total number of recombinant by total number of progeny, इससे तुम फ्रीक्वेंसी ऑफ रिकॉम्बिनेशन निकाल सकते हो, ठीक है। फिर यही पे यहाँ पे भी क्यों किया है भाई ये, ओहो ये गलत है यार, गलत है, गलत है, क्यों यहाँ पे है ऐसा है, ठीक है। Percentage recombination will be directly proportional to distance between two gene, ठीक है। ये one by distance between two gene नहीं होगा, है ना। तो one percent crossing over between two link gene is known as one map unit और वन सेंटीमोर्गन, ठीक है। A chromosomal map or linkage map or genetic map is a linear graph representing the sequence and relative distance of various gene present on a chromosome, ठीक है। तो देखो कैसे होता है, कैसे निकालते हैं हम लोग, समझो। तो अगर मान लो, अगर मान लो कि तुम्हारा डिस्टेंस बिटवीन जीन ऐसा दिया, अगर मान लो कि हम बोल दिए कि ए और बी का रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी दस परसेंट, अगर मान लो मैंने एक एग्जांपल लिया, ठीक है, बी और सी का रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी बीस परसेंट है और ए और सी का रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी दस परसेंट, ठीक है। तो अब देखो अगर इसको जीन मैप पे बनाएंगे तो क्या होगा, इसको जीन मैप पे बनाएंगे तो क्या होगा, ए और बी का रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी मैंने मान लो यहाँ पे बना लिया ए बी, मैंने बना लिया दस परसेंट, ठीक है। बी और सी का मैंने बोला बीस परसेंट है, बी और सी, तो या, या तो यहां से बी और सी बीस परसेंट होगा, ठीक है, या फिर यहां से बी और सी बीस परसेंट होगा। और हम बोल रहे हैं ए और सी का रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी दस परसेंट है, तो सीक्वेंस क्या होगा, ये वाला सही होगा, नहीं तो ए और सी के बीच का तीस हो जाएगा। तो हम ये लिख सकते हैं सी ए बी, ये तुम्हारा पोजीशन ऑफ जीन होगा, ये तुम्हारा पोजीशन ऑफ ठीक है, तो इस तरह के लल्लू सवाल तुमको जीन मैप पे देखने को मिल जाते हैं, इस तरह के लल्लू सवाल तुमको जीन मैप पे देखने को मिल जाते हैं। क्लियर है? क्लियर है सर? तो यही इसी को जेनेटिक मैप कहते हैं। इस पे एक तुमको इस तरह का ही हल्का सवाल देखने को मिल जाएगा कि अगर डिस्टेंस एक है, इतना ये है, तो कैसे निकलेगा। ठीक है सर, ठीक है सर। क्वेश्चन करो क्या, देखो क्या है। Uh, in law of independent assortment how many factors are involved for a dihybrid cross? Dihybrid cross है तो कितने जीन इन्वॉल्व है? डाईहाइब्रिड है तो दो। ठीक है sir. Mendel's result of inheritance of character was rediscovered by Hugo de Vries, Carl Correns और वॉन टेस्मार्क देखा था। The chromosome as well as gene occur in a pair of two allele of a gene are located on, on क्या? होमोलोगस क्रोमोसोम पे, है ना। ठीक है, ठीक है, are located on homologous chromosome. Clear है? ठीक है। लिंकेज ग्रुप, लिंकेज ग्रुप क्या होता है बेटा? इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। जैसे मान लो कि अगर पी का चौदह है तो उसका सात लिंकेज ग्रुप हो जाता है। ठीक है, तो लीनियरिटी अमोंग लिंक्ड जीन है। वैसे तुम्हारे ये syllabus में नहीं है तो इसको लिंकेज ग्रुप को डाल दो नॉट इन syllabus. ठीक है, ये तुम्हारे syllabus में नहीं है, इसको नॉट इन syllabus डाल दो। ठीक है, ठीक है। अगला, अगला क्या बोला? अगला, मैप यूनिट्स और linkage maps can not be relied upon to calculate physical distance on a chromosome for which of the following reason. Map units और linkage map can not be relied to calculate physical distance. तो हम क्या बोले थे, परसेंटेज रिकॉम्बिनेशन से एक यूनिट निकालना है। फिजिकल डिस्टेंस तो बहुत छोटा होगा ना, फिजिकल डिस्टेंस हम कैसे निकाल पाएंगे? ठीक है, ठीक है। और डिस्टेंस ऑफ जीन तुम्हारा सेल साइकिल के टाइम पे कॉइलिंग होगा, अनकॉइलिंग होगा, तो वैसे भी नहीं पता चल जाएगा, है ना। तो यहाँ पे physical distance of gene can change during the course of cell cycle. ठीक है, चलिए आइए अगला टॉपिक आते हैं, इसको हम कहते हैं पॉलीजेनिक Inheritance. क्या होता है सर पॉलीजेनिक Inheritance? अब पॉलीजेनिक Inheritance मतलब क्या हुआ? If several gene contributes to a single phenotypic effect, to a single phenotypic effect, तो इसको हम कहते हैं पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस। ठीक है, इसको हम कहते हैं पॉलीजेनिक, मतलब बहुत सारा जीन मिला के एक कैरेक्टर रेगुलेट कर रहा है तो उसको हम पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस कहते हैं। एग्जाम्पल इसका क्या है सर? एग्जाम्पल है इसका human height, human skin colour, सिर्फ इसके एग्जाम्पल पे ही सवाल आता है। और तीसरा kernel colour in wheat, in wheat. ठीक है, ठीक है। अब एक और लाइन है यहां पे जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, जिसपे सवाल आया था पिछले साल, क्या? The involvement of involvement of multiple gene polygenic inheritance also takes into account the influence of environment, environmental influence भी देखता है। कौन? The influence of of environment. ठीक है सर, environmental influence को भी ये देखता है। ठीक है सर, ठीक है सर। जैसे अगर तुम ह्यूमन स्किन कलर का एग्जांपल लोगे तो तीन जीन से होता है। तो अगर मान लो हम ह्यूमन स्किन कलर का एग्जांपल लेते हैं, ठीक है, तो क्या capital A capital A capital B capital B capital C capital C, ठीक है, एकदम काला होगा, ठीक है, निग्रो ब्लैक, ठीक है। और उसके बाद अगर हम इसको बोले small A small A small B small B small C small C, तो ये एकदम एकदम उजला होगा, एल्बाइनो व्हाइट, छिलका का कलर बेटा, कर्नल कलर मतलब एल्बाइनो। तो एफ वन जनरेशन क्या होगा? Capital A small A capital B small B capital C small C, ये वीटिश कॉम्प्लेक्शन होगा। क्या होगा? ये वीटिश कॉम्प्लेक्शन, जो हम लोग का कॉम्प्लेक्शन है, है ना, वो वाला कॉम्प्लेक्शन आ जाता है। तो इस तरह से तुम्हारा, इस तरह से ये चेंज होते रहता है। तो अगर मान लो कैपिटल ए कैपिटल ए ज्यादा है, कैपिटल बी कैपिटल बी ज्यादा, तो उतना डार्क होता जाएगा। जितना डोमिनेंट ज्यादा होगा उतना ज्यादा डार्क होगा, और जितना रिसेसिव होगा उतना ज्यादा लाइट होगा। तो तुम्हारा आठ फिनोटाइप देखने को इसमें तुमको मिल जाएगा। ठीक है, तो एक पॉइंट यहां पे लिख लो कि the genotype with genotype with क्या, all the dominant form, all the dominant form will have the darkest skin color, will have the darkest skin color, ठीक है, ठीक है सर। तो ये वाला पार्ट हमने बताया, तो इसको हम पॉलीजेनिक Inheritance कहते हैं। अगेन सवाल सिर्फ यहां पे आता है, इसी पे सवाल आया, ह्यूमन हाइट स्किन कलर तुम्हारा आता है। और ये जो फिजिकल इन्वायरमेंट पे भी इसका इफेक्ट होता है, मतलब इन्वायरमेंट के इफेक्ट से भी इसका जीनोटाइप बदलता है, तो उस पर भी सवाल आया हुआ है। दैट इज इट। तो देखो सेम चीज यहाँ पे लिखा होगा, in polygenic inheritance many allele interact with more than with a more और लेस एडिटिव इफेक्ट, ठीक है। The polygenes of the same traits are found on different chromosome and show independent assortment. Human skin color is controlled by 3 gene, ठीक है। तो the dominant gene will be responsible for dark skin color और recessive gene will be responsible for क्या, लाइट स्किन कलर, ठीक है। पॉलीजेनिक ट्रेट तुमको यही बोला था ना, सारा इन्वायरमेंट पे भी इफेक्ट होता है, ठीक है। इसी तरह का सवाल आएगा, जैसा देख रहे हो, human skin colour inheritance genotype with 3 dominant and 3 recessive allele will produce intermediate, है ना, 3 dominant and 3 recessive, wheatish complexion जो बोला था, ठीक है, ठीक है। फिनाइल कीटोनुरिया प्लियोट्रॉपी शो करता है, बट अगेन बाद में पढ़ेंगे, अभी हम ये अभी हम पढ़ेंगे नहीं, ठीक है। Polygenic trait is controlled by 2 और मोर जीन, वैसे तो होना चाहिए, बट ठीक है, 3 और मोर जीन आंसर आ गया, क्लियर। चलिए अगला आते हैं पीलियोट्रॉपी। पीलियोट्रॉपी क्या होता है बेटा? अगर एक जीन, ये वैसे हमने पहले ही पढ़ाया है, है ना, अभी पढ़ाया था ना तुम, तो क्या when a single gene exhibit multiple phenotypic expression, अगर एक जीन एक से ज्यादा फिनोटिपिक एक्सप्रेशन शो कर रहा है तो उस फिनोमिना को हम पीलियोट्रॉपी कहते हैं, है ना। हमने अभी देखा था पॉलीजेनिक में क्या देखा, बहुत सारा जीन मिला के एक फिनोटिपिक एक्सप्रेशन शो कर रहा है। अभी इसमें हम क्या देख रहे हैं कि एक सिंगल जीन एक से ज्यादा फिनोटिपिक एक्सप्रेशन शो कर रहा है, तो इसको हम पीलियोट्रॉपी कहते हैं, ठीक है। The underlying mechanism of pleiotropy in most cases is the effect of the gene on metabolic pathway that contributes towards different phenotype, ठीक है। तो जैसे इसका एग्जांपल आ जाएगा तुम्हारा फिनाइल कीटोनुरिया। दूसरा मैंने एग्जांपल उस दिन बताया था स्टार्च बाइंडिंग एंजाइम जीन का, याद है, तो ये वाला भी तुम्हारा आ गया। तो फिनाइल कीटोनुरिया के बारे में अभी तो हम वैसे पढ़ेंगे जेनेटिक डिसऑर्डर में, तो अभी इसके बारे में उतना नहीं देखते हैं। क्या होता है भैया, it is cause by lack of an enzyme called phenylalanine hydroxylase. तो फिनाइल पायरुविक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है फिनाइल, जिसका एक्यूमुलेशन तुम्हारा ब्रेन में होता है, जिससे मेंटल रिटार्डेशन वगैरह होता है, ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट। ठीक है, अभी हम बात करेंगे। ठीक है, तो cause by single gene mutation, mutation codes for enzyme phenylalanine hydroxylase. तो इसमें क्या होता है कि फिनाइलएलानिन कन्वर्ट नहीं हो पाता टायरोसिन में, फिनाइलएलानिन कन्वर्ट हो जाता है फिनाइल पायरुविक एसिड में, है ना। तो इसके कारण मेंटल रिटार्डेशन होता है और स्किन पिगमेंटेशन आपको देखने को मिलता है। ठीक है सर, अगला आते हैं दैट इज सेक्स डिटर्मिनेशन। इससे भी सवाल आता है। ठीक है, तो the method by which males and females are established in the species is called sex determination. कैसे कौन सा सेक्स होगा, ठीक है, कैसे कंफर्म हुआ था? सेक्स डिटर्मिनेशन कंफर्म हुआ था एक्स बॉडी के कारण, और एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था हैंकिंग, इन्होंने डिस्कवर किया था एक्स बॉडी को, इन्होंने डिस्कवर किया था एक्स बॉडी। ठीक है, तो देखो दो तरह का सेट ऑफ क्रोमोसोम होता है, अगर जैसे ह्यूमंस के केस में ले लो, ठीक है, तो हम देखते हैं क्या होता है, 44 प्लस एक्स एक्स होता है फीमेल और 44 प्लस एक्स वाई होता है मेल। ठीक है, तो इस वाले क्रोमोसोम को हम कहते हैं ऑटोसोम, ऑटोसोम, और इस वाले को हम कहते हैं सेक्स क्रोमोसोम या एलोसोम, सेक्स क्रोमोसोम या एलोसोम, है ना। तो इनकी मदद से हम सेक्स डिटर्मिनेशन करते हैं। कैसे कैसे करते हैं, कहां कहां करते हैं, एक एक करके देखना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, सबसे पहला इंसेक्ट के केस में एक्स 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 ओ टाइप, मतलब इंसेक्ट के केस में अगर हम देखें तो क्या होगा, एक्स एक्स फीमेल, ठीक है, और एक्स ओ मेल। तो ये कौन सा हुआ, मेल डिफरेंट गैमीट का बना है, तो इसको हम कहते हैं मेल हेट्रोगैमिटी, मेल हेट्रोगैमी। ठीक है सर, ठीक है सर। ओ मतलब कुछ नहीं है, ठीक है, ओ मतलब खाली जगह याद रखना, ओ मतलब कुछ नहीं है, ओ मतलब खाली जगह, ठीक है। दूसरा अगर हम देखेंगे ह्यूमंस के केस में तो X X X Y type, ये इंसेक्ट ग्रासहॉपर का भी इसका एग्जांपल होगा, ग्रासहॉपर भी इसी का एग्जांपल होगा।
ठीक है। X X X Y type, तो यहाँ क्या है again X X female, X Y male, ये भी क्या है sir, male heterogamy, male heterogamy show कर रहा, ठीक। दूसरे केस में देखो तो भैया, तो इस केस में क्या है, Z Z Z W type, तो जेड जेड फीमेल और जेड डब्ल्यू मेल, अब उल्टा हो गया, ओ sorry Z Z male, sorry Z Z male और जेड डब्ल्यू फीमेल, यहां पे उल्टा हो गया, मतलब यहां पे फीमेल हेट्रोगैमी है, फीमेल डिसाइड कर रहा है सेक्स, तो ये हो जाएगा तुम्हारा फीमेल हेट्रोगैमी। हेट्रोगैमी मतलब डिफरेंट टाइप्स ऑफ गैमीट है ना, तो फीमेल हेट्रोगैमी हो गया बर्ड्स के केस में, ठीक है। इस केस में जेड जेड सेम मेल और जेड डब्ल्यू ओ फीमेल, ये भी हो गया तुम्हारा फीमेल हेट्रोगैमी। तो जो हेट्रोगैमी है वही सेक्स डिसाइड कर रहा है बच्चा का, जो हेट्रोगैमी है वही सेक्स डिसाइड कर रहा है बच्चा का, और प्रोबेबिलिटी ऑफ मेल और फीमेल हमेशा 50% होगा, ठीक है। दो चीज याद रखो, जो हेट्रोगैमी है वही सेक्स डिसाइड कर रहा है बच्चे का, सेक्स डिसाइड कर रहा है, ठीक है। और दूसरा, प्रोबेबिलिटी ऑफ मेल या फीमेल हर जनरेशन में 50% होगा, probability of male and female her generation में 50% होगा, हर जनरेशन में कितना होगा, 50% होगा। Probability of male and female her generation में 50% होगा। क्लियर है सर? क्लियर है सर? हाँ क्लियर है सर, ठीक है, हाँ बहुत ठीक है। तो देखो एक एक करके यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो in insects X X XO is seen, X X तुम्हारा फीमेल हो गया, एक्सओ तुम्हारा मेल हो गया, ठीक है। तो मेल है one X chromosome and no additional chromosome, O है मतलब कुछ नहीं है, ठीक है। तो all X bear an additional X chromosome besides other autosomes, ठीक है। तो यहाँ पे यही आ गया। तो due to the involvement of X chromosome in determination of sex, it was designated to be sex chromosome and rest of the chromosome were named autosome. तो सेक्स डिटर्मिनेशन में जो क्रोमोसोम काम कर रहा है दैट इज एक्स क्रोमोसोम, तो वो सेक्स क्रोमोसोम है, बाकी तुम्हारा बाकी तुम्हारा ऑटोसोम है। Grasshopper males have one X chromosome besides autosome, female has a pair of X chromosome, जो हमने वही सेम चीज देखा, ठीक है। ड्रोसोफिला में क्या है भैया, males have one X and one Y chromosome. यहां पे एक बड़ा सवाल आया हुआ था, ड्रोसोफिला में तुम्हारा एक्स वाई होता है, इसमें मतलब मेल हेट्रोगैमी होता है, इसमें भी मेल हेट्रोगैमी होता है, ठीक है, और मेल के पास एक्स वाई क्रोमोसोम होता है इन केस ऑफ ड्रोसोफिला, ठीक है। Whereas besides autosome same as humans, ठीक है। Here both male and female have same number of chromosome, जैसे ड्रोसोफिला के केस में, जैसे ह्यूमंस के केस में male female same number of chromosome होता है, तो male autosome plus X Y, female autosome plus X X, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, बढ़िया। तो ये वाली बात हो गई, ठीक है। बर्ड्स के केस में क्या है, उल्टा हो जाता है कि फीमेल हेट्रोगैमी आपको देखने को मिलता है। तो in birds females are heterogametic, that is Z W. Z W कुछ नहीं है, तुम्हारा एक्स वाई है, ठीक है, और एक्स एक्स है, तो बस उसको नाम चेंज करने के लिए तुम कंफ्यूज ना करो, इसलिए जेड डब्ल्यू दे दिया है, ठीक है। वाइल मेल्स आर होमोगैमेटिक, तो मतलब the two different sex chromosomes of a female bird have been designated as Z W chromosome, ठीक है, और तुम्हारा जो मेल है वो जेड जेड ही है, तो मेल जेड जेड और फीमेल जेड डब्ल्यू, ठीक। ह्यूमंस के केस में देखेंगे तो ह्यूमंस के केस में क्या होता है भैया, सिंपल, ह्यूमंस के केस में जैसा मैंने आपको वही बताया था कि 44 प्लस एक्स एक्स ये तुम्हारा फीमेल हो गया, और 44 प्लस एक्स वाई ये तुम्हारा मेल हो गया। अब इसका जब वो होगा, कार्यक्रम होगा, मतलब जब इसका गैमीट फॉर्मेशन होगा, तो 22 प्लस एक्स, 22 प्लस एक्स इधर आ जाएगा, 22 plus X, 22 plus Y, 44 plus X X, 44 plus X Y, 44 plus X X, 44 plus X Y. तो 50% मेल 50% फीमेल। अब देखो इसमें सवाल कैसा आता है, सवाल कुछ ऐसा पूछ देगा कि what is the probability of four consecutive sons, what is the probability of a couple having four consecutive sons, four consecutive sons. कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे? What is the probability of a couple having four consecutive sons? पहले बच्चे का प्रोबेबिलिटी क्या है? पहले बच्चे का प्रोबेबिलिटी क्या है? हाफ, फिफ्टी परसेंट। दूसरे बच्चे का प्रोबेबिलिटी क्या है? फिफ्टी परसेंट। तीसरे बच्चे का प्रोबेबिलिटी क्या है? फिफ्टी परसेंट। चौथे बच्चे का प्रोबेबिलिटी क्या है? फिफ्टी परसेंट। तो two into two four into two eight, eight into two सोलह, that is equal to one by sixteen. Simple है, सिंपल है सर, सिंपल है सर। हाँ, तो इस तरह से तुमको निकाल दोगे। चार कंसेक्यूटिव बेटा होने का, तो पहले के बेटा होने का प्रोबेबिलिटी एक वन बाय टू है, दूसरे के बेटा होने का प्रोबेबिलिटी वन बाय टू है, तीसरे के बेटा होने का प्रोबेबिलिटी वन बाय टू है, चौथे के बेटा होने का प्रोबेबिलिटी वन बाय टू है, है ना। तो हर बार प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट ही होगा, तो चार कंसेक्यूटिव होने का प्रोबेबिलिटी वन बाय सिक्सटीन हो जाता है। इस तरह का सवाल आता है, ठीक है सर। तो यही बात है। तो इन ह्यूमन फीमेल्स आर होमो, अरे कहां चला गया, in humans females are homogametic and males are heterogametic. 46 chromosome होते हैं, 44 ऑटोसोम होता है, दो सेक्स क्रोमोसोम होता है। एक्स एक्स तुम्हारा फीमेल के लिए हो गया, एक्स वाई तुम्हारा मेल के लिए हो गया। बहुत सिंपल है, कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं है। अब आते हैं sex determination in honey bee. तो हनी बी में क्या होता है भैया? हनी बी में हमारी रानी होती है, ठीक है, यहाँ पे क्वीन दे दो। क्वीन का जो वो है डिप्लॉइड है, तो ये आ जाएगा two n is equal to thirty two, ठीक है, two n is equal to thirty two, ठीक है। अच्छा, अब ये क्या होगा, ये मियोसिस कराएगा, तो ये अंडे देगी, एग देगी, एग देगी, तो कितना कितना एग दी, सिक्स, सोलह सोलह का हैप्लॉइड मियोसिस के बाद अंडे हुए तो ये सोलह सोलह, ठीक है। यहां जो ड्रोन होता है ये फीमेल है, क्वीन फीमेल है, फर्टाइल है, ठीक है। यहां जो ड्रोन होता है वो मेल होता है और ड्रोन हैप्लॉइड होता है, ड्रोन हैप्लॉइड होता है, ये पार्थेनोजेनेसिस से बनता है, मतलब बिना फर्टिलाइजेशन के बन जाता है, ठीक है। ड्रोन जो है तुम्हारा हैप्लॉइड होता है। तो कितना हो गया भैया? सोलह। कितना हुआ भैया? सोलह। तो यहाँ पे ड्रोन सोलह हो गया। ये सेम दे देगा अपना स्पर्म। तो अगर दोनों का फर्टिलाइजेशन हो रहा है मेल और फीमेल का तो फीमेल बन रहा है, मेल और फीमेल का फर्टिलाइजेशन हो रहा है तो फीमेल बन रहा है, दैट इज डिप्लॉइड। और अगर पार्थेनोजेनेसिस से हो रहा है, अगर पार्थेनोजेनेसिस से हो रहा है तो भैया क्या है? हैप्लॉइड। तो यहां बना मेल, दैट इज ड्रोन, ठीक है। अब फीमेल में भी क्या है भैया, जिसको बढ़िया से खाना वाना मिला, मतलब रॉयल जेली पे जो फीड किया, जिसको रॉयल जेली मिला, तो वो क्वीन बनाएगा जो कि फर्टाइल होगी, एक ही क्वीन बनेगी। कैसे फर्टाइल क्वीन बनी? रॉयल जेली पे फीड होके। और जो ब्रेड स्टिक पे ऐसे भूखा नंगा उसको छोड़ दिया तो वो बनाएगा वर्कर, ये भी फीमेल है। वर्कर मेरी स्टेराइल होगी, मतलब ये अंडा नहीं दे सकती। वर्कर मेरी स्टेराइल होगी तो ये अंडा नहीं दे सकती, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है सर। तो ये इसको हम कहते हैं हैप्लोडिप्लॉइडी मैकेनिज्म। हैप्लॉइड तुम्हारा मेल है और डिप्लॉइड तुम्हारी फीमेल है। ये देखो सुंदर सा देखो, तो females are haploid 32 chromo, diploid 32 chromosome, males are haploid 16 chromosome. तो हमने सुंदर सा डायग्राम से आपको समझा दिया, ठीक है, ठीक है। तो ये देखो, sex determination in bee is based on the number of sets of chromosome received by an individual. Drones are haploid and are produced by parthenogenesis. Females are diploid and are produced by union of sperm and egg. तो in haplodiploid sex determination, the males produces sperm by mitosis, याद रखना है ना, ठीक है। And they do not have father, याद रखना इसको फैटर लिखा हुआ है। They do not have father and thus cannot have son, but have a grandmother and can have grandson. Very important PYQ आया। बाप तो नहीं है ना, बाप कैसे होगा? पार्थेनोजेनेसिस हुआ है तो कैसे बाप होगा इसका? तो फादर नहीं हो सकता, ठीक है। बट बट, बट और बेटा भी नहीं हो सकता इसका, है ना, बट इसके ग्रैंडसन तो हो सकता है। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा फिनोमिना है, इसको लिख लें। समझ में आया सबको? अरे देखो इसके पापा कैसे नहीं हो सकते, पापा क्यों नहीं हो रहे? पार्थेनोजेनेसिस से। इसका बेटा क्यों नहीं हो सकता? बेटा क्यों नहीं हो सकता? जब भी फर्टिलाइजेशन होगा फीमेल प्रोड्यूस होगी, तो बेटा भी नहीं हो सकता इसका, बाप भी नहीं हो सकता, है ना, है ना। ग्रैंडफादर तो हो सकता है ना, बेटी तो नाना तो ही बन ही सकता है, है ना, नाना बन सकता है ये, ठीक, समझ में आया? ठीक है, तो ये आ गया आपका सेक्स डिटर्मिनेशन। और देखो सवाल, a human male contains a karyotype dash and a human female contains a karyotype dash, तो X X X Y, 44 plus X X, 44 plus X Y. अच्छा मेल बोला है पहले, पहले मेल बोला है फिर फीमेल, देखो देखो पहले मेल बोला है, human male contains a karyotype 44 plus X Y और फीमेल 44 प्लस एक्स। अब देखो इस तरह के क्वेश्चन में क्या होता है, तुरंत तुम जल्दबाजी के चक्कर में गलत कर दोगे। इजी क्वेश्चन, लेकिन तुम देखोगे नहीं और गलत कर दोगे, है ना। Male heterogamety is seen in human, Drosophila, grasshopper, तीनों में मेल हेट्रोगैमी है, ठीक है, ठीक है। Choose the incorrect pair with respect to the sex determination of different organism. Drosophila X X X O type, Drosophila X X X Y होता है ना, ड्रोसोफिला तुम्हारा X X X Y type है ना, इस पे सवाल आया हुआ है, X X X Y type तुम्हारा ड्रोसोफिला होता है, इस पे सवाल आया हुआ है, ठीक है। चलिए अगला टॉपिक, अगला टॉपिक है तुम्हारा म्यूटेशन। म्यूटेशन क्या हुआ? तो it is the phenomena that results in the alteration in DNA sequence resulting in change in genotype and phenotype of an organism. It leads to variation in DNA. तो म्यूटेशन मतलब क्या हुआ बेटा? अगर अलीलिक मतलब चेंज आ गया कुछ, मतलब ऑल्टरेशन डीएनए के सीक्वेंस में चेंज आ गया, तो हमको पता है कि अगर डीएनए में चेंज आएगा तो आरएनए में चेंज आएगा, आरएनए में चेंज आएगा तो प्रोटीन में चेंज आएगा, प्रोटीन में चेंज आने की वजह से तुम्हारे फिजियोलॉजिकल फंक्शन में चेंज आएगा, जिससे तुमको बीमारी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो म्यूटेशन की अगर हम बात करें, तुमको बस दो तरह का म्यूटेशन पढ़ना है, बहुत डिटेल में म्यूटेशन में भी नहीं जाना, ठीक है। तो म्यूटेशन कैसा कैसा होता है सर? दो तरह का म्यूटेशन होता है, ध्यान से सुनना बेटा, बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। पहला म्यूटेशन को हम कहते हैं पॉइंट म्यूटेशन, पॉइंट, पहले म्यूटेशन को हम कहते हैं पॉइंट म्यूटेशन, और दूसरे तरह का म्यूटेशन जो होता है उसको हम कहते हैं फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन।
ध्यान से सुनना मेरी बात, ध्यान से सुनना मेरी बात, ठीक है। पॉइंट म्यूटेशन, पॉइंट मतलब एक जगह पे अगर म्यूटेशन हो रहा है तो उसको हम पॉइंट म्यूटेशन कहेंगे। सपोज एक एग्जांपल लेते हैं कि मान लो मेरे पास एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन कुछ ऐसा बना, अगर मान लो ए यू जी है, ठीक है, जी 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 है, ठीक है, यू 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 है, ठीक है, और उसके बाद हमने एक और डाल देते हैं, एक और डाल दो, तुम डाल दो, तुम डाल दो, तुम डाल दो, तुम डाल दो, जी यू जी डाल दो, ठीक है, ठीक है। अब मान लो कि अगर म्यूटेशन सब्स्टिट्यूशन की वजह से हो रहा है, हाइपोथेटिकली देखो, if, if mutation is caused by substitution of a single base pair, mutation is caused by substitution of a single base pair, single base pair, कोई एक सिंगल बेस पेयर सब्स्टिट्यूट हो गया, मतलब इसके बदले कुछ और लग गया। तो मान लो इस जी के बदले मैंने ए लगा दिया, इस जी के बदले मैंने ए लगा दिया, तो क्या हो जाएगा, नया जो बनेगा, नया बनेगा तो कुछ ऐसा बनेगा, ए यू जी सेम रहेगा, जी ए जी हो जाएगा, यू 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 हो जाएगा और जी यू जी हो जाएगा। तो सिर्फ चेंज क्या हुआ, सिर्फ चेंज ये वाला हुआ, जहां ये ग्लाइसिन बना रहा था वहां पे उसके बदले ये क्या बना दिया, ग्लूटामिक एसिड बनाया। इसको हम कहते हैं म्यूटेशन, पॉइंट म्यूटेशन। अगर सब्स्टिट्यूशन हो रहा है तो उसको हम कहते हैं पॉइंट म्यूटेशन, ठीक है। अब सब्स्टिट्यूशन भी दो तरह का हो सकता है, यहां पे जो सब्स्टिट्यूशन है ये भी दो तरह का हो सकता है। एक को हम कहते हैं ट्रांजिशन, ट्रांजिशन। अगर प्यूरीन प्यूरीन से रिप्लेस्ड है, if purine is replaced by purine, ठीक है, तो इसको हम कहते हैं ट्रांजिशन। और दूसरा होता है सर, इसको हम कहते हैं ट्रांसवर्जन। कब? अगर प्यूरीन पिरिमिडीन से रिप्लेस हो रहा है, सब्स्टिट्यूटेड बाय, अगर if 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 purine is substituted by pyrimidine, तो क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, ट्रांसवर्जन हो जाएगा। दिख नहीं रहा होगा, मैं ऊपर कर दूं। अगर प्यूरिन पिरिमिडीन से सब्स्टिट्यूट हो जा रहा है तो ट्रांसवर्जन, ठीक है। क्या एग्जांपल होगा सर, इसका एग्जांपल हो जाएगा सिकल सेल एनीमिया। अभी हम लोग पढ़ेंगे वैसे इसको, ठीक है। फ्रेम शिफ्ट में म्यूटेशन में क्या हो रहा है, सेम चीज यहाँ पे देखो, सेम अगर मान लो कि सेम हिसाब किताब मैंने रखा कि लेट से हमने सेम रखा A U G, G G G, U U U और जी यू जी, ठीक है। और मैंने बोला कि यही वाली जगह पे, यही वाले जगह पे मैंने क्या किया कि ये वाले को मिटा दिया, हटा ही दिया, डिलीट कर दिया, मतलब यहाँ पे इंसर्शन या डिलीशन कर सकते हैं, ठीक है, हटा दिया इसको। तो मेरा इवेंचुअली क्या हो जाएगा, इवेंचुअली मेरा हो जाएगा ए यू जी, चलो ठीक है ये ठीक रह गया, ये जी जी यू हो जाएगा, ये यू यू जी हो जाएगा और ये यू जी हो जाएगा। अगर हमने इसको हटा दिया तो, डिलीशन किया तो, तो पूरा फ्रेम बदल जा रहा है, पूरा फ्रेम बदल जा रहा है। तो इसको हम, तो इसको हम, तो इसको हम फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन कहते हैं, इसको हम फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन कहते हैं। समझ में आया सर? इसको हम फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन कहते हैं। तो if, if mutation is caused by insertion और डिलीशन, ठीक है, एक बेस पेयर भी हो सकता है और उससे ज्यादा भी हो सकता है, तो इसको फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन कहते हैं। इसमें पूरा फ्रेम बदल जाता है, यहां पे सिंगल बेस पेयर बदलता है, यहां पे पूरा फ्रेम बदल जाता है, तो ये ज्यादा लीथल होता है। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा थैलेसीमिया, इसका एग्जाम्पल होगा थैलेसीमिया, इसका एग्जाम्पल हो जाएगा थैलेसीमिया, ठीक है। तुमको इतना ही पढ़ना है, इसके बिना कुछ नहीं पढ़ना, ठीक है। तो there are many chemical and physical factors that induces mutation, इनको हम म्यूटाजेंस कहते हैं, ठीक है। यूवी रेडिएशन से म्यूटेशन कॉज होता है इन ऑर्गेनिज्म, ये भी म्यूटाजन है। कुछ केमिकल म्यूटाजन भी होता है जिसको मस्टर्ड गैस वगैरह तुम्हारा होता है, ठीक है, ठीक है सर। तो हमने म्यूटेशन अभी देख लिया। एक वैसे मैंने टेबल तुमको दे दिया, substitution, transition, transversion, frame shift mutation, ठीक है। क्रोमोसोमल एबरेशन थोड़े देर बाद हम लोग जब जेनेटिक डिसऑर्डर पढ़ेंगे तो वहां पे पढ़ लेंगे क्रोमोसोमल एबरेशन, ठीक है। तो ये तुमको मैंने पूरा एक टेबल भी बना के दे दिया है। कोई दिक्कत यहां तक? तो यही देखो, prompt mutation occurs change in क्या भैया, single base pair of DNA, ठीक है, डिलीशन या इंसर्शन से तुम्हारा फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन होता है। डिलीशन या इंसर्शन से तुम्हारा फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन होता है। क्लियर है सर यहां तक? क्लियर है सर यहां तक? कोई दिक्कत? बहुत बढ़िया, ठीक है, ठीक है। अब तुम्हारा आ जाएगा जेनेटिक डिसऑर्डर, जिसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो रिकॉर्ड करके रखा हुआ है, ठीक है, तो वो मैं अभी अपलोड कर देता हूं।
जेनेटिक डिसऑर्डर्स, ठीक है, तो जेनेटिक डिसऑर्डर्स की अगर हम बात करें तो जेनेटिक डिसऑर्डर्स हमारे दो तरह के होते हैं। कैसा सर? एक होता है मेंडेलियन डिसऑर्डर और एक होता है क्रोमोसोमल डिसऑर्डर या क्रोमोसोमल एबरेशन। मेंडेलियन डिसऑर्डर मतलब क्या हुआ? It is cause due to mutation और ऑल्ट्रेशन इन अ जीन। अगर जीन के कारण हो रहा है, देखो मेंडेलियन डिसऑर्डर क्या हुआ, अगर जीन में हो रहा है, अगर सिंगल जीन में ऑल्ट्रेशन हो रहा है तो इसको हम मेंडेलियन डिसऑर्डर कहते हैं, इसको हम मेंडेलियन डिसऑर्डर कहते हैं। क्रोमोसोमल डिसऑर्डर क्या हुआ? एब्सेंस और एक्सेस ऑफ क्रोमोसोम या एबनॉर्मल अरेंजमेंट ऑफ क्रोमोसोम। तो क्रोमोसोम नंबर बढ़ घट रहा है तो उसको हम क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स कहते हैं, ठीक है। मेंडेलियन डिसऑर्डर्स कैसे कैसे टाइप के होते हैं, पहले वो टाइप लिखो, उसके बाद फिर हम आगे बात करेंगे कैसे कैसे टाइप होते हैं मेंडेलियन डिसऑर्डर्स के। तो पहला इसको हम कहते हैं ऑटोसोमल डिसऑर्डर। अगर जो जीन म्यूटेशन है या जो जीन में डिफेक्ट है वो ऑटोसोम में है तो ऑटोसोमल होगा, और अगर सेक्स क्रोमोसोम में है तो सेक्स क्रोमोसोमल डिसऑर्डर होगा। ऑटोसोमल कैसा हो सकता है? अगर डोमिनेंट कंडीशन में बीमारी शो कर रहा है तो ऑटोसोमल डोमिनेंट है, अगर रिसेसिव कंडीशन में बीमारी शो कर रहा है तो ऑटोसोमल रिसेसिव है। सेक्स क्रोमोसोम में क्या हो सकता है सर? या तो बीमारी एक्स क्रोमोसोम पे हो सकता है या बीमारी वाई क्रोमोसोम पे हो सकता है। एक्स पे है तो इसको एक्स लिंक्ड बोलते हैं और वाई पे है तो इसको वाई लिंक्ड कह सकते हैं। एक्स लिंक्ड भी क्या है सर? अगेन ये भी डोमिनेंट हो सकता है और ये भी रिसेसिव हो सकता है। वाई लिंक्ड में डोमिनेंट रिसेसिव का कुछ चक्कर नहीं है। तो अब ये मेंडेलियन डिसऑर्डर कौन सा है, इसको समझने के लिए हम एक चार्ट बनाते हैं जिसको कहते हैं पेडिग्री एनालिसिस। पेडिग्री एनालिसिस से क्या होता है? पेडिग्री एनालिसिस से हमको पता चल जाता है मेंडेलियन डिसऑर्डर का। याद रखना, pedigree analysis can be only done by, done for Mendelian disorder, by नहीं, done for Mendelian disorder only. क्या होता है भैया पेडिग्री एनालिसिस में, वो समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो देखो भैया हम क्या करते हैं, हम फैमिली हिस्ट्री लेते हैं, किसको बीमारी था किसको नहीं बीमारी था। पेडिग्री एनालिसिस में हम क्या होता है, फैमिली हिस्ट्री लेते हैं और उसके बाद डिटरमाइन करते हैं कि कौन सा बीमारी हो सकता है। अभी करके दिखाऊंगा, ठीक है, बड़ा इंटरेस्टिंग होता है। डिटरमाइन द डिजीज, आराम से तसल्ली पूर्वक समझना, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये आपके समझने के लिए। उसके बाद सिर्फ थ्योरी थ्योरी पार्ट ही रह जाएगा, तो ध्यान से इसको सुनना, ठीक है। कैसे, पहले तो कुछ बेसिक टेबल वेबल लिख लो, मैं फिर से लिखवा ही देता हूं तुमको पेडिग्री एनालिसिस का सारा टेबल, ताकि तुम्हारे लिए आसानी हो जाए, ठीक है। उसके बाद हम क्वेश्चन क्वेश्चन के थ्रू ही समझेंगे पेडिग्री एनालिसिस, और इस क्लास के बाद तुमसे पेडिग्री एनालिसिस का सारा क्वेश्चन बन जाएगा। सर क्या है, देखिए पेडिग्री एनालिसिस। हाँ, तो क्या किए, अगर मान लो कि हमको दिखाना है ये बड़ा सा डब्बा, तो ये हो गया मेल, स्क्वायर है तो मेल, गोला है तो फीमेल, ठीक है। अगर हम इसको मेल को कलर कर दिए, यहां पे डब्बा को कलर कर दिए, इन्फेक्टेड मेल। अगर हम फीमेल को कलर कर दिए, इन्फेक्टेड फीमेल, ठीक है सर, ठीक है सर। तो ये मेल हो गया, ये फीमेल हो गया। अगर ऐसा है तो सेक्स अनस्पेसिफाइड, नहीं पता मुझे इसका सेक्स क्या, ठीक है। और अगर ऐसा है तो फाइव लिखा हुआ है, तो इसको हम लिखते हैं फाइव अनअफेक्टेड प्रोजेनी। अगर ऐसा है तो हम लिखते हैं शादी हो गया इनका, शादी हुआ या मेटिंग हुआ, ठीक है। और अगर ऐसा है तो हम इसको लिखते हैं मेटिंग बिटवीन रिलेटिव्स, है ना, मेटिंग बिटवीन रिलेटिव्स, ठीक है। इसको हम कॉन्सैंगुअस मेटिंग कहते हैं, अंग्रेजी में लिख लीजिए भैया, बहुत खतरनाक वर्ड है। कॉन सैन जी आई सॉरी जी यू आई है, G U I N E O U S mating, ठीक है सर, ठीक है। तो ये चीज है। पेडिग्री एनालिसिस से हमको यही पता करना पड़ता है कि बीमारी ऑटोसोमल है, सेक्स लिंक्ड है, डोमिनेंट है, रिसेसिव है, ठीक है। तो आओ एक एक करके हम समझते हैं। तो हम सीधा एक पेडिग्री लेते हैं और पेडिग्री से ही तुमको समझाते हैं, ठीक है। केस वन ले लो, सपोज मान लो हम एक कोई केस ले लेते हैं पेडिग्री का, केस वन, ठीक है, और इसी से तुमको रूल लिखवा देंगे और तुम्हारा काम चल जाएगा। एक फीमेल है हमारी, ये अफेक्टेड है, ठीक है, मेल अफेक्टेड नहीं है, फीमेल अफेक्टेड नहीं है, मेल अफेक्टेड है, मेल अफेक्टेड नहीं है, ठीक है। उसके बाद ये फीमेल अफेक्टेड है, मेल अफेक्टेड नहीं है, ठीक है, और यहां पे ठीक है ऐसा। तो रूल नंबर वन क्या होता है, रूल लिखो। पहले हम देखते हैं कि जो ट्रेट दिखा है वो डोमिनेंट है या रिसेसिव है। बड़ा आसान होता है इसको पता करना, तुम पता कर सकते हो। डोमिनेंट और रिसेसिव कैसे पता चलेगा सर? तो जवाब, अगर, अगर जो पेडिग्री एनालिसिस में जनरेशन स्किप हो रहा है, अगर लिखो हिंदी में, अगर बीमारी जनरेशन स्किप कर रहा है, ध्यान से सुनना मेरी बात, स्किप कर रहा है तो क्या है, तो क्या है ये, ये रिसेसिव होगा। अगर बीमारी जनरेशन स्किप नहीं कर रहा तो क्या है, डोमिनेंट। अगर बीमारी जनरेशन स्किप नहीं कर रहा तो क्या है सर? डोमिनेंट। अब इस केस में देखो क्या है, तो क्या है सर? ठीक है, रूल नंबर वन क्लियर है सबको? रूल नंबर वन क्लियर है सबको? ठीक है। अब देखो इस केस में इसको बीमारी था, था, इसके बच्चे को बीमारी हुआ, सबको नहीं हुआ बट इसके बच्चे को बीमारी हुआ, हाँ या नहीं? इसको बीमारी था, इसके बच्चे को बीमारी हुआ, ठीक है। इसको बीमारी था, इसके बच्चे को बीमारी हुआ, इसको बीमारी नहीं था तो इसके बच्चे को बीमारी नहीं हुआ। तो मतलब क्या जनरेशन स्किप कर रहा है? नहीं, जनरेशन वन में बीमारी था तो जनरेशन टू में बीमारी गया, जनरेशन टू में बीमारी था तो जनरेशन थ्री में बीमारी गया, जनरेशन टू में बीमारी नहीं था तो जनरेशन थ्री में बीमारी नहीं गया। तो इसका मतलब कि ये स्किप नहीं कर रहा, ये जो ट्रेट है मेरा क्या है, ये ट्रेट मेरा डोमिनेंट है। सर आइए यहां पे इसके सर पे लिख देते हैं कि ये डोमिनेंट है, क्योंकि मुझे तो पता चल गया, ठीक है। अब रूल नंबर टू पता करना है हमको, रूल नंबर टू पता करना है हमको कि क्या ये ऑटोसोमल है। हमको पता करना है ऑटोसोमल और एक्स लिंक्ड और वाई लिंक्ड। अब वाई लिंक्ड में क्या होगा? Only males and all males are affected, तो वाई लिंक्ड तो नहीं है, ओनली मेल्स आर अफेक्टेड। अभी मैं दिखाऊंगा तुमको इसका भी। तो ये तो भाई वाई लिंक नहीं है, यहाँ पे हमारी फीमेल भी अफेक्टेड है, यहाँ पे हमारी फीमेल भी अफेक्टेड है, तो वाई लिंक नहीं है। अब हमको पता करना है कि ऑटोसोमल है कि एक्स लिंक्ड है। कैसे पता चलेगा सर? इसका बड़ा सिंपल रूल है, समझो, इसका रूल बड़ा सिंपल है। क्या? अगर ध्यान से सुनना बेटा, बड़ा काम का चीज बता रहा हूं मैं। अगर क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस शो कर रहा है, बोलोगे सर क्या होता है क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस, अभी मैं बताता हूं। क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस शो कर रहा है, क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस शो कर रहा है, तो क्या है सर? अगर क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस शो कर रहा है तो एक्स लिंक्ड, अगर नहीं शो कर रहा तो वाई लिंक्ड। तो कैसे एक्स लिंक्ड क्या मतलब समझो क्या हुआ, पापा से बेटी और बेटी से ग्रैंडसन, मम्मी से बेटा और बेटा से ग्रैंड डॉटर, इसको क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस कहते हैं। फीमेल से फीमेल कभी नहीं होगा। तो इस केस में देखिए लड़की अफेक्टेड थी और इससे लड़की अफेक्टेड हुई, यहां तो चलो ठीक है लड़की अफेक्टेड थी, लड़का लड़की दोनों अफेक्टेड हुआ, तो इस केस में तो क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस नहीं है, मतलब ये ट्रेट क्या है, ये ट्रेट हो गया मेरा ऑटोसोमल डोमिनेंट। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? क्यों? क्योंकि ये क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस नहीं शो कर रहा। अब इस पे सवाल कैसा आ सकता है समझो बेटा, इस पे सवाल ऐसा आ सकता है, इसका एग्जांपल देख लो, इसका एग्जांपल NCERT लिखती है ऑटोसोमल डोमिनेंट का मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी, ये पेडिग्री उसी का एग्जांपल है, मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी, ठीक है। अब इसका गैमीट बताना है मुझे क्या होगा, कैसा होगा सर, अगर मान लो ऑटोसोमल डोमिनेंट की बात कर रहे हैं तो कैसा गैमीट हो सकता है? डोमिनेंट कंडीशन में बीमारी शो कर रहा है, तो अगर मान लो बीमारी कैपिटल ए कैपिटल ए है, क्या बीमारी शो करेगा? करेगा। कैपिटल ए स्मॉल ए क्या बीमारी शो करेगा? करेगा। स्मॉल ए स्मॉल ए क्या बीमारी शो करेगा? नहीं। रिसेसिव कंडीशन में बीमारी शो नहीं कर रहा। तो ये अगर या तो ये कैपिटल ए कैपिटल ए होता या तो ये कैपिटल ए स्मॉल ए होगा। अब बोलोगे sir capital A capital A क्यों नहीं हो सकता ये? क्योंकि ये सबको फिर इफेक्ट करता। क्रॉस करके देखो, अगर मान लो ये कैपिटल ए कैपिटल ए होता और ये पकड़ लो ये स्मॉल ए स्मॉल ए ही होगा, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, और ये स्मॉल ए स्मॉल ए होता तो सबको बीमारी होता ना, capital A small A, capital A small A, capital A small A, capital A small A. तो मतलब ये क्या है, इसका जीनोटाइप क्या है, इसका जीनोटाइप हो गया कैपिटल ए स्मॉल ए, ठीक है। तो सेम सबका निकाल लो, ये स्मॉल ए स्मॉल ए हो जाएगा, ये कैपिटल ए स्मॉल ए हो जाएगा, ये स्मॉल ए स्मॉल ए हो जाएगा, ये स्मॉल ए स्मॉल ए हो जाएगा, ये कैपिटल ए स्मॉल ए हो जाएगा, ये स्मॉल ए स्मॉल ए हो जाएगा, स्मॉल ए स्मॉल ए हो जाएगा, कैपिटल ए स्मॉल ए हो जाएगा, स्मॉल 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 ए स्मॉल ए हो जाएगा और स्मॉल ए स्मॉल ए हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें प्रोबेबिलिटी पूछ सकता है कि मान लो इसका एक और बच्चा होगा, ठीक है, इसका बीमारी होने का प्रोबेबिलिटी कितना है, तो क्या निकालोगे, बीमारी होने का प्रोबेबिलिटी कैसे निकलेगा? तो सिंपल, तो इसमें कैपिटल ए स्मॉल ए को मल्टीप्लाई कर दोगे स्मॉल ए स्मॉल ए के साथ, तो capital A small A, capital A small A, small A small A, small A small A, तो इसके बच्चे का बीमारी होने का प्रोबेबिलिटी कितना हो जाएगा, 50%। इसके बच्चे का बीमारी होने का प्रोबेबिलिटी कितना हो जाएगा, 50%। तो इस तरह का सवाल तुमसे पूछ सकता है। तो आपने एक ट्रेट देखा यहाँ पे ऑटोसोमल डोमिनेंट वाला, ठीक है। अगर यही ट्रेट ऑटोसोमल रिसेसिव होता तो किस कंडीशन में बीमारी शो करता? तो ऑटोसोमल रिसेसिव के केस में क्या होगा, रिसेसिव कंडीशन में बीमारी शो कर रहा है। किसमें शो कर रहा है?
किस कंडीशन में बीमारी शो कर रहा है सर? रिसेसिव कंडीशन में बीमारी शो कर रहा है, मतलब कैपिटल ए कैपिटल ए के केस में बीमारी नहीं होगा, कैपिटल ए स्मॉल ए के केस में बीमारी नहीं होगा, और स्मॉल ए स्मॉल ए के केस में बीमारी आपको देखने को मिलेगा। चलो एक और पेडिग्री एनालिसिस देखो, ठीक है, क्या सर सेम अब रूल फॉलो करना है, अब रूल बार बार मैं नहीं लिखूंगा, ठीक है। ये है तुम्हारा पेडिग्री। सेम रूल, पहला डोमिनेंट या रिसेसिव, शुरू में ही दिख गया, इसको बीमारी नहीं था, इसको बीमारी हो गया, इसको बीमारी नहीं था, इसको बीमारी हो गया, मतलब जनरेशन स्किप कर रहा है बीमारी। रूल नंबर वन, बीमारी जनरेशन स्किप कर रहा है, ठीक है सर। तो मतलब क्या है सर, ये बीमारी है रिसेसिव, यहां पे लिख लो रिसेसिव। अब क्या बोले, वाई लिंक तो नहीं है यहाँ पे, मेल फीमेल दोनों इफेक्टेड है, तो वाई लिंक गया। दूसरा क्या है, क्रिस क्रॉस Inheritance शो कर रहा है? नहीं, मेल फीमेल दोनों को हो रहा है, तो क्रिस क्रॉस Inheritance शो नहीं कर रहा, तो मतलब क्या है, नो क्रिस क्रॉस। तो सर क्या है ये, ऑटोसोमल रिसेसिव, तो ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट है, इसका एग्जांपल हो जाएगा सिकल सेल एनीमिया। हाँ या नहीं, हाँ या नहीं, ठीक है। क्या होगा इसका जीनोटाइप निकालो, कैपिटल ए स्मॉल ए, बीमारी नहीं हो रहा तो capital A small A, capital A small A, capital A small A दोनों हो सकता है, capital A capital A capital A small A दोनों हो सकता है इस केस में। ये स्मॉल ए स्मॉल ए होगा, ये कैपिटल ए स्मॉल ए होगा, ये कैपिटल ए स्मॉल ए होगा, ये स्मॉल ए स्मॉल ए होगा, ये कैपिटल ए स्मॉल ए होगा, कुछ भी हो सकता है, कैपिटल ए कैपिटल बी हो सकता है, बट हम चलो ठीक है, और ये कैपिटल ए स्मॉल ए होगा, ठीक है। अब इसमें प्रोबेबिलिटी बीमारी होने का, मान लो कि यहाँ पे चौथा बच्चा है, इसका प्रोबेबिलिटी बीमारी होने का निकालो, कैसे निकलेगा सर? तो सिंपल देख लो, तो capital A small A capital A small A capital A capital A capital A small A capital A small A और small A small A, probability कितना है सर? 25%, 25। क्लियर है सर?
क्लियर है सर? क्लियर है सर? ठीक है। अच्छा, अब एक्स लिंक्ड वाले पे आते हैं। एक्स लिंक का जीनोटाइप कैसे निकलता है? तो अगर मान लो कि कोई ट्रेट एक्स लिंक्ड डोमिनेंट है, मतलब डोमिनेंट कंडीशन में बीमारी शो कर रहा है, मतलब डोमिनेंट कंडीशन में बीमारी शो कर रहा है, तो पकड़ो एक्स ए एक्स ए बीमारी होगा, एक्स ए एक्स बीमारी होगा, एक्स ए वाई बीमारी होगा, एक्स एक्स बीमारी नहीं होगा और एक्स वाई बीमारी नहीं होगा। सिंपल है। अगर पकड़ लो एक्स लिंक्ड रिसेसिव है, एक्स लिंक्ड रिसेसिव है, तो एक्स ए एक्स ए बीमारी होगा, स्मॉल ए है देख लेना, एक्स ए एक्स ये कैरियर होगी, ये बीमारी खुद शो नहीं करेगा। एक्स ए वाई एक ही एक्स क्रोमोसोम है और उस पर बीमारी है, वाई पे है तो बीमारी होगा। एक्स एक्स बीमारी नहीं होगा, एक्स वाई बीमारी, ठीक है। वाई लिंक पे बात करोगे सर, वाई लिंक पे क्या होगा? ऑब्वियसली एक्स वाई ए बीमारी होगा, एक्स वाई बीमारी नहीं होगा, एक्स एक्स बीमारी नहीं होगा। सिंपल है, सिंपल है। चलो एक पेडिग्री देखते हैं, एक पेडिग्री देखते हैं। मान लो I will try to make a pedigree, ठीक है।
एक पेडिग्री ऐसे मैंने रैंडमली बनाया, ठीक है। अब तुम बताओ कि कौन सा बीमारी है ये, ठीक है। सेम रूल अपना फॉलो करेंगे। क्या जनरेशन स्किप कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है सर, यहाँ पे कर दिया ना, इसको नहीं था इसको हो गया, तो मतलब रिसेसिव है, ठीक है। अच्छा, क्या ऑटोजोमल है या एक्सलिंक्ड है? अब बेटा देखो क्रिस क्रॉस Inheritance शो कर रहा है। फीमेल कैरियर थी, मेल को हुआ, यहां पे फीमेल कैरियर थी, मेल को हुआ, और मेल से फीमेल में नहीं हो रहा, मेल से फीमेल में इधर नहीं हो रहा, तो मतलब क्या है भैया, ये एक्स लिंक्ड रिसेसिव है। कैसा जीनोटाइप बनाओगे सर? तो ये फीमेल कैरियर थी ऑब्वियसली, तो मान लो एक्स ए एक्स होगा, ठीक है, ये नॉर्मल एक्स वाई होगा, ये एक्स ए वाई होगा, ये अगेन एक्स ए एक्स होगी, ये एक्स वाई होगा, ये एक्स एक्स हो सकती है, ये एक्स वाई होगा और ये एक्स एक्स है, ये X Y X X X Y, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया, एक्स ए एक्स में और एक्स एक्स करोगे तो देखो सिंपल हो गया, एक्स ए एक्स और उसके बाद एक्स वाई, तो क्या है एक्स ए एक्स, ये कैरियर हो सकता है यहाँ पे, ठीक है, और X A Y X X और एक्स वाई, तो यहाँ पे तुम्हारा आ गया। बट अगर वही मेल इफेक्टेड था तो मेल मान लो कि एक्स ए वाई है और ये एक्स एक्स है, तो क्या होगा, एक्स ए वाई और एक्स एक्स, तो X A X, X A X, X Y और एक्स वाई, मतलब ये दोनों फीमेल कैरियर है, ये दोनों फीमेल कैरियर और ये नॉर्मल मेल है। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? तो इस तरह का पेडिग्री एनालिसिस तुम्हारा हो सकता है। तो ये मतलब एक्स लिंक रिसेसिव हो गया, ठीक है। लास्ट एक एक कर लेते हैं, बताओ बताओ, सिंपल डोमिनेंट या रिसेसिव? नहीं था नहीं हुआ, था हो गया, तो मतलब डोमिनेंट है, ठीक है। अब इसमें क्या था कि एक मेल को हुआ तो सारे मेल इफेक्टेड हैं, यहां मेल को नहीं था तो किसी मेल को नहीं हुआ, मतलब क्या है, वाई लिंक्ड है।
तो सारे मेल अफेक्टेड है, है ना, तो मतलब क्या हुआ, वाई लिंक्ड हो गया। समझे, समझ में आई बात? चलो बहुत बढ़िया। पेडिग्री एनालिसिस एकदम मक्खन क्लियर हो गया, हाँ या नहीं? ठीक है, अब हम लोग कुछ डिसऑर्डर देख लेंगे मेंडेलियन और क्रोमोसोमल एबरेशन का। चलिए शुरुआत करते हैं मेंडेलियन डिसऑर्डर से। तो हमने बात किया था मेंडेलियन डिसऑर्डर कैसा हो सकता है, या तो ऑटोसोमल हो सकता है या सेक्स लिंक्ड हो सकता है। ऑटोसोमल है तो ऑटोसोमल डोमिनेंट हो सकता है, ऑटोसोमल रिसेसिव हो सकता है। सेक्स लिंक्ड में एक्स लिंक्ड डोमिनेंट हो सकता है, एक्स लिंक्ड रिसेसिव हो सकता है और वाई लिंक्ड हो सकता है। ठीक है, तो मेंडेलियन डिसऑर्डर कब था? जब जीन में डिसऑर्डर था उसको हम मेंडेलियन डिसऑर्डर कहते थे। तो अलग-अलग तरह का मेंडेलियन डिसऑर्डर हमको देखने को मिलेगा। ठीक है, एक एक करके पहले इसका नाम लिख लो, कौन सा ऑटोसोमल है कौन सा रिसेसिव है। ठीक है, तो पहले ऑटोसोमल डोमिनेंट पे लिखते हैं। ऑटोसोमल डोमिनेंट, आपके NCERT में जितने एग्जाम्पल है उस पर ही बात करेंगे। तो ऑटोसोमल डोमिनेंट का एग्जाम्पल हो जाएगा मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी। ठीक है, दूसरा बात अगर हम करेंगे ऑटोसोमल रिसेसिव की, ऑटोसोमल रिसेसिव की, तो एक आ जाएगा आपका सिकल सेल एनीमिया, एक आपका आ गया थैलेसीमिया, एक आपका आ गया फिनाइल कीटोनूरिया, एक आपका आ गया फिनाइल कीटोनूरिया हो गया, फिर आपका आ गया सिस्टिक फाइब्रोसिस। ठीक है, और अगर हम बात करेंगे X linked recessive, X linked dominant का कोई एग्जांपल आपको नहीं दिया है। एक्स लिंक्ड डोमिनेंट का वैसे एग्जांपल होता है ड्यूशीन्स मस्कुलर डिस्ट्रोफी। ठीक है, जो किसमें दिया हुआ है, ये आपके मूवमेंट एंड लोकोमोशन चैप्टर में दिया है। एक्स लिंक्ड रिसेसिव में आ गया हीमोफीलिया, कलर ब्लाइंडनेस, और अगर आपको एक्स लिंक्ड डोमिनेंट लिखना है तो आ जाएगा आपका क्या, एक्स लिंक्ड डोमिनेंट के केस में आ जाएगा आपका, बताइए, ड्यूशीन्स मस्कुलर डिस्ट्रोफी।
ठीक है। मैंने ये सेक्स लिमिटेड ट्रेट्स ये सब जो जो NCERT में नहीं था उन सब चीजों को स्किप कर दिया। पिछले सात आठ साल से उसमें सवाल नहीं है, आगे भी नहीं आएंगे, तो इसीलिए इतना ही आपको पढ़ना है, ठीक है। बाकी फिर क्रोमोसोमल एबरेशंस आ जाता है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले आते हैं सिकल सेल एनीमिया की बात करते हैं। तो आइए, सिकल सेल एनीमिया क्या होता है सर, सिकल सेल एनीमिया में इससे बात करते हैं, ठीक है। पॉइंट वाइज लिखते रहिएगा। सिकल सेल एनीमिया कैसा है सर? पहला ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट, ठीक है, ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट, ठीक है। तो जीन जो है बेटा, कुछ ऐसे जीन थे इसके, क्या H B A, H B A ये तुम्हारा नॉर्मल जीन था, ठीक है। H B A, H B S ये तुम्हारा हेटेरोजाइगस कंडीशन था, और एच बी एस और एच बी एस जब होता है तो ये वाला जो है ये सिकल सेल बनाता है। नॉर्मल आरबीसी जो था आपका, नॉर्मल आरबीसी जो होता है वो बाइकनकेव होता है, but due to mutation, due to mutation, कौन सा म्यूटेशन सर? पॉइंट म्यूटेशन, कहां पे? Sixth codon of beta globin chain. तो इसमें क्या हुआ? ग्लूटामिक एसिड, मतलब जीएजी था, that codes for glutamic acid, ये कन्वर्ट हो गया वैलिन में, ये कन्वर्ट हो गया वैलिन में। ग्लूटामिक एसिड किसमें कन्वर्ट हो गया? वैलिन। कहां पे? Sixth codon of beta globin chain में ग्लूटामिक एसिड मेरा कन्वर्ट हो गया वैलिन में। तो इससे क्या हुआ, इससे क्या हुआ, इससे क्या हुआ कि the mutant, the mutant haemoglobin, mutant haemoglobin molecule Hemoglobin molecule undergoes polymerization, undergoes polymerization under low oxygen tension. अगर मान लो ऑक्सीजन कम है, causing the change in change in shape of RBC from biconcave to sickle like structure. अब बोलो क्या होता है सिकल लाइक स्ट्रक्चर? देखो बाइकनकेव मतलब क्या हुआ बेटा, यहां भी ऐसे गड्ढा और यहां भी ऐसे गड्ढा और गोल है तो इसे आराम से पास हो सकता है। सिकल लाइक मतलब क्या हुआ, ऐसा सा आरबीसी हो जाएगा। तो अब क्या होगा, ये तुम्हारे आर्टरीज में कहीं फंस जाएगा, तो ये बाइकनकेव है और ये सिकल शेप्ड, ठीक है। चलिए आइए एक बार फंडा बॉक्स बुक से भी देख लेते हैं क्या। तो sickle cell anaemia is an autosomal hereditary disorder characterized by sickle shape erythrocytes under oxygen deficient condition. कब? हाई ऑल्टीट्यूड पे या स्ट्रेनस एक्सरसाइज के दौरान। क्यों? Single base substitution in sixth position of beta globin chain, मतलब ग्लूटामिक एसिड कन्वर्ट हो जाता है वैलिन में। बताया नॉर्मल है, कैरियर है और ये डिजीज है। याद रखिएगा ये रेजिस्टेंस टू मलेरिया शो करता है इस कंडीशन में, रेजिस्टेंस टू मलेरिया शो करता है। इसमें क्या होता है, प्लाज्मोडियम अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट नहीं कर पाता। किस कंडीशन में? हेटेरोजाइगस कंडीशन में। हेटेरोजाइगस कंडीशन में ये रेजिस्टेंस टू मलेरिया शो करता है, ठीक है। तो gene is located on chromosome number 11, NCERT में नहीं दिया बट लिख लीजिए। तो disease is caused by recessive allele and the individual who inherit one normal and one sickle cell are carry, but उसमें डिजीज नहीं होगा, ठीक है। नॉर्मल तुम्हारा एच बी ए है और अफेक्टेड तुम्हारा एच बी एस है। इस पे सवाल भी आया हुआ है, आपने देखा। तो यही देखो, ये है नॉर्मल तुम्हारा और ये है सिकल शेप, ठीक है। तो यहां पे देखो ग्लूटामिक एसिड कन्वर्ट हो गया वैलिन में। यहां देखो जीएजी सीटीसी और जीएजी जीटीजी से सीएजी बना और यहां पे जीयूजी बन गया, ठीक है। तो यहां पे तुम्हारा पॉइंट म्यूटेशन हुआ है, मतलब एडेनिन जो था यहां पे एडेनिन जो था यहां पे वो थाइमिन से रिप्लेस हो गया है, ठीक है। तो इससे ग्लूटामिक एसिड से वैलिन में चेंज हुआ है, six position of beta globin chain. अगर तुमको इसका सीक्वेंस भी याद रखना है तो इसका सीक्वेंस भी याद रखिएगा, valine, histidine, leucine, threonine, proline, valine और ग्लूटामिक एसिड, ठीक है। तो यहां दो ग्लूटामिक एसिड था, बट यहां पे ग्लूटामिक एसिड के बदले वैलिन लग गया है, तो इसको हम कहते हैं सिकल सेल एनीमिया। क्लियर है? तो mutant haemoglobin undergoes polymerization under low oxygen tension causing damage in the shape of RBC, और आरबीसी जो है मेरा वो सिकल शेप हो जाता है, ठीक है। याद रखना this is a qualitative blood disorder. Qualitative disorder, qualitative disorder मतलब अमाउंट ऑफ हीमोग्लोबिन या ब्लड कम नहीं हो रहा, but quality of RBC alter हो रहा है, इसलिए इसको हम क्वालिटेटिव डिसऑर्डर बोलते हैं, इसलिए इसको हम क्वालिटेटिव डिसऑर्डर बोलते हैं। क्लियर है? चलिए दूसरा बीमारी आते हैं, इसको हम कहते हैं थैलीसीमिया। थैलीसीमिया क्यों होता है भैया? Thalassemia is caused due to frame shift mutation. कैसे हो रहा है ये? फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन हो रहा है। वहां क्या था? पॉइंट म्यूटेशन था, तो यहां फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन हो रहा है, ठीक है सर। क्या है भैया? Again it is also an autosomal recessive disorder, ठीक है। तो मतलब क्या होगा? रिसेसिव कंडीशन में बीमारी शो करेगा। तो क्या होता है इसमें? इसमें जीन म्यूटेशन होता है या डिलीशन होता है, जिसके कारण ग्लोबिन चेन ऑफ हीमोग्लोबिन नहीं बन पाता। मतलब अल्फा ग्लोबिन चेन या बीटा ग्लोबिन चेन जो हीमोग्लोबिन प्रोड्यूस करती है वो प्रोड्यूस नहीं कर पाता है। मतलब आरबीसी प्रोडक्शन या हीमोग्लोबिन प्रोडक्शन कम हो जाएगा या खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो कैसा होता है? दो तरह का थैलीसीमिया होता है, एक को हम कहते हैं अल्फा थैलीसीमिया और दूसरे को हम कहते हैं बीटा थैलीसीमिया। अल्फा थैलीसीमिया में क्या हुआ? Production of alpha globin chain is affected. कहां पे? Controlled by H B A one and H B A two gene. कहां पे? क्रोमोसोम नंबर 16 पे। बीटा थैलीसीमिया क्या है? Production of beta globin chain is affected. कहां? H B B gene, chromosome number 11 पे। तो दोनों पे सवाल आया हुआ है, इस पे ध्यान रखिएगा। तो क्रोमोसोम नंबर 11 पे अगर इफेक्ट हो रहा है तो बीटा थैलीसीमिया हो रहा है, क्रोमोसोम नंबर 16 पे हो रहा है तो अल्फा थैलीसीमिया हो रहा है। इसमें एक पॉइंट यहां पे लिख दीजिए, this is a quantitative disorder, this is a quantitative disorder.
क्वांटिटेटिव डिसऑर्डर। क्लियर है? क्या हुआ सर इसमें? इसमें सिंथेसिस ऑफ ग्लोबिन चेन नहीं हो रहा, चेन इज रिड्यूस, तो इससे क्या होगा? हीमोग्लोबिन प्रोडक्शन कम होगा। ठीक है, तो इसको हम कहते हैं थैलेसीमिया। क्योर क्या है सर? रेगुलर ब्लड ट्रांसफ्यूजन करना पड़ता है। कितने दिन में? हर 120 दिन में। क्यों? क्योंकि आरबीसी का लाइफ स्पैन 120 दिन का है। समझ में आया बेटा? समझ में आया? क्वांटिटेटिव क्यों है? क्योंकि प्रोड्यूस नहीं कर पा रहा तुम्हारा ये ब्लड। चलो अगला बीमारी पे आते हैं, सिस्टिक फाइब्रोसिस। तुम्हारी NCERT में नहीं दिया, सिर्फ नाम दिया, इसलिए हम थोड़ा सा उसके बारे में बता देंगे। क्या है भैया ये भी ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर, बिल्कुल ठीक है। क्रोमोसोम नंबर 7 के कारण होता है। क्या होता है यहां पे? Appearance of fibrous cyst in the pancreas. ठीक है, तो इससे क्या होगा कि इसमें थिक म्यूकस सिक्रीशन होगा, including skin, lungs, pancreas and liver due to a production of defective glycoprotein. ठीक है, तो इसको हम कहते हैं सिस्टिक फाइब्रोसिस। नहीं भी पढ़ोगे तो ये चलेगा, this is not very important. ठीक है, तो इसको ऐसे हम मार्क करते हैं। मैंने सिर्फ इसलिए डाल दिया कि आप इस वर्ड से एक्वेंटेड हो क्योंकि NCERT में ये दिया हुआ है। ठीक है, काम का चीज बस इतना जान लो कि ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है। आगे आते हैं phenylketonuria, again it is also an autosomal recessive disorder. क्या होता है, यहां पे एक एंजाइम है जिसको हम कहते हैं फिनाइललीन हाइड्रोक्सीजाइलेज, तो ये एंजाइम नहीं होता। तो ये एंजाइम जनरली क्या करता है, फिनाइललीन को कन्वर्ट करता था टायरोसिन में। तो अब फिनाइललीन टायरोसिन में कन्वर्ट नहीं होता, फिनाइललीन कन्वर्ट हो जाता है फिनाइल पायरुविक एसिड में। किसमें कन्वर्ट हो जाता है? फिनाइललीन कन्वर्ट हो जाता है फिनाइल पायरुविक एसिड में, एंड फिर ये यूरिन से निकलता है और इसका किडनी में भी रीअब्जॉर्प्शन कम होता है, तो आपको डार्क कलर्ड यूरिन देखने को मिलता है। ठीक है, ये ब्रेन में भी एक्यूमुलेट हो जाता है, जिसके कारण आपको मेंटल रिटार्डेशन भी होता है। ठीक है, याद रखना phenylketonuria is an example of क्या? पीलियोट्रॉपी। याद रखना हमने बताया था एग्जाम्पल ऑफ पीलियो क्लियर है? क्लियर है? तो ये हो गया आपका फिनाइल कीटोनुरिया। काम की चीज क्या है? फिनाइलएलिन हाइड्रोक्सीजाइलेज बनना चाहिए था, वो नहीं बन रहा। इसके कारण क्या हो रहा है, जो फिनाइलएलिन है वो टायरोसिन में कन्वर्ट नहीं हो पा रहा। टायरोसिन में कन्वर्ट नहीं हो रहा तो कहां एक्यूमुलेट हो जा रहा है? फिनाइल पायरुविक एसिड के फॉर्म में एक्यूमुलेट हो जा रहा है। तो किडनी से भी नहीं निकल पा रहा, मेरे बॉडी में रह जा रहा है, ब्रेन में जाकर चला जा रहा है, तो जिससे मेरा मेंटल रिटार्डेशन भी हो रहा है। क्लियर है? चलिए, ऑटोसोमल रिसेसिव आपको पता है। चलिए अब आते हैं एक्स क्रोमोसोम वाले चीजों पे बात करते हैं, कौन-कौन सा बीमारी है। ठीक है, तो हम लोग को दो ही पढ़ना है, एक पढ़ना है हीमोफीलिया। हीमोफीलिया क्या है भैया? Again X linked recessive disorder है, एक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर है। कैसा है? एक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर। क्या होता है सर यहां पे कि यहां पे, यहां पे a single protein, protein that is a part of, of क्या? Cascade of protein, cascade of protein clotting factors की बात कर रहा है, cascade of protein involved in clotting of blood is affected, is affected. A single protein that is a part of cascade of protein involved in clotting of blood is affected. कौन सा क्लॉटिंग फैक्टर होता है भैया? इसको हम कहते हैं क्लॉटिंग फैक्टर 8, हीमोफीलिया ए के लिए clotting factor 8 for haemophilia A and clotting factor 9 for haemophilia B. ठीक है, इसको तुम रॉयल डिजीज भी कहते हो। क्यों? क्वीन विक्टोरिया के फैमिली में तुमको देखने को मिलता है, because of Queen Victoria is a carrier of disease. तो, तो जितने मेल है उन सब में हीमोफीलिया के चांसेस है। ठीक है, होता क्या है इसमें? टेक्निकली हीमोफीलिया में होता क्या है सर? तो हीमोफीलिया में मान लो कि X H X H female affected है, X H X female carrier है, X H Y male affected है, बाकी तो नॉर्मल ही हो गया, ठीक है। तो probability of female being affected is very low, probability of of female being affected is very low, ठीक है। इस पे क्वेश्चन आता है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ जाता है। क्वेश्चन आ जाएगा कि मान लो कि फादर है हीमोफिलिक, ठीक है, मदर है कैरियर, अब पूछा कि सन की हीमोफिलिक होने की प्रोबेबिलिटी, ठीक है। अब यहां पे सन मेंशन्ड है, अगर प्रोजेनी पूछे तो अलग से बात करेंगे, प्रोजेनी की हीमोफिलिक होने की प्रोबेबिलिटी अलग से बात करेंगे, और अगर डॉटर पूछे तो अलग से बात करेंगे। तो देखो भाई कैसे, ठीक है। तो देखो अगर मान लो कि फादर हीमोफिलिक है तो X H Y, mother normal है तो एक्स एक्स, अच्छा मदर कैरियर मैंने डाल दिया, चलो मदर कैरियर डाल दिया तो एक्स एच एक्स, ठीक है। तो फीमेल हीमोफिलिक होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, एक्स एच एक्स एच, ठीक है, X H Y X X H और एक्स वाई। तो अगर सन की बात करेंगे तो 50% सन, अगर सन ये दोनों सन है तो कितना हो गया, सन की प्रोबेबिलिटी 50%, इन दोनों में से 50%, ठीक है। डॉटर की प्रोबेबिलिटी 50%, और अगर प्रोजेनी की प्रोबेबिलिटी देखें तो इस केस में प्रोजेनी की प्रोबेबिलिटी 50% है, है ना। डॉटर मतलब टोटल ये दोनों डॉटर है तो डॉटर में से 50% अफेक्टेड है, सन में से 50% सन अफेक्टेड है, है ना, और प्रोजेनी में से 50% प्रोजेनी अफेक्टेड है। तो इस तरह से तुमको क्लियर करना पड़ेगा। समझ में आया? समझ में आया सर? एक और एग्जांपल देख लो। मान लो मदर हीमोफिलिक, फादर, अच्छा एक काम करो ग्रैंड मदर हीमोफिलिक कर लो, ग्रैंड मदर नानी, अगर हिंदी में लिख लो तो नानी हीमोफिलिक है, ठीक है। अच्छा फादर नॉर्मल है, अब निकालो तो अगर ग्रैंड मदर हीमोफिलिक है तो मदर क्या हुई, कैरियर, ठीक है सर, मदर क्या हुई? कैरियर। तो मदर कैरियर है तो क्या हुआ? X H X, father normal है एक्स वाई, तो X H X, X H Y, X X और एक्स वाई। तो अगर सन की बात करेंगे, सन की बात करेंगे तो 50%, सन 50% अफेक्टेड। डॉटर की बात करेंगे 0%, कोई डॉटर अफेक्टेड नहीं है। और अगर प्रोजेनी की बात करेंगे तो 25%, सिर्फ एक प्रोजेनी अफेक्टेड है। अब इससे तुम ज्यादा क्लियरली समझ गए होगे। तो इसको हम कहते हैं हीमोफीलिया। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है। चलिए अगला आते हैं कलर ब्लाइंडनेस। हीमोफीलिया का ही भाई है, अगेन ये भी क्या है? X linked recessive. तो क्या होता है, तुम कलर में डिस्टिंग्विश नहीं कर पाते हो, प्राइमरी कलर में डिस्टिंग्विश नहीं कर पाते हो, तो क्या होता है? डिफेक्ट इन ईदर रेड और ग्रीन कोन ऑफ आई, तीन प्राइमरी कलर होता है, तो तुम इन दोनों में डिस्टिंग्विश नहीं कर पाते हो, ठीक है। तो, तो failure to distinguish between both colour, ठीक है। इसमें याद रखना बेटा, 8% मेल NCERT लाइन है and 0.4% females are affected. बहुत important point, 8% male and 0.4% females are affected. Very very important, very important, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। इस पे सवाल आया हुआ है, सेम यही है, मतलब अगर मान लो एक्सी एक्सी है तो फीमेल अफेक्टेड है, ठीक है, एक्सी एक्स है तो फीमेल कैरियर है, एक्सी वाई है तो मेल अफेक्टेड है। बाकी केस में नॉर्मल फीमेल और नॉर्मल मेल आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। समझ में आया बेटा? समझ में आया बेटा? ठीक है। तो इस पे भी तुमको इस तरह का सवाल देखने को मिल जाएगा, जैसे हीमोफीलिया का निकाले थे वैसे ही इसका भी सवाल तुमको देखने को मिल जाता है।
अब आते हैं हम क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स पे। क्या होता है सर क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स? इसको हम क्रोमोसोमल एबरेशंस भी कहते हैं, ठीक है। अब ये क्यों होता है इसको समझो। It is cause due to addition और डिलीशन ऑफ क्रोमोसोम और अ पार्ट ऑफ क्रोमोसोम और अ पार्ट ऑफ क्रोमोसोम। क्या कहते हैं सर इसमें? इसको हम कहते हैं एन्यूप्लॉइडी, एन्यू, ठीक है। अब ये प्लॉइडी मैं तुम्हें अलग से समझाता हूं। प्लॉइडी मतलब क्या हुआ? It is the number of sets of chromosome. कितने sets of chromosome? Number of sets of chromosome, ठीक है। तो अगर मान लो कि कोई क्रोमोसोम हैप्लॉइड है तो ये एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम होगा। डिप्लॉइड है तो कैसा होगा? टू एन होगा। ट्रिप्लॉइड है तो थ्री एन होगा। तो number of sets of chromosome अगर बढ़ रहा है, क्वाड्राप्लॉइड हो सकता है, हेक्साप्लॉइड हो सकता है, मतलब मान लो हेक्साप्लॉइड हो गया तो क्या हो गया? Six N. इसका एक एग्जांपल है ट्रिटिकेल एस्टिवम, है ना, इसको कहते हैं six N is equal to forty two, ठीक है। इसका एक एग्जांपल हेक्साप्लॉइड वीट कहते हैं इसको, ठीक है। बट यहां सेट्स ऑफ क्रोमोसोम बढ़ रहा है तो इसको हम कहते हैं पॉलीप्लॉइडी। क्या कहते हैं? पॉलीप्लॉइडी। क्या हुआ इसमें? सेट्स ऑफ क्रोमोसोम बढ़ रहा है, सेट्स ऑफ क्रोमोसोम बढ़ रहा है, मतलब अगर n है तो टू एन हो गया, ठीक है। तो इस कंडीशन को क्या कहते हैं सर? इस कंडीशन को हम कहते हैं पॉलीप्लॉइडी, ठीक है। बट अगर एडिशन और डिलीशन ऑफ क्रोमोसोम हो रहा है, एडिशन और डिलीशन ऑफ क्रोमोसोम हो रहा है, तो इसको हम कहते हैं सर एन्यूप्लॉइडी।
ठीक है, क्या होता है सर इसमें, कैसा कैसा हो सकता है? मान लो कि प्लॉइडी है टू एन माइनस टू, दो क्रोमोसोम डिलीट हुआ, तो इसको हम कहते हैं नलीजोमी। ठीक है, अगर मान लो टू एन माइनस वन है तो इसको हम कहते हैं मोनोजोमी। और अगर पकड़ लो टू एन प्लस वन है, मतलब एक क्रोमोसोम बढ़ा, तो इसको हम कहते हैं trisomy. Two n plus two हो जाएगा तो टेट्राजोमी हो जाएगा। तो इस कंडीशन को हम कहते हैं एन्यूप्लॉइडी। और एन्यूप्लॉइडी के केस में ही हमको क्रोमोसोमल एबरेशंस देखने को मिलता है। कौन कौन सा क्रोमोसोमल एबरेशन देखने को मिलता है बेटा, देखते हैं। सबसे पहला है डाउन सिंड्रोम। ठीक है, किसने डिस्क्राइब किया था? लैंडन डाउन ने 1866 में। सवाल आया हुआ है, ही डिस्क्राइब डाउन सिंड्रोम। क्या? Presence of an additional copy of chromosome number 21, मतलब क्रोमोसोम नंबर 21 का ट्राइजोमी है, तो कौन सा ट्राइजोमी हो गया? ऑटोसोमल ट्राइजोमी हो गया, ट्राइजोमी हो गया। ठीक है, तो the extra 21 chromosome is due to non disjunction in meiosis 1। Anaphase में क्या हुआ? डिसजंक्शन नहीं हुआ, तो क्या हुआ? एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम उसमें ऐड हो गया, तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितना हो जाएगा? अगर मान लो ये इंडिविजुअल है, नंबर ऑफ क्रोमोसोम नॉर्मल 46 था, तो यहां कितना हो जाएगा? 46 plus 1 that is equal to 47। Trisomy है ना, एक क्रोमोसोम नंबर बढ़ गया। ठीक है सर, तो क्या हुआ? तो the person has 47 chromosome, 45 plus X Y in male and 45 plus X X in female. ठीक है, क्या क्या होता है? The affected individual is short statured, height छोटी रह गई, स्मॉल राउंड हेड है, फरो टंग है, तो बोल नहीं पाएगा, पार्शियली ओपन माउथ है, मुंह खुला रहेगा, पाम ब्रॉड और पाम क्रीज दिखेगा उसका, retarded physical, psychomotor and mental development. तो यही तुमको देखने को देखो, यही तुमको देखने को देखो बेटा मिल जाएगा तुमको क्या, यही चीज कि मतलब ट्वेंटी वन क्रोमोसोम में ट्राइजोमी है ना, एक एक्स्ट्रा। ठीक है, इसको याद रखना, फिनाइल कीटोनोरिया भी होगा, चीज और ऐड कर दो, फिनाइल कीटोनोरिया भी होता है जो इंसान को डाउन सिंड्रोम है। ठीक है, अच्छा एक और सवाल आता है कि डाउन सिंड्रोम क्या फर्टाइल होता है? डाउन सिंड्रोम वाला, यस दे आर फर्टाइल, मतलब ये बच्चा पैदा कर सकता है, एंड प्रोबेबिलिटी क्या होगा बच्चा होने का?
50% अगर बच्चा हो रहा है इसका तो 50% प्रोबेबिलिटी है टू बी अफेक्टेड। मतलब वैसे तो सेक्स नहीं कर पाएगा क्योंकि मेंटली डिसरिटार्डेड है, बट अगर करवाया जाए सेक्स तो ये फर्टाइल है, ये बड़ा, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको मेंशन कर लीजिएगा, ठीक है। ये है आपका डाउन सिंड्रोम, ठीक है सर। दूसरा क्राइडू चैट है, क्राइडू चैट पे एक बार सवाल आया लेकिन NCERT में क्राइडू चैट नहीं दिया है। क्या है भैया क्राई do chat? क्यों भाई? बच्चा जब रोता है तो बिल्ली की तरह आवाज आता है, तो newborn produces high pitch cry resembling the sound of a cat. क्या होता है? Due to deletion of short arm of chromosome number 5, deletion of short arm of chromosome number 5। तो क्या क्या दिक्कत है भैया इसका? Small head, widely spaced eyes, round face, cry similar to that of a kitten और कंजेनिटल हार्ट डिजीज। तो ये बच्चा ज्यादा दिन जिंदा नहीं रहेगा, ये बच्चा मर जाता है। इसको हम कहते हैं क्राइडू चैट सिंड्रोम। अगेन तुम्हारी NCERT में नहीं दिया है तो तुम इसको स्किप कर सकते हो। अगला आते हैं सर सेक्स क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटी। तो इसमें क्या हुआ? अच्छा, इसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम क्या है? नंबर ऑफ क्रोमोसोम 45.5 हो गया एक तरह से, बट 46 ही समझ लो, है ना। सिर्फ short arm of chromosome number 5 का डिलीशन हो रहा है, तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम में इसमें चेंज नहीं है। अगला सर आ गया क्लाइनफेल्टर्स। क्या भैया? अकर्स इन मेल्स, ठीक है, cause due to presence of an additional copy of X chromosome. तो जीनोटाइप क्या हो गया? 47 क्रोमोसोम मतलब 44 प्लस एक्स एक्स वाई, एक extra copy of X chromosome है, ठीक है। तो इंडिविजुअल का ओवरऑल मैस्कुलिन डेवलपमेंट है, बट इसके ब्रेस्ट देखने को मिलेंगे तो फेमिनिन कैरेक्टर दिखेगा आपको। इंडिविजुअल स्टेराइल्स होते हैं, बियर्ड ग्रोथ नहीं होगा, फेमिनिन पिच वॉइस होगा, टॉल स्टेचर होगा। तो ओवरऑल मैस्कुलिन डेवलपमेंट, बट आपको डेवलपमेंट ऑफ ब्रेस्ट या गायनेकोमेस्टिया भी दिखेगा। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज कि इंडिविजुअल स्टेराइल होते हैं तो मतलब इसका बच्चा नहीं हो रहा, तो extra copy of X chromosome से क्या हुआ? क्लाइनफेल्टर्स सिंड्रोम हुआ। Extra copy of X chromosome से क्या हुआ? क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम हुआ, ठीक है। चलिए अगला सर है, उसको हम टर्नर सिंड्रोम कहते हैं। अगेन ये भी फीमेल में होगा, ठीक है। क्या absence of one X chromosome, तो क्या हुआ? 44 प्लस एक्सओ, मतलब टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितना हो गया सर? 45 है ना, 44 प्लस एक्सओ। तो फीमेल है, स्टेराइल है, रूडिमेंट्री ओवरी है, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स नहीं है, मतलब छोटे ब्रेस्ट वगैरह होंगे, अंडर डेवलप्ड फेमिनिन कैरेक्टर्स है, पुअर डेवलपमेंट ऑफ ब्रेस्ट है, शॉर्ट स्टेचर्स है और ओवरऑल मेंटल रिटार्डेशन भी थोड़ा बहुत आपको देखने को मिल जाता है टर्नर सिंड्रोम में, ठीक है। दो और बीमारी होती है जिसमें सुपर फीमेल कहते हैं और सुपर मेल कहते हैं, तुम्हारे NCERT में नहीं है बट फिर भी हम मेंशन कर देते हैं। सुपर फीमेल में क्या होता है बेटा, एक extra set of X chromosome या दो extra set of X chromosome, तो भाई क्या इसको सुपर फीमेल कहते हैं। तो they have abnormal sexual development और मेंटल रिटार्डेशन भी हो सकता है, बट ये फर्टाइल होती है, तो ये बच्चा पैदा कर सकती है, ये फर्टाइल होती है, ठीक है। सुपर मेल्स की बात करेंगे, इसको हम पॉली वाई सिंड्रोम कहते हैं। तो इसमें क्या होता है, एक एक्स्ट्रा वाई क्रोमोसोम होता है, ठीक है, इसको जेकब सिंड्रोम भी कहते हैं, और ये क्रिमिनल टेंडेंसी शो करता है ऐसा इंसान, ठीक है, बहुत एग्रेसिव होगा, टेस्टोस्टेरोन लेवल का ज्यादा होगा, बॉडी का डेवलपमेंट बहुत मैस्कुलिन होगा, एंड ये फर्टाइल होगा, बहुत सही, इसका नॉर्मल फर्टिलिटी होता है, ये भी फर्टाइल होता है। क्लियर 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 क्लियर, बढ़िया। तो ये हो गया आपका सारा बीमारी डन एंड डस्टेड। तो डाल दो हैशटैग चैप्टर कंप्लीटेड। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए, नहीं तो लिख दीजिएगा क्रिस्टल क्लियर।